हेलो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं क्लास 9 जोग्राफी और जोग्राफी का स्टार्टिंग है 12 नमर्ट चैप्टर से भारत का भौत एक 100 रुपी इसमें टोटल 4 चैप्टर हैं जोग्राफी के 9th क्लास के अंदर तो चलिए स्टार्ट करते हैं बिना देरी के अमेशा की अच्छिकरा सबस्थे कौन सा हे असमें सबसे बड़ा देश कौन सा है तो हम सब जानते हैं इसमें सबसे बड़ा देश भारत ही है यह चालिए नाके क्वेशन दकि भारत کی मुख्य भूमी का देशांत्रियं विस्तार कितना है। एक बात तो ईसमें यह समझे हैं। मुख्य भूमी क्या है और भारत की भूमी क्या है भारत की भूमी और मुख्य भूमी इस प्रिश्ण में बहुत कंत्यूज गरता है मुख्य भूमी का मतलब जिसमें जो अंडवान निकोबार दीप समू है लक्षी दीप समू है इसमें समलित नहीं किये गए भारत की जो बारत की मुख्य भूमी का अक्षांसी विस्तार कितना है? वो कितना क्या था? देशांसी विस्तार. यह क्या है? अक्षांसी विस्तार. कितना है इसका? आठे डिग्री चार मिनिट से 37 डिग्री 6 मिनिट उत्री अक्षांस में भारत की मुख्य भूमी का अक्षांस से विस्तार है नेक कुशन देखिए भारत का प्रमानिक समय किस देसंतर रिका से माना जाता है भारत का प्रमानिक समय किस देसंतर रिका से माना जाता है देखिए ये जो questions हैं बहुत important है इनमे से एक भी question ऐसा नहीं है जो important नहीं है इसकी एक line important होती है धान रखेगा या तो 82 degree 30 minute 82 degree 30 minute पूर्वी देशांतर को भारत का प्रमानिक समय देशांतर रिखा माना जाता है भारत का प्रमानिक समय देशांतर रिखा है वो कितनी पे है 82 degree 30 minute पूर्वी देशांतर पर नेक question देखिए भारत का पूर्व से पश्चिम तक कितना विस्तार है तो कितना है 2933 km के छेद में ये पहला हो है पूर्व से पश्चिम तक 2933 km इसी तरीके से नेक question देखिए भारत का उत्तर से दक्षिन तक कितना विस्तार है भारत का उत्तर से दक्षिन तक कितना विस्तार है तो हम जब जानते हैं 3214 km 3214 km इसका विस्तार है भारत का उत्तर से दक्षिन तक है नेक question देखिए भारत की इस्थलिय सीमा की लंबाई कितनी है भारत की इस्थलिय सीमा की लंबाई कितनी है तो कितनी है 15200 किलोमेटर इस्थलिय सीमा यानि जो चारो तरफ जो इस्थलिय जो सीमा बनती है जो अन्य देशों से मिलती है वो सीमा कितनी है इस्थलिय सीमा तो वो है 15200 किलोमेटर भारत की समुद्रिय सीमा की लंबाई कितनी है तो कितनी है साथ हजार पांसो सोला पॉइंट 6 किलो मेटर साथ हजार पांसो सोला पॉइंट 6 किलो मेटर इसमें दीप समुवसाइट जो टोटल समुद्रिय सीमा उसको समलित किया गया है तो इस्तरिय सीमा पंद्रह जार के लग नेक क्वेशन देखी, भारत का छेत्रफल कितना है, आप भारत देश के निवासी हैं, तो आपको निश्यत रुप से पता होना चाहिए कि भारत का छेत्रफल कितना है, आपका जो छेत्रफल है, 32,87,263 किलोमेटर है, जो पूरे विश्व का दो पॉइंट 42 परतिसत है मात्र, जो कितना है, पूरे विश्व का जो भाग है, वो 2.42 परतिसत मात्र भाग है यह बारत का छेत्रफल, नेक क्वेशन देखी, भारत की सीमा से सटे पड़ोसी देश कौन-कौन से हैं, तो कौन-कौन से हैं वो, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेपाल, भूटान, मिया और बंगला देश, आपके जो कितने देश हैं, टोटल साथ देश हैं, यह पाकिस्तान, अफगानिस्तान और चीन, जो बड़े भी हैं, और नेपाल, भूटान, मियानमार और बंगला देश, यह चोटे देश हैं, है ना, तो यह पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चीन, नेप भूटान, म्यानमार और बंगलादेश ये साथ नाम आपको याद रखने हैं. Next question देखिए. छेत्रफल की दरष्टी से भारत विस्व का कौन सा देश है? छेत्रफल की दरष्टी से भारत विस्व का कौन सा देश है? भारत की जन्गर्णा, 2011 के अनुसार भारत की जन्शंग्या कितनी है? भारत की जन्शंग्या कितनी है? 121.02 करोड विस्ट की लगभग 17.5% जन्शंग्या भारत के अंदर निवास करती है. विस्ट की लगभग 17.5% जन्शंग्या केवल भारत के अंदर निवास करती है और 2011 की जन्संक्या यहां की बताई गई है नेक कुश्यन देखिए देश की संपून सेत्फल का कितना प्रतिसत भूमी परवतिये पहाड़ी पठारी वे मैदानी भाग है देश की संपून सेत्फल का देश के जो संपून सेत्फल है उसका कितना प्रतिसत है भूमी परवती है, पहाडी, पठारी और मैदानी भाग, तो देखते हैं, करम से जो आपका भूमी परवती छेत्र है, वो है 10.5%, आपका पहाडी छेत्र है, वो 18.6% है, करमी भाग 29.7% है, और मैदानी भाग जो सर्ब से जदा है here वो 43% है, तो देखिए परवती भाग कितना है? 10.5% पहाड़ी भाग 18.6% और पठारी भाग 27.7% और मैदानी भाग 43% है Next question देखिए भहती कादार पर भारत भूमी छेत्र को कितने भागों में बाटा जाता है? तो कितने भागों में बाटा जाता है? यह आपके बाटा जाता है पांच भागों में एक उत्तरपूर परवतिय प्रदिश, एक उत्तर का मैदान, प्रायदी प्या पठार, समुद्र तटिय मैदान और दीप समुद्र कुछन देखिए, हिमाले परवत भारत के कितने सित्फल में फैला हुआ है? तो यह लगवग 5,000,000,000 km छेत्र में फैला हुआ है, यह कितने हैं? लगवग 2400 km लंबा है, और 150-200 km चौड़ा भी है, जो हिमाले परवत है, वो 5,000,000 km फैला हुआ है, इसकी लंबा ही कितनी है? यह कर्विन 2400 km लंबा है, और यह 150-200 km चौड़ा भी है, नैक कुशन हिमाले जहां पर है वहां पर सागर था यह हमने सुना है जिसमें भूकर भी है हलचलों के कारण अफसाद जमाव के पच्चात अफसादी चट्टानों के मुडाव के कारण हिमाले का निर्मान हुआ सम्मंधित सागर का नाम क्या था ये जो घटना हुई जिसमें हिमाले سागर बना अफसादी चटानों के मुल्णने के कारण जहां पर पहले सागर था तो उस सागर का क्या नाम था उस सागर का क्या नाम था टेथिस सागर ये question बहुत बार repeat हुआ है, तो इसका ध्यान रखे गई है, अलग अलग तरीके से गुमा कर पूछा जाता है, इसलिए इसका मैंने complete description question में देने का प्रेस किया है, ये कौन सा सागर है, ये टेथिस सागर है, ठीक है, next question देखिए, हिमाले को किन भागों में वर्गी करत किया ज जाता है, हिमाले को किन भागों में वर्गी करत किया जाता है, तो देखिए, इसका मुक्त तीन भागों में वर्गी करत किया जाता है, व्रहत हिमाले, लगू हिमाले और उप हिमाले में हिमाले को वर्गी करत किया जाता है, next question देखिए, व्रहत हिमाले के प्रमुक सीर्स प परवत हैं, है ना, कंचन जंगा, नंगा परवत और नंदा देवी, ये कुछ मुख्य सीर्स परवत हैं ब्रहध हिमाले में, नैक क्वेशन देखिए, लगो हिमाले के प्रमुक्षेर्णिया कौन सी है, लगो हिमाले के प्रमुक्षेर्णिया है, वो कौन सी है, तो वो पीर प परिपंजाल है परिपंजाल गलती से लिखा हुआ है और धौलादार कौन कौन सी है पीडपंजाल और धौलादार यह यहां लगू हिमाले के प्रमुक शेणिया है तीक है ना कोशन देखिए उप हिमाले के प्रमुक पहाडियां कौन सी है उप हिमाले के प्रमुक पहाडिया कौन सी है तो उप हिमाले में जम्मू, गिरी, मिस्मी, डाफला और पहाड़ियां ये ये डाफला पहाड़ियां है ये देखो जम्मू वाली जम्मू में है और गिरी, मिस्मी और डाफला ये कहां पर यह और नाचल प्रदेश की छेतर में है तो उत्तर प्रदेश हिमाले की प को पता है तीन भाग है तो हिमाद्रिया आंत्रिक हिमाले कौन से भाग को का जाता है तो ये व्रहद हिमाले भाग को ही हिमाद्रिया आंत्रिक हिमाले भी कहा जाता है ने कोशन देखिए व्रहद हिमाले किती लंबाई में फैला हुआ है तो हिमाले का जो ये भाग है ये पूर आपके भारत में होते हुए पाकिस्तान में जा रही है वहां से होते हुए यह ब्रह्मपुत यानि बिल्कुल लास्ट आपके पूर्वी भारत तक यह जाती है एक चाप बनाती है और इसकी जो लंबाई है 2400 किलोमीटर है और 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 आस्थन चोड़ाई जो है ब्रद हिमाले की है यानि 2400 किलोमीटर लंबाई में फैला हुआ यह और इसकी ओस्त चोड़ाई है जो पंचीस से पचास किलोमीटर है नेक क्वेशन देखिए व्रहत हिमाले की ओस्त उंचाई कितनी है देखिए यह जो तीनों भाग है व्रहत हिमाले लगो हिमाले और उप हिमाले इन ती है वो साथ हजार मीटर से भी जादा है जिसमें माउंट एवरेश भी एक है यह ना वो तो 8848 मीटर है तो इस वज़े से इस व्रहत हिमाले के जो उस्तन जो लगभग उचाई है वो 6000 मीटर है जिसमें से 40 परवस्टेणिया 7000 मीटर से भी अधिक हैं नेक क्वेशन देखिए विस्व की सबसे उची परवस्ट सिकर माउंट एवरेश हिमाले के किस भाग में है विस्व का सबसे उचा जो परवस्ट सिकर है माउंट एवरेश जो 8848 मीटर उचा है हिमाले के किस भाग में है वो हमने अभी बात की थी वो ब्रहत हिमाले का ही हिस्सा है नेक क्वेशन दे थे और इन्होंने 1965 में पहली बार चड़ाई की थी, माउंट एवरेश चड़ने वाले प्रिथम भारतिये महिला कौन थी, इनका नाम कापी फेमस राय है, यह हैं बचेंद्री पाल, 1984 में इन्होंने चड़ाई की थी, बचेंद्री पाल, ने कुश्टिन देखिए, भारत में हिमाले की सबसे उची चोटी कौन सी है, के अंदर पढ़ती है, कंचन जगा, है न, नेक कोशन देखिए, व्रहद हिमाले छेत्र में प्रमुख दर्रे कौन से हैं, देखे हमने जब छोटी क्लास में पढ़े थी, तो हमने देखा था कि दर्रे क्या होते हैं, इन सारी चीज़ों के ब्यार में काफी डिसकुशन किया थ था, उन क्लासेज को भी आगाए आपने नहीं देखा है, तो प्रीज उनको देखेगा, ताकि आपके कंसेप्ट क्लियर हो सके हैं, और आपको आसानी से याद हो सके हैं, तो व्रहद हिमाले छेत्र में प्रमुख दर्रे कौन से हैं, जोजिला, सिपकीला, मानाला और नीतिल नेक क्वेशन देखें, यमना वे गंगा नदियों का उद्गम छेत्र किस हिमाले छेत्र में हैं, तो हमें पता है, ये व्रहद हिमाले छेत्र से ही निकलती हैं, उनका जो उद्गम इस्तल है, वो यमना और गंगा नदियों का व्रहद हिमाले छेत्र में ही हैं, नेक जाता है हिमाचल हिमाले या मद्धे हिमाले किसका उपनाम है यह है लगू हिमाले के ही यह परियाय नाम है यानि इसके ही परियाय वाची इसी को हिमाचल हिमाले या अथ्वा मद्धे हिमाले कहा जाता है लगू हिमाले कोई नेक क्वेशन देखी लगू हिमाले की ओस्तन उच लगू हिमाले का प्रमुख दर्रा कौन सा है लगू हिमाले में एक दर्रा है जो कफी फिमस है और उसका नाम है बनी हाल दर्रा लगू हिमाले का प्रमुख जो दर्रा है वो है बनी हाल दर्रा नेक कुशन देखिए लगू हिमाले में इस्थित प्रमुख परेटन इस्थल कौन से है तो इन सभी इस्थलों के बारे में आपने बहुत अच्छे से सुनाओगा सिमला, मसूरी, नैनी ताल, दारजिलिंग, र उच्छ दालों पर कौनद्izi वन वे निम्न डालों पर घास के छेत्र पाये जाते हैं, जने कसमीर में किस नाम से जाना जाता है? लगो हिमाले में उच्छ डालों पर कौन धारी वन निम्ने डालों पर घास के छेतर पाये जाते हैं जिने कस्मी में किस नाम से जाना जाता है तो कस्मी में किस नाम से जाना जाता है मर्ग और इनके एक्जामपल है सौन मर्ग है गुल मर्ग है ये काफी famous ऐसे छेत्रे हैं जिनको इस नाम से जाना जाता है मर्ग कहा जाता है इनको सौर्ट में और जैसे सौन मर्ग है गुल मर्ग है वो छेत्र के हिसाब से famous है नेक कुशन देखी, बहा हिमाले या सिवालिक हिमाले किसे कहा जाता है, तो हम जानते हैं, ये उप हिमाले के परियाए वाची हैं, या फिर कहें, उप हिमाले को बहा हिमाले या सिवालिक हिमाले भी कहा जाता है, नेक कुशन देखी, हिमाले के तीनों भागों में सरवादिक नवीन सेनिया कहां से थे हैं जब कोशन डीप में जाता है जब कोशन को बहुत गहराई के साथ पूँचा जाता है तब इस प्रकार की कोशन साते हैं तो इस चीज का ध्यान रखेगा हमाले में जो तीनों भाग हैं यानि आपका व्रैद हमाले लगू हमाले और उप हमाले उसमें सबसे जो नवीन सेनिया हैं वो कहां पे हैं आपकी वो आपकी उप हमाले के अंदर गत है उप हमाले जो अभी भी बनता जा रहा है यानि अभी भी जो अपसादी चट्टाने हैं अपनी मुडाव पर हैं और हिमाले का लगाता निर्मान करती जा रही है। तो देखिए हिमाले की जो सबसे नवीनतम जो सेड़िया हैं वो कहां पर हैं वो उप हिमाले के अंतरगत हैं जिसकी उंचाई भी अभी बहुत कम है। ने कोशन देखिए। जाती हैं और उसके बाद पूरुप की और अवनाचल प्रदेश तक यह जाती हैं। तो इसमें अंतराल की वज़े से यह कहा जाता है कि हिमाले का जो फैलाव है यह उप हिमाले का जो फैलाव है उप हिमाले का फैलाव है। नेक कोशन देखिए, उप हिमाले की आस्तन उचाई कितनी है, उप हिमाले की आस्तन उचाई कितनी है, तो आपको याद होगा, प्रेद हिमाले की आस्तन उचाई 6000 थी, है न, आपके बाद से लगू हिमाले की 4000 थी, तो उप हिमाले की कितनी है, वो आपकी 900 से 1200 मीटर तक ही है, 9-1200 मीटर तक है और इसका जो चोड़ाई है वो 10-50 किलोमेटर ये चोड़ा है ये कितना चोड़ा है? 10-50 किलोमेटर जगे जगे इस्थान के एसाब से कहीं कम और कहीं ज़्यादा ये चोड़ा है नेक कोईशन देखिए उप हिमाले की पहाड़ी भाग को जमू वे औरनाचल प्रदेश में किस नाम से जाना जाता है? जब मैदान बन जाते हैं तो वो छेतर क्या होता है? वहाँ पर लोग नहने लगते हैं तो उन छेतरों को अलग अलग नाम से जाना जाता है तो वो किस नाम से जाना जाता है? तो देखें पूर में इसको क्या कहा जाता है? द्वार कहा जाता है इन छेतरों को और पस्ची में दून कहा जाता है तो पूर में जो द्वार कहा जाता है जैसे हरी द्वार इसका एक example है ठीक हरी द्वार जो है वो ऐसा ही छेत्र है जहां पर घाटी मैदान यह सिवालिक स्रीनियों में है और घाटी छेत्र में ही है और यहां पर जलोड जवाव के करण मैदान बन गया है और इसकी वज़े से इसको हरी दौर कहा जाता है दौर इसको मुक्ये नाम है और हरी इसके आगे लगाया गया इसे वज़े से यह हरी दौर हो गया इसी तरह पष्च्चे में दून है जिसको दहरा दून बना दिया गया वो भी सिवालिक शेनी का ही हिस्सा है 1947 के भारत विभाजन से पूर भारत के उत्री मैदान को किंदो नदियों के मैदान के रूप में प्रदर्सित किया जाता था या फिर कहें 1947 का जो भारत विभाजन हुआ था उससे पूर जो भारत का उत्री मैदान था उनको किन दो नदियों के मैदान के रूप में कहा जाता था, कि ये इन दो नदियों का मैदान है, ऐसी कौन सी नदियां थी, तो वो थी सिंधु और गंगा, यानि गंगा सिंधु नदियों के मैदान कहा जाता था भारत के उत्री जो मैदान है उनको, ठीक है, 1947 से पूर, नैक किस तोर पर सो किया जाता है, तो वो है सतलज गंगा और ब्रह्म पुत्र का मैदान, किसका का जाता है वो, सतलज गंगा और ब्रह्म पुत्र के मैदान के तोर परिभासित किया जाता है भारत के उत्री मैदान को, नै क्वेशन देखिए, सतलज गंगा ब्रह्म पुत्र का मैद भौगौलिक रूप से किस प्रकार का आकार बनाता है यह आपको पता होना चाहिए तेकि अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग दिया हुआ है तो कई जगे आप कंफ्यूज हो सकते हैं तो इस बात का ध्यान रखेगा कि यहाँ पर जब रीट का मेंटर हो या फिर कोई राइस्थान से सम्मधिश किसी भी एक्जाम का मेंटर हो तो आपको इस टेट की जो बुक्स होती है जो ट्वैल तक होती है उनहीं भुक्स में जो डाटा होता है वह ही राइस्थान की बुक्स ही मान्य होंगी, तो ध्यान रखेगा कि सतलज गंगा ब्रह्मपुत्र का मैदान का भौगल काकार क्या है, वो है धनुसाकार रूप में है ये, किसा आपकार में है ये, धनुसाकार रूप में, ने क्वेशन देखे, सतलज गंगा ब्रह्मपुत्र का म मैदान है वो कितनी लंबाई में फ्यला हुआ है वह है 2400 किलोमीटर लंबाई में देखिए आपको याद होगा हमारा हिमालेच छेत्र था वो कितना लंबा था 2400 किलोमीटर लंबा हमारा जो आपका जो अपका जो अप्रहत सेमाले पहला है उस की लंबाई किती थी outta भी 2700 किल्योमेटर के लगब्ग थी, और यह 17 गंगा ब्रहमपुतर का मैदान ही, यह कितना लंबा है, यह भी 2400 किल्योमेटर लंबा है और इस останथ गंगा ब्रहम पूतर के मैदान की जो कितनी है 1500 से 300 km चौड़ाई है इसकी 150-300 km मिटर चोड़ाई इसकी मानी जई है ने कोशन देखे दो आप किसे कहते हैं दो आप किसे कहा जाता है यह बहुत इंपोर्टेट है यह आपको पता होना चाहिए दो आप बहुत बार आ चुका है यह कोशन इसका आंतर है दो नदियों के मद्धे जलोड के जमाव से निर्मित म जो मैदान बनता है उस भूबा को क्या कहा जाता है दो आप कहा जाता है उस मैदान को क्या कहा जाएगा दो आप कहा जाएगा नेक कोशन देखी भारत के उत्री मैदान भाग में भारत के कौन से राजय मुखते आते हैं भारत का जो उत्री मैदानी भाग है उसमें कौन- उत्राखंड, उत्रप्रदेश, राजस्थान, बिहार, जारखंड और पश्चिम मंगाल ये सभी ऐसे प्रदेश हैं जहां पर उत्री मैदानी भाग का मुक्यत हिस्सा है पंजाब, हर्याणा, उत्राखंड, उतरपदेश, राजस्थान, बिहार, जारखंड और पश्चिम मंगाल ऐसे छेतर हैं जहां भारत का उत्री मैदानी भाग मिलता है नेक क्वेशन देखें भारत के उत्री मैदान को भागौलिक आधार पर कितने भागों में बाटा गया है तो देखें ये क्वेशन हम पुरानी छोटी क्लासेज में पढ़ चुके हैं और इस क्वेशन को दुबारा हम रिपीट कर रहे हैं आपको निश्य तुर्प से पता होना चाहिए भाबर, तराई, बांगर और खादर प्रदिश इस चेत्र में जो भारत का देखें एक बात आपको बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए जब आपसे पूचा जाए सतलज गंगा ब्रह्मतुत्र के मैदान को कितने भागों में बाटा गया है तो आपको ये चार भाग बताने है भाबर, तराई, बांगर और खादर लेकिन भारत के उद्री मैदान को जो बाटा गया है तो इनके अतरक किसमे है राजस्थान का मरुस्तलिय चेत्री भारत के उत्री मैदान में आता है लेकिन सामने तो कोश्चन क्या आता है सामने तो कोश्चन केवल जो नदियों का मैदानी चेत्र है उन्हीं का भाग तराई बांगर और खादर छेत्र के बारे में बताना होता है तो टोटल मिला के आपके चार प्रिकार हैं भाबर, तराई बांगर और खादर प्रदेश लेकिन उत्री भारत के जो मैदानी छेत्र है उसमें सुस्क जो मरुस्थल ये प्रिदेश से भी सम्मिलित होता है तो राइस्तान मरुस्थल प्रेंदानी चेत्र भी इसी के अंतरगत आता है नेक कोशन देखिए भावर प्रिदेश का भारत के किन चेत्रों में विस्तार है भाबर प्रिदेश का भारत के किन चेत्रों में विस्तार है तो देखे भाबर प्रिदेश की वैक्यां हम पहले भी कर चुके हैं उसको परिभासित कर चुके हैं चोटी क gravity देख लीजे अगर आपको याद नहीं है तो सिवालिक के पर्वत पदिये चेत्र में 17 नदी से 33 नदी तक 8 से 16 किलोमेटर में ये पहला हुआ है भावर प्रदेश जो है भावर प्रदेश क्या है भावर प्रदेश जो आपके परवत ये शेत्र है ये देखे सिवालिक के परवत पदिये परवत पदिये का मतलब क्या होगा परवत के बिल्कुल निचले हिस्से में ये छेत्र है, सिवालिक कौन सी है, सबसे छोटी, जो है आपके हमाले छेत्र की सबसे छोटी वो पाड़िया है, और यहां पर परवत पद ये छेत्र में जब नदी पानी बहा कर लेकर आती है, तो बिल्कुल उस छेत्र में आप क्या ह ऐसी कंडिशन में क्या होता है Kemal Thank You j Yin में 20 इस्ती में क्या होता है नदियां उपरी तुर दिखाईने देती वे भूमिगत हो जाती है तो इंट छेत्रों में क्या होता है tpiaos projects money to चोड़ा है चलिए नेक क्विशन देखिए भाबर तराई बांगर और खादर प्रवाइट होती है तो कौन सी है वो चेत वो आपका है भाबर चेत्र भाबर चेत्र में मैंने बताया था परवत के बिलकुल निचले हिस्से में होने के वज़े से पत्त्रों के नीचे पानी चल जाता है तो भूगर भी दिखाई देता है उपर तोर पर नहीं बहता है तो वहाँ पर सामयता है भूमिगजल नहीं जाता है वहाँ पर भूमिगजल नदियां पाई जाती है किस चेत्र में भाबर चेत्र में नेक क्वेशन देखिए भाबर तराई बांगर और खादर प्र देश जो होता है तरही छेत्र जो होता है उसमें दल्दली छेत्र पाए जाते हैं क्यों पाए जाते हैं देखें भावट छेत्र के बिल्कुल पास होता है तरही छेत्र भावर में क्या होता है भावर में भूमिगत जल हो जाता है और उपर नहीं आता क्योंकि वहां कंकर वग जो भूमीगत जल जो भावर में भूमीगत हो गया था यहाँ पर बाहर आ जाता है और बाहर आ जाता है तो इस सिती में यहाँ पर जब भूमी से बाहर आएगा तो यहाँ दल दली छेतरों का निर्माण हो जाता है यहाँ पर वन्य छेतर भी बनते हैं और यहाँ पर क्या होत यहां पर ही डल्डली छहतर ज्यादा पाए जाते है तो कौनचे हैं? डल्डली छहतर कहां पाए जाएंगे? Next question देखिए कास वे हाती घास यह कास और हाती यह क्या है? यह घास के परकार है कास वे हाती घास आदी भारत के उत्री मिदान में किस प्रदेश की प्रदेशता है ये जो घास है कास वे हाती घास ये कहां पाई जाती है उत्र मैदान में कि ये कहां पाई जाती है तराई छेतर में ही ये पाई जाती है या दलडली छेतर है उनके आसपास ही ये पाई जाती है कास वे हाती घास ने कोश्चन देखें तराई चेतर कौन से विशाल वनने जीव मुक्यतब पाय जाते हैं? तराई चेतर में कौन से विशाल वनने जीव मुक्यतब पाय जाते हैं? तो देखिए इन चेतरों में सामता हाती और गैंडे मिलते हैं. कौन-कौन से हैं? हाती और गैंडे जो हैं वो इन तराई चेतर में ही सामने शेतर मिलते हैं नहीं कोष्चन देखिए भारत के उत्री मैदान में प्राचीन तलछट से निर्मिट छेतर क्या कहा जाता है तो क्या कहा जाता है वो घैलाता है बंगर छेतर को हम क्या कहते हैं नवी प्राचीन जलोड मिट्टी का छेत्र भी कहा जाता है क्यों कि यहाँ पर जो नदियां थी पहले जलोड मिट्टी यह लेके आई थी जलोड मिट्टी यह लेके आई थी वो जमा हो गया, वो उचे छेत्र हो गया अब वहाँ पर सामने तोर पर बाढ़ का पानी नहीं कौंसता है तो ऐसी स्थिति में क्या हो गया अब नई जलोड मिटी उसके उपर नहीं आती है तो ऐसी स्थिति में क्या हो गया यह क्या हो गया प्राचीन तलचट का छेतर हो गया या फिर प्राचीन जलोड मिट्टी का चेत्र हो गया, बांगर चेत्र है न, ऐसा हमने पढ़ा भी था, और ये कहाँ पर है, यूपी के उत्तर पश्रिमी भाग में है, और उत्तराखंड में विसे इस तोर पर ये चेत्र पाया जाता है, नेक क्वेशन देखिए, नवीन पानी के साथ क्या मिटी लेकर आती है, और जवाग करती है, तो ऐसा चेत्र क्या कहलाता है, खादर चेत्र कहलाता है, और ये सामयते कहा पाय जाएगा, पूरी उत्तर प्रदेश में, जारकंड, बिहार और पश्रिम बंगाल चेत्र में, ये सामयते देखने को मिलता है, थार का मरुस्तलिय मैदानी जो छेत्र है उसका विस्तार कहां पर है तो देखिए अरावली परवतों के जो पश्चिम छेत्र है वहां से लेकर उत्तर पश्चिम में जो सिंदू के मैदान तक का जो छेत्र है वहां तक मरुस्तलिय मैदान का विस्तार है अरावली परवतों के पश्चिम से लेकर उत्तर पश्चिम में सिंदू के मैदान तक ये फैला हुआ है नेक क्वेशन देखें, थार का मरुस्तलिय शेत्र कितनी लंबाई में फैला हुआ है, थार का जो मरुस्तलिय शेत्र है, वो कितनी लंबाई में फैला है, वो है 600 km, यानि 650 km लंबाई में है, 200-300 km चोड़ा है, 250-300 km चोड़ा है, और 150-380 km उचा शेत्र भी है, क्योंकि यहाँ पर हैं यह मरुस्तली छेत्र की विशेष्टा भी है तो यह कितने उचा ही पाया जाते हैं 500 से 380 मीटर यात रखेंगा है यह मीटर में है यह न और बागी दोनों यूनिट किसमें हैं वह किलोमीटर से में हैं तो साड़े 600 किलोमीटर लंबा और 250 से 300 किलोमीटर यह चोड़ा छेत्र है और इसमें 150 से 380 मीटर उचा यह सामने तोर पर पाया जाता है नहीं कोईशन देखे, थार के मरुस्तिली सेत्र में खारे पानी की जीलें कौन सी हैं तो मुक्यतर चार जीलें हैं सांभर, لून करंड़ सर, डेड़वाना और पजपदरा यहाँ पर नमक भी प्यादा किया जाता है नमक भी निकाला जाता है इन छेत्रों से, सामभर की जील, लून करंड सर, डेड़वाना और पच्पदा ये वो जीले हैं जो हमेशा बनी रहती हैं और इंसे क्या निकाला जाता है? नमक निकाला जाता है, ये खारे पानी की जेले हैं, जो थार के मरस्तलिय छेत्र में पाई जाती हैं. ने कोशन देखी, सरस्वती नदी के अबसेस किन छेत्रों में मिलते हैं? तो देखिए, ये भागौलिक आदार का कोशन है, जो आप हिस्टी में पढ़ते हैं, तो इसके जवाब अलग होते हैं, लेकिन जवाब जोग्राफी में पढ़ रहे हैं, तो इसका अंसर कुछ अलग ह होते हैं, तो थार के मरुस्तली छेतर में सरस्वती नदी के अबसेस पाय जाते हैं, तो इसी के साथ आपका ये उतरी भारत के मैदान से समझे जितने भी कोशन थे, वो मैंने इसमें निकाले हैं, भारत के प्राइद इप्य पठार के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे, तो चलिए, स्टार्ट करते हैं, भारत के प्राइद इप्य पठार का फैलाव कितने छेतर में हैं, भारत के प्राइद इप्य पठार का फैलाव कितने छेतर में हैं, तो कितने छेतर में हैं, लगबग 7 लाख वर किलोमेटर छेतर में हैं, भारत का प्राइद इप्य पठार तुर्बुजा क्या उल्टी तुर्बुज का आकार का है ना उल्टी तुर्बुज के आकार का है नेक क्वेशन देखें भारतिय प्रायदीप पठार जो है उसकी ओसत उंचाई कितनी है भारतिय प्रायदीप ये पठार की जो ओसत उंचाई है वो कितनी है तो वो हम जानते हैं 600 मीटर उचा है अधिकतम ये 1800 किलो मीटर लंबा और 1400 किलो मीटर चौड़ा है ये 1800 किलो मीटर लंबा और 1400 किलो मीटर चौड़ा भी है 600 मीटर इसकी ओसत उचाई है नेक कोश्चन देखिए, भारती प्राइदी प्या पठार भारत के किन राज्यों में इस्तित है? भारती प्राइदी प्या पठार जो है भारत के किन राज्यों में है ये? ये दक्षिनी पूर्वी राजिस्थान से होते होए गुजरात, जारकंड, मद्ध्य प्रदेश, चत प्रदेश, चतिशगर, ओडिशा, महराष्ट, आंद प्रदेश, करना तक, तमिल लाड़ और किरल लगबग, भारत के दक्षिन के मैग्जियम हिस्से में भारतिय प्रायदीप्य पठार फैला हुआ है, नेक कोशन देखिए, भारतिय प्रायदीप्य पठार का विस्तार दक् इसा है, और उत्तर में विंध्याचल शेनी तक है, यानि कहें कि जब आमको पता है, प्रायदीप्य पठार आकार कैसा बनाता है, उल्टा त्रभुज बनाता है, कैसा बनाता है, उल्टा त्रभुज बनाता है, तो जो इसका आधार है, वो उत्तर में होगा, और उत्तर में हैं तो उत्तर में जो है विंद्याचल शेनी जो इस तुरुजाकार प्राइदी प्या पठार का आधार बनाता है और जो सीर्ज है वो कुमारी अंत्रीप है तो भारतिय प्राइदी प्या पठार का विस्तार दक्षिण में कहां तक है कुमारी अंत्रीप तक ने कुशन देखी, भारती प्राइदी प्यपटार को भोगौली का अधार पर सामने तक किस प्रकार विभाजित किया जाता है, कितने भागों में विभाजित किया जाता है, तो भारती प्राइदी प्यपटार तीन भागों में विभाजित है, पश्चिमी घाट, पूर्वी गाट और दकन का पठार चलिये नएए कोशिन देखियें सहयादरी की पहाडियां किसे कहा जाता है कि मतलब क्या है यह लगातार है लगातार है ले loss- we किसे का जाता है पश्चिमी जो घाट है उसको सहाध्री की पाहडियों का maximum हिस्सा सहाध्री की पाहडिया है तो इसलिए पश्चिम घाट को common तौर पे सहाध्री के पाहडिया भी कह दिया जाता है दक्षिन के जो पठार है कि जो पश्चिम के नारा है दक्षिन के पठार का जो पश्चिम के नारा है वो क्या है सहद्री की पाहडियां है या पश्चिमी गाट का जाता है और तापती घाटी से कुमारी अंत्रीप तक इसका विस्तार है कहां से कहां तक है तापती घाटी से कुमारी अंत्रिप तक ये शहद्री के पाढ़ियां फैली हुई है नेक कोईशन देखें नीलगिरी के पाढ़ियां भारतिय प्रायदीपय पठार के किस भाग का हिस्सा है देखें इसके बारे में आपको थोड़ सा कन्फ्यूजन होगा क्योंकि बुक्स में प्रापर तरीके से मेंसर नहीं किया है कि किस जगह का हिस्सा है तो ये आपको पता होना चीज़ है नीलगिरी की पाढ़ियां है भारतिय प्रायदीपय पठार में किस जगह का हिस्सा है वो पस्चिमी घाट का हिस्सा है निलगिरी की जो पहाडियां है वो पश्चिमी घाट के हिस्सा है जो आपकी सहाद्री की पहाडियां के जो दक्षण जम्मिंदू है वो पश्चिमी घाट में निलगिरी की पहाडियां ही है ना next question देखिए एक हजार मीटर है इसकी परफश्यमि घाट को रखते है depends ये चीज़ माएने क्यों रखते है क्योंकि जो पठार की बात करते है तो इसका मतलब है कि सामाने इसलामतल जो उंचा है दर उंचा है तो उसके औस ओसत ऊचाई के बार में हमें जानकारी होनी चाहिए तो ऐसी इस्तितिय में हमें पता होना चाहिए कि इनकी ऊसत ऊचाई कितनी है तो पश्चिमिगाट की जो औसथ ऊचाई वो 1000 मीटर है ने कोशेन देखें भारतिय प्राइदी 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 फाल घाट और पाल घाट जो दर्रे हैं, दर्रे आप जानते हैं, हमने पढ़ा है पुष्ली ग्रास में, तो भोर घाट, फाल घाट और पाल घाट जो दर्रे हैं, भारतिय प्राइदी प्ठार में किस भाग का इस्सा हैं, किस भाग का इस्सा हैं, हम जानते हैं, यह पश्चि पुर्वी घाट के दर रहें, भोर घाट, थाल घाट और पाल घाट और ये पूर्वी घाट से जाकर मिल जाते हैं, ने कुश्चन देखिए, भारत के पूर्वी घाट का विस्तार कहां से कहां तक है, भारत का जो पूर्वी घाट है, उसका विस्तार कहां से कहां तक है, तो उत्तर में महानदी से लेकर दक्षिण में नीलगीरी परवत तक जो की नीलगीरी परवत किसका हिस्सा है मैंने बताया था आपको वो किसका है पस्षिम घाट का हिस्सा है तो उत्तर में महानदी से स्टार्ट होकर दक्षिण में नीलगीरी परवत तक ये फैले हुए लेकिन इसके एक विशेश्ता है, यह अक्रमिक स्यर्णी है यानि इनकी जो पहाडियां आती है या फिर इनका जो घाट है, जो पहाडिया चोट चोटी, इनके बीच में अंतराल बहुतore जुट चुटी की की तरफ है, तो इस स्थिति में नदियां इस साइड की तरफ बैती हैं तो पूर्वी घाट के कटाव बहुत ज़्यादा होता है तो इसकी वज़े से ये जो सेनिया है ये अक्रमिक हो गई है बीच में से कटाव हो गया है तो जो अक्रमिक सेनिया है नदियों के बहाव के कारण बनी है और ये उत्तर में महान अदी से दक्षिण में निलगिरी परव्तत फैला हुआ है पूर्विघाट, नेक कुशन देखिए, भारत के पूर्विघाट का विस्तार कितनी लंबाई में है, तो ये लगबग 800 ट्रफ्फ इनक है, decision day रहा है उसके बिलकुल समान अंतर चल रहा है, लगवग 800 km है और इसकी औसा तूचाई जो की काफी इंपोर्टेंस रखती है औसा तूचाई पूर्वी घट की क्या है 600 मीटर है कितनी है 600 मीटर नेक कोईशन देखिए भारतिय प्राइदीपिय पठार के किस भाग का निर्मान लावा दारा हुआ है भारतिय प्राइदीपि से इसकी जो मिट्टी है वो काली मिट्टी है और हम यह जानते हैं कि काली मिट्टी किस फसल के लिए उपजाओ होती है वो कपास के लिए होती है यह काफी इंपोर्टेंट है यह कोईशन बहुत बार रिपीट हो चुका है काली मिट्टी कापास की फसल के लिए बहुत उत्म मानी जाती है, भारतिय प्रायदीपिय पठार में चित काली मिटी किस फसल के लिए सबसे उत्म मानी जाती है, तो हम अभी इसके बारे में बात ही कर रहे थे, कपास की जो फसल है उसके लिए सबसे उप्युक्त मानी जाती है, काली मिटी और यहां कपास की फसल काफी मा प्रमिक की जाती है ठीक है चली नेक कोशन देखिए दक्कन का पठार कितने शित्फल में विस्तारित है दक्कन का जो पठार है वो कितने शित्फल में है दक्कन का जो पठार है वो लगवा 5 लाक वर किलोमेटर शित्र में फैला हुआ है लगवा 5 लाक वर किलोमेटर में दक् question देखिए, दक्कन का पठार भारत के किन राज्यों में विस्तारित है, दक्कन का पठार भारत के किन राज्यों में है, तो वह है आप जानते हैं, दक्षणी पूर्वी राइस्थान में भी है, गुजरात में, मध्य प्रिदेश, महाराष्ट, आंध प्रिदेश और करनाटक चेत्रों में कि दक्कन का पठार फैला हुआ है नेक क्वेश्चन देखी दक्कन में दक्कन का जो पठार है उसकी ओसत उचाई करती है देखी ओसत उचाई आपको याद होनी चाहिए दक्कन के पठार के ओसत उचाई करती है वो है 600 मीटर दक्कन के पठार के उस्ट उचाई 600 मीटर है नेक क्वेशन देखी दक्कन के पठार से नदियां सामने तक किस दिसा में बहाव रखती हैं दक्कन के पठार से नदियां सामाने तह किस दिसा में बहाव रखती हैं देखिये दकन का जो पठार है प्राइदी पठार का मूल हिस्सा जो है इसमें आपको पता है कि इसमें भाव पूर्धिसा की ओर है कि सामने तर नदियां कहां बहती है पूर्धिसा की ओर ही बहती है तो इस वज़े से इसका पूर्धिसा की ओर भाव है पूर्धिसा की ओर किस भाग का हिस्सा हैं, यह जो पठार हैं, चतिस गड का पठार, मैसूर का पहार, रॉयल सीमा का पठार, तेलंगना का पठार, यह भारतिय प्राइद इपिय पठार के किस भाग का हिस्सा हैं, किस जगह का हिस्सा हैं, तो हमें हमें पता है, यह सारे दक्कन का पठार के हिस् मैसूर का पठार, रायल सीमा का पठार, तेलंगर का पठार, ये सब धक्कन का पठार का ही हिस्सा है ने क्वेशन देखिए पंचमडी, महाबलेश्वर, उर्गमंडम, जिससे उटी भी कहा जाता है जैसे परेटन इस्थल हैं भारत के किस भोगलिक भाग का हिस्सा है भारतीय पराइडी प्ठार में ये सभी प्रेटनिस सल पाये जाते है ने क्वेशन देखिए भारतीय प्राइडी प्ठार में इस्थित मांसूनी वनों में सामने तो कौन से रक्ष पाये जाते है सागवान, शीसम और चन्दनादी यह ऐसे हैं, यहाँ पर इन वरक्षों के वन पाये जाते हैं, मांसुनी वन होते है, और यह सी के साथ आपका प्रायदीक पठार का जो content है, वो समाप्त होता है, तो इसी चेप्टर में जो next part है वो है आपका समुद्र से समद्र, समुद्र तटीय मैदान जो हैं आपके और और उसके बाद हम ब्राइसान की ब्यारी में भी बात करेंगी, तो अब ही आपका एक चप्टर थोड़ा सा और बाकि है, भारत का दक्षणतम बिंदु कौन सा है, तो हमने पिसली क्लासेज में भी पढ़ा है, भारत का जो दक्षणतम बिंदु है, इंद्रापॉंट है, जो निकोबार जो दीप समू है, उसमें ग्रेट निकोबार है दक्षिण में, और उस ग्रेट निकोबार के दक्षिणतम बिंदु को जो क्या कहा जाता है, इंद्रा पॉइंट कहा जाता है, नेक कोश्चें देखिए, भारत के मुख्य दीप समू कौन से हैं, भारत के मुख्य द कौन-कौनसे है, आपको पता होना चाहिए. तो अंड़बान, निको बार, लक्छदाफ और श्री हरी कोटा दीप चाहिए. नैक क्वेश्पन देखए. अंड़बान, निको बार दीप समू में कितनी दीप हैं? अंडबान निकोबार दीप समू में कितने दीप हैं तो लगभग इसमें 265 दीप है और ये कहाँ पर हैं अंडबान निकोबार दीप समू है कहाँ पर ये कहाँ पर हैं बंगाल की खाड़ी में इस्थित है नेक क्वेशन देखिए अंडबान निकोबार दीप समोहू मुख्य भूमी से कितनी दूरी पर इस्थित है भारत की जो मुख्य भूमी है उससे कितनी दूरी पर इस्थित है अंडबान निकोबार दीप समोहू तो ये कोलकाता से 1248 किलोमेटर दूर इस्थित है ये जो कितनी दूर इस्थित है 1248 किल किनारों पर कौन से व्रक्ष मुख्यता पाय जाते हैं तो कौन से पाय जाते हैं सुन्दरी व्रक्ष आपने सुन्दरवन डेल्टा का नाम भी सुना होगा सुन्दरवन डेल्टा का है जो गंगा परमपूत्र के जो बनाता है डेल्टा वहाँ सुन्दर वन डेल्टा कहते हैं उसको क्यों कहते हैं क्योंकि वहाँ सुन्दरी व्रक्ष पाया जाते हैं सेम यहाँ पर अंडबान निकोबार के जो किनारे हैं वहाँ पर सुन्दरी व्रक्ष बहुत मातरा में पाया जाते हैं ठीक है, नेक कोशन देखे तुक बैरं मेर रूथ लेंड दीप किस दीप समूक का हिस्सा है किस दीप समूक का हिस्सा है यह conflicts का हिस्षा है यह का हिस्सा है उत्री अधबान, मध्य अंडबान, दक्षिर्न अंडबान और लिट Buenos Bram अड़वान दीप से कितना दूर है, दीपसमू से कितना दूर है ये, 128 km दूर है और किस दिशा में है, दक्षिन दिशा में है ये नीकोबार दीप में मुख्य दीप हैं, वो आपको पता होना चीए, कार नीकोबार, कामोरटा, तेलानचंगा, तरासा, लिटल नीकोबार और निक 오ंट बार न में आपका इंद्रा spoiler समों है लगपाइप 25 दिप बहारत के पास अर्वशागर में मुंगे के दीप है यह सारे किसके हैं मुंगे के मुंगा एक प्रकार का जलिए लखडी मान लीजे इसको तो यह वहाँ पर पाये जाते हैं भारत के पश्चिमिटर पर अरब सागर में यह इस्थित हैं तो यह लगबाग 25 दीप होगा दूरी समुहे लगचे दीप नहीं क्वेशन देखी लगच कितने छेत्र में वितारित है कितने छेत्र में हैं लगबाग 109 किलोमेटर चेत्र में यह पहला हुआ है dawn क्या है विभाजक है अमन दीवी और कन्ना नौर दीपों के मद्दे विभाजक रेखा है क्या है विभाजक रेखा? 11 डिग्री उत्री अक्षांस से ये विभाजित होते हैं ये कहां पे हैं? ये लक्षे दीप में हैं लक्षी दीप में 11 डिग्री उत्री अक्षान से इसके उत्री भाग के जो दीप है उनको अमंदी भी कहा जाता है और दक्षिणिंग भाग के जो दीप है वो कन्ना नौर दीप समू कहे जाते हैं क्या कहा जाता है उनको कन्ना नौर कहा जाता है और उत्तर वाले को क्या कहा जाता है अमंदी भी कहा जाता है और विभाजित कौन करता है ग्यारे डिग्री उत्री अक्षांसे इसको विभाजित किया जाता है नेक कोशन देखिए, लक्ष दीप समू में बहुत आयत में पाये जाने वाले व्रक्ष कौन से हैं, तो कौन सा है ये नारियल कर व्रक्ष है, नारियल कर व्रक्ष लक्ष दीप बहुत मात्रा में पाये जाते हैं, नेक कोशन देखिए, लक्ष दीप समू में मुक्ष दीप तो आपको पता होना चाहिए चेरबनियानी, बैरामागार, कलपेनी और मिनी कॉयादी ये जो मुख्य दीव हैं चlagणी यानी, बैरमागार, कलपेनी और मिनी कॉयादी नेक वेष्टान की अक्छांसिया भाग-अलिक इस्थिति क्या है? राजिस्थान की अक्छांसिय भौगलिक इस्थिति क्या है? जब आप राजिस्थान से सम्मधित कोई पेपर दे रहे हैं तो आपको इसकी अक्छांसिय भौगलिक इस्थिति के बारे में जरूर जानकारी होनी चाहिए तो राजिस्थान की अक्चांस इस्थिती क्या है? तो राजिस्थान की देशांतर ये भौगलिक इस्थिती क्या है? तो कौन सी है अपनी इस्थिती? राजिस्थान का पूरू से पस्चिम तक भौगलिक विस्थार कितना है? तो कितना है ये? राजिस्थान का उत्तर से दक्षिन तक भौगलिक विस्थार कितना है? कितना है ये? 826 किलोमीटर विस्थार है ये उत्तर से दक्षिन तक कितना पहला हुआ है राजिस्थान? राजिस्थान कितने छेत्रफल में विस्थारित है? तो कितने छेत्रफल में विस्थारित है ये? 3,42,249 वर किलोमीटर में ये फैला हुआ है 3,42,249 वर किलोमीटर छेत्रफल है राजिस्थान का राजिस्थान का छेत्रफल भारत के छेत्रफल का कितना हिस्थान का जो छेत्रफल है भारत का टोटल छेत्रफल है उतका कितना प्रतिस्थ है ये? यह 10.3% है और यह भारत का सबसे बड़ा राज्जय भी है राहिस्तान जो है भारत का सबसे बड़ा राज्जय है और यह भारत के पूरे चेतरफल का मातर 10.3% है नयक कुश्चन देखिए हम जानते हैं राइस्थान के उत्तर में सीमा किन राजों से मिलती है राइस्थान के जो उत्तर दिशा में हैं वो कौन-कौन से राज्ये पढ़ते हैं तो आपको पता होना चाहिए पंजाब और हरियाना पंजाब और हरियाना किस दिशा में हैं? उत्तर दिशा में नेक क्वेशन देखिए राइस्थान के पूर्व सीमा में किन राज्यों से मिलती है? राइस्थान में पूर्व में सीमा किन राज्यों से मिलती है? तो पूर्व में कौन कौन से राज्य है? उत्तर प्रदेश और मद्धर प्रदेश है ना? चलिए. नेक क्वेशन देखिए. राइस्थान के दक्षि श्यक्षित देखिएंग क्यूं वह बwalk जगती है दोनों ही जगह पे लगती है तो इस draw शी drunk सीमा में भी 437 व्यक्ति 2011 की जंगर्णा के अनुसार थे 6 करोड 85,484,437 व्यक्ति निवास करते थे राजिस्तान में जंगर्णा 2011 के अनुसार नेक कुशन देखें भारत की जंगर्णा 2011 के अनुसार राजिस्तान का जंसंक्या घनत पर कितना है भारत की जंगर्णा 2011 के अनुसार राजस्थान के जो जंसंक्या घनत वै वो कितना है जंसंक्या घनत कितना है इसका 200 वेक्ति प्रिति वर्ग किलोमेटर है यानि हर किलोमेटर में 200 वेक्ति रहते हैं औस तन है नो नेक क्वेशन देखिए राजस्थान में छेत्रफल की दर्ष्टी से कौन सा जिला सबसे छोटा है ये क्वेशन बहुत बार रिपीट हो चुका है और ये इसके आने की हमेंसे संभाव ना वनी रहती है तो आपको पता होना चाहिए सबसे छोटा जिला कौन सा धौलपूर है राजस्थान को जो सबसे छोटा जिला चेत्रफल की दर्ष्टी से वो धौलपूर है इसी तरह नेक क्वेशन देखिए राजस्थान में छेत्रफल की दर्ष्टी से कौन सा जिला सबसे बड़ा है कौन सा जिला सबसे बड़ा है तो देखिए जनसक की अगनत भी सबसे कम है जेसल मेर का और ये छित्फल की दस्टी से भी बहुत बड़ा है जेसल मेर तो जेसल मेर राईस्तान का छित्फल की दस्टी से सबसे बड़ा जिला है Next question देखिए राईस्तान को प्रशासनी का अधार पर कितने संभागों में बाटा गया है ये बहुत ज़्यादा important question है और ये आपको पकाइदा इन संभागों के नाम भी याद होने चाहिए तो राजसान को कितने प्रिशास निकादार पर कितने आज संभागों में बाटा है कौन-कौन से हैं ये आपको याद होने चाहिए जैपूर, अजमेर, बिकाने, जोदपूर, उदैपूर, कोटा और भरतपूर ये साथ संभाग है इन से सम्मदित बहुत बार question आते हैं तो ये आपको निशी दूप से याद होना चाहिए राइस्थान को प्रशासनिक आधार पर कितने जिलों में बाटा गया है देखिए प्रशासनिक आधार सब्द से आप बिल्कुल भ्रमिक में तो हुएगा इसकारत यही है कि राइस्थान को कितने जिलों में बाटा गया है तो हम जानते हैं राइस्थान में 33 जिले हैं तो राइस्थान को प्रसासनी कादर पर 33 जिलों में बाटा गया है नेक कोशन देखिए राइस्थान को प्रशासनी का अधर पर कितने तहसिलों में बाटा गया है देखे तहसिलों की संख्या भी कई बर मुझ ली जाती है तो इसको भी आपको पता होना चाहिए राइस्थान की जो प्रशासनी का अधर पर कितने तहसिल है ये 244 तहसिलों में बाटा गया है, राइस्थान को 244 तहसिलों में बाटा गया है, राइस्थान के उत्तर पश्रिम का अधिकांस भाग किस सागर का अवसेस माना जाता है, राइस्थान का उत्तर पश्रिम का अधिकांस भाग जो है, वो किस सागर का अवसेस माना जाता है, किन जीलों को 33 सागर के अफसेश के रुपे माना जाता है राइस्थान में जो जीले हैं कुछ जीले हैं जिनको कहा जाता है ये 33 सागर के अफसेश हैं तो ये कौन से जीले हैं जिनको 33 सागर के अफसेश के रुपे माना गया है सांभर, तेटबाना, पचपदा, लूंग टर्ण सर, ये सबी क्या है, ये खारे पानी की जीले है, नैक कोश्चन देखें, विस्व की प्राचीनतम परवशंकला कौन सी है, देखें ये कोश्चन, ये बहुत रिपीट हो चुका है, बहुत जगह आ चुका है, तो ये कोश्च मेरी साब साब सभी को पताऊगा, हमारी जो अरावली परवतमाला है, ये न, जो राइस्व की सबसे प्राचीनतम परवशंकला भी है, ये न, नैक कोश्चन देखें, राइस्थान में किस प्राकरति काकरती को मुखे जल विभाजक, यानि अप वहा तंत्र विभाजक कहा जाता है, राइस्थान में एक ऐसी स्ट्रेक्चर प्राकरति काकरती है, जो कि जल विभाजक है, मलब राइस्थान को दो भागों में बाढ़ देती है, आप वहा तंत्र को दो भागों में बाढ़ देती है, कौनची है, तो हम जानते हैं वो अरावली परवतमाला ही है, अर अरावली परवतमाला राइस्थान को दो भागों में विभाजित कर देती है अब वाहत अंत्र को दो भागों में विभाजित कर देती है इसलिए से मुख्य जल विभाजक जो है वो प्राकृतिक आकृति है अरावली परवतमाला और यह मुख्य जल विभाजक भी है नेक प्रदेश पहाड़ी मैदानी प्रदेश जो पहाड़ी ब्रदेश और जक्षिनी पूर्वी पठारी के तो पे बाठा जाता है नए कोशन देखिए राइस्तान के भौगालिक विभाजन के आधार पर सबसे बड़ा भौगालिक चेता है जो हमने अभी पांच टाइप के जो छेत्र हुमें वर्गी करत किया राइस्थान के भागलिक भाग को तो उसमें सबसे बड़ा भाग कौन सा आता है तो वो है पश्री मरुस्तलिय प्रिदेश ये राइस्थान का सबसे बड़ा भाग है इसमें परुस्तलिय प्रिदेश है व जो पश्यम मरुस्तलिय प्रदेश है उसको कितनी समानंतर पेटियों में विभाजित किया गया है तो कितनी है यह मरुस्तलिय प्रदेश जो बालुका और इस्तूप है जिसमें बांगर और राही इस तीन समानंतर पेठिया है, मरुस्तलिय, बांगर और राही, इनकी पहचान क्या है, मरुस्तलिय जो पेठिया है, उसमें बालु का स्थूप पाये जाते हैं, रित के टीले, बांगर में रेती लिमिट्टी के मैदान पाये जाते हैं, और राही में बाढ के मैदान पाये जा जो रेत के टीले हैं वो मरुस्थली प्रिदेश में है, बांगर कैसा है, जहां पर रेतीली मिटी के मैदान पाए जाते हैं, वह टीले नहीं है, वह मैदान है, और तीसरा काउंचा है, बाढ़ के मैदान जहां पाए जाते हैं, जिसको क्या कहते हैं, राही, ठीक है, चली, ने 300 मीटर उचा है यह राइस्थान के पश्चिमी मरुस्तलिय भाग में पाई जाने वाली कटकों को इस्थानिय भासा में क्या कहा जाता है कटक क्या है कटक क्या है जब धराता लिया धर्ती पे या भूमी में जब पानी के वज़े से कटाव आ जाता है तो और जब कटाव थोड़ा बड़ा हो जाता है तो थोड़े उनको कटक कहा जाता है तो इन कटकों को इस्थानिय भासा में क्या कहा जाता है तो उसको कहा जाता थोरे। ये कोश्यन इंपोर्टेंट है। राइस्टान के पशिम मरस्तल भाग में पाई जाने वाली जो कॉटक है, उनको इस्थानी बासा में क्या बादा है? राहि सफानि ममें histories कॉटबा में हैं। तो वह हैं आपके जैसलमेर, विकानेर, जोदपूर और बाडमेर जो जिले हैं यह मुझेते हैं पश्चिमी मरुस्तले भाग में आते हैं यह पूरी भाग में कहा होती है यह पूरी भाग में। नेक क्वेशन देखें। इसमें ये पश्चिम ही भाग में निर्मित होती है, इस बात का आप ध्यान रखेगा, इसमें गन्फ्यूज मत होईएगा, नेक क्वेशन देखें, राइस्थान के अर्दोसुस्क प्रदेश का फैलाव कहां कहां है, तो ये अरावली परवत्माला के पश्चिम से उत्तर राइस्थान के अर्दोसुस्क प्रदेश का फैलाव, नेक क्वेशन देखें, राइस्थान के अर्दोसुस्क प्रदेश की ओस्तन उचाई कितनी है, राइस्थान का जो अर्दोसुस्क प्रदेश है, है न, उसकी जो ओस्तन उचाई है, वो कितनी है, तो देखें, आपने होने की वज़े से 300 से 400 मीटर उचा है नेक क्वेशन देखिए राइस्थान के अर्दसुस्क प्रदेश में मूलता है कौन से जिले आते हैं राइस्थान का जो अर्दसुस्क प्रदेश है उसमें मूलता है कौन से जिले आते हैं नेक कोईशन देखिए, राइस्थान के आंत्रिक अपबा छेत्र को क्या कहा जाता है, राइस्थान का जो आंत्रिक अपबा छेत्र है, यानि घुमी के अंदर जो जल पहता है, उस प्रवाद छेत्र को क्या कहा जाता है, तो उसको क्या कहा जाता है, बांगड कहा जाता है, अ उसको क्या कहा जाता था? बांगर कहा गया. उस समानतर पेटी का नाम क्या था? बांगर. और ये क्या है? बांगर. इसमें डै है. इस बात में confused मत होईएगा. राइस्तान का जो आंत्रिक अपा चेत्र है, उसको बांगर कहा जाता है, लेकिन पशी में मरुस्तलिय चित्र की जो पेटी है उसको बांगर कहा जाता है जहां रेतिली मिट्टी के मैदान पाए जाता है तो बांगर और बांगर में कंफ्यूज मत होईएगा नेक क्वेशन देखिए राइस्थान के अर्दसुस्क प्रदेश में मूलता है उप प्रदेश है उप प्रदेश क्या कहलाते है लूनी बेशिन सिखावटी भाग नागौरी उच्च भूमी और गगर का मैदान ये क्या है ये राइस्थान के अर्दसुस्क प्रदेश में किसे आड़ा वाला पहाड कहा जाता है, ये question काफी important है, ये आ सकता है, किसे आड़ा वाला पहाड कहा जाता है, आड़ा वाला पहाड किसे कहा जाता है, हमारी अरावली को ही आड़ा वाला पहाड कहा जाता है, नेक क्वेशन देखिए अरावली का विस्तार कितनी लंबाई में है? अरावली का जो विस्तार है वो कितनी लंबाई में है बचों? वो है आपका 600 बार्ण में 692 किलोमीटर जो है दिल्ली से गुजरात के पालनपूर कस्बे में खेड ब्रमा तक है दिल्ली से गुजराद के पालनपूर कस्वे में खेड ब्रह्मा तक ये पैला हुआ है 622 किलोमीटर में नेक क्वेशन देखिए अरावली की सर्वोच चोटी कौन सी है और कितनी उची है? ती अरावली की सर्वोच चोटी है वो गुरू सिखर है जो 1722 मीटर ऊची है और गुरु सिखर उसको नाम है कौन सी जिल्य में है? सिरोही जिले में माउंट अबू के पास इस्तित है जेम्स कंडल टॉड ने किसे संतों का सिखर कहा है? जेम्स कंडल टॉड ने किसे संतों का सिकर कहा है देखिए इस टाइप के जो कोश्टन्स होते है न बचों ये काफी repeat होते है या फिर ये बार बार आने के इनकी संभावना होती है तो ये कोश्टन नहीं देखा गया है लेकिन ये काफी importance रखता है ये आ सकता है और बहुत जल में सबसे मुच्छा भी है अरावली परवत शंकला ये अरावली ये हिमाले चेत्र और नील की परवत यानि भारत के जो उत्तर से लेकर दक्षिंट तक का जो स्थिति है उसमें बीच में सबसे मुच्छा गुरु सिकर पढ़ता है ये न तो ये संतों का सिकर भी कहा है जेम उत्तर पूर्वी पहाड़ी मध्यारावली मेवाड की पहाड़ियां जिसको भौराठ का पठार भी कहते हैं और आबू परवत इन उपभागों में बाटा गया है इसको उत्तर पूर्वी पहाड़ी मध्यारावली मेवाड की पहाड़ियां जिसको भौराठ का पठार भी क और आभू परवत इन डूप में इसको बाटा गया है, नेक कौशन देखें, राएस्थान के पूर्वी भाग में मुक्हत कौन से बेशन सामिल है? चंबल बेशन की निमनभूमी और बनास्वे माहिंक का बेशन यहां पर मुक्हत है, नेक कौशन देखें, राइस्थान के पूरी भाग में पाई जाने वाले बाड के मैदान नदी, कगार, बीहर वे अंतसरीताएं किस नदी वेशन का हिस्था है देखिए आपने देखा होगा जो बाड के मैदान है ये तो किसी भी नदी के है नदी कागार बीहर आपने चंबल के बीहर बहुत सुना होगा ये सब्द आपने बहुत सुना होगा तो बीहर किस के है बीहर क्या है ये जंगली छेत्र है जो नदी के कटाव से निर्मित हो जात नहीं बाड के मैदान नदीकागार बीहर और अंतसरीता हैं चंबल के वीहर आपको पता है फिल्मों में भी आते हैं चंबल के वीहर है ना चलिए नहीं कूशन देखिए बनास विशिन को किन दो भागों में वर्गिकरत किया हुआ है बनास विशिन को किन दो भागों में वर्गिकरत किया हुआ है तो बनास विशिन को जो हैं दो भागों में हैं मालपुरा करॉली मैदान और मेवाड का मैदान चपन का मैदान, किस नदी के मैदान को चपन का मैदान कहा जाता है यह आप जानते हैं, यह हिष्टरी के हिसाब से भी काफी importance रखता है यह question तो इसका answer आपको पता होगा, माही की नदी के जो मैदान है उसी को भी चपन का मैदान कहा जाता है माही नदी के मैदान को ही क्या कहा जाता है छपन का मैदान कहा जाता है दक्षणी पूर्वी पठारी प्रदेश को किन अन्य नाम से जाना जाता है दक्षणी पूर्वी पठारी जो प्रदेश है राइस्थान का उसको किस अन्य नाम से भी जाना जाता है तो आप जानते हैं इसको हाड़ोती का पठार भी कहा जाता है, हाड़ोती का पठार इसको कहा जाता है, ने कोशन देखें, हाड़ोती का पठार किन जिलों में विस्तारित है, हाड़ोती का जो पठार है, ये किन जिलों में है ये, ये बारा, भूंदी, कोटा, जहलावार, य ये चार चले हैं, इसके अंदर हाड़ोती का पठार का छेतर है, बारा, भूंदी, कोटा और जहलावार, नेक कुशन देखें, दक्षनी पूर्वी पठारी परदेश में किस प्रकार की मिट्टी पाई जाती है, दक्षनी पूर्वी पठारी या हाड़ोती का जो पठार है, पठारी परदेश हैं, उसमें सबसे मुख्य नदी कौन सी है, तो वो है चंबल नदी, यहाँ इस छेतर में सबसे मुख्य नदी चंबल नदी है, नेक कुशन देखें, चंबल नदी पर निर्मित भैसरोडगर के निकट जल परपात किस नाम से जाना जाता है, ये कुशन आ चुका है, और ये इंपोर्टेंट भी है, तो इस प्याद का ध्यान रखिएगा, चंबल नदी पर जो निर्मित भैसरोडगर के निकट जल परपात है, वो किस नाम से जाना जाता है, तो आपको पता होना चाहिए, वो चूलिया जल परपात है, नेक कुशन देखें, उपर माल किसे कहा जाता है, तो इपर माल क्या है, भैसरोडगर और बिजोलिया के मद्धे जो पतारी भाग है, उसको क्या कहाजाता है, उपर माल कहा जाता है, नेक कुशन देखिए, बाराव कोटा में काप्य बेशिन का नर्मान किस नदियों द्वारा हुआ है तो किन नदियों द्वारा हुआ है चंबल और सहयक नदियां जो है पारवती और काली शिंद इन नदियों के द्वारा हुआ है चंबल और उसकी जो सहयक नदियां है पारवती और काली शिंद इन तीनों न दियों के द्वारा काप्य बिशिन का नर्मान हुआ है नेक कोशन देखिए बारावे कोटा में काप्य बिशिन भाग में कौन सी पहाडियां इस्थित है ये जो काप्य बिशिन है इसमें कौन सी पहाडियां इस्थित है तो इसमें हैं मुकंदरा वैं भूंदी की पहाड़ियां मुकंदरा देखिए भूंदी बारा और कोटा की मद्द है लेकिन पहाड़ियां कौन सी हैं भूंदी की पहाड़ियां है मुकंदरा की पहाड़ियां है तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है इसमें आप confused ना होईएगा तो बच्चों इसे के साथ आपका ये chapter होता है समाख class 9 का chapter number 13 और इस chapter का नाम है भारत की नदियां में जीलें जिसमें हम राइस्थान की बारे में भी बात करेंगे तो चलिए बिना देरी के हमेशा की तरह स्टार्ट करते हैं question number 1 भारत की नदियों का अफवा करम को उत्पती और बहाव के आदार पर किन भागों में वर्गी करत किया जाता है भारत की जो नदियां हैं उनको अफवा करम यानि प्रवहमार के आदार पर उत्पती और बहाव के आदार पर किन भागों में वर्गी करत किया जाता है जम सभी जानते हैं, इनको तीन भागों में वर्गी करत किया जाता है, हिमाले की नदियां, जिसे उत्तर भारत की नदियां भी कहा जाता है, दूसरा है प्राइडी पिये नदियां, जिनको दक्षिन भारत की नदियां भी कहा जाता है, और तीसरा है आपका आंत्रिक अपवा वाली नदिया, यानि हिमाले नदिया, प्राइदी प्या नदिया और आंत्रिक अप्वा वाली नदिया, ठीक है, नेक कोशन देखी, उत्तर भारत की नदियों को मुख्यत है कितने भागों में वर्गी करत किया जाता है, उत्तर भारत की जो नदिया है, उनको मुख्यत है कित तक कितने भागों में वर्गिकरत किया जाता है, सिंधु नदी क्रम, गंगा नदी क्रम और ब्रह्मपुत्र नदी क्रम ये तीन भागों में वर्गिकरत किया जाता है, ने कोशन देखी, सिंधु नदी की मुख्य साहिक नदियों के नाम क्या है, सिंधु नदी जो है, उसकी म च interfaces कितना है? इसका आण्चर है लगबक 11,000,000 वर किलोमिटर है जिसमिए से, 0.3,000,000,000 वर किलोमिटर ही भारत के अंदर है बाकिए जो इस्ता है, उर पाकिस्तान के छेतर में चला गया है लगबक 11,000,000 वर किलोमिटर जलबराव किलोमिटर है जल से, चेत्र है और इसका 3.25 लाक बर किलोमेटर चेत्र भारत में है बाकी हिस्सा जो है वो पाकिस्तान के अंदर आता है नेक क्वेशन देखी सतलस नदी का उद्गमिस्तल कहां से है सतलस जो नदी है अपकी उसका उद्गमिस्तल कहां से है तो सतलस नदी कैलास परवत के दक्षिन धालों से बहती है मान्सरोवर जील के जो पास में राक्षस ताल से कैलास परवत पर दक्षिन धालों पर मान्सरोवर जील के निकट राक कि उसको उद्गम कहां से है उसका निर्मान कहां से हो रहा है कहां से वह स्टार्ट हो रहा है दूसरा होता है उसके उपर कोई डैम बगएरा बनाया हुआ है या नहीं है उसके उपर और कोई प्रोजेक्ट तो नहीं चल रहा है तो यह दो चीज़ें बहुत जबाद करते हैं ह बाकडा नागल बांध किस नदी पर वह कहा निर्मित किया गया है बाकडा नागल जो डैम है आपका वो किस नदी पर वह कहा निर्मित किया गया है तो देखिए 17 नदी पर बनाया है पंजाब में रोपड के पास 17 नदी पर पंजाब में रोपड के पास बनाया गया है 10th class में और आप उसको details को देखने को मिलेगा इसके में तो भाकडा नागलबान जो है 17 नदी पर पंजाब में रोपड के पास नर्मित किया गया है Next question देखिए 17 नदी किस नदी से मिलते हुए सिंदु नदी में गरती है 17 नदी नदी व्यास नदी से मिलते हुए सिंदु नदी में गरती है Next question देखिए जेलम नदी के किनारे कौनसा प्रशिद नगरबसा हुआ है जेलम नदी के किनारे कौन सा प्रिशिद नगर बसा हुआ है तो हम जानते हैं श्री नगर जो है वो जेलम नदी के किनारे बसा हुआ है जो एक परेटन स्थल के तोर पे भी या परेटन सहर के तोर पे भी जाना जाता है जेलम नदी के किनारे कौन से नगर है? स्री नगर बसा हुआ है नेक क्वेशन देखी गंगा नदी का उदगम किस इस्तान से है? गंगा नदी जो है उसका उदगम किस इस्तान से है? तो वो गंगोत्री हिम नद से है गंगा गंगोत्री सब से ही है तो गंगोत्री जो हिम नद है, हिम नद क्या होता है? हिम की नदी यानि बर्फ की नदी, है न, हिम यानि क्या होता है? बर्फ, है न, तो हिम नदी से गंगोत्री हिम नद है, वहां से गंगा नदी का उद्गम है, नहीं कोईशन देखे, देव प्रियाग नामक इस्थान पर क जो जल ाराए हैं, अलग नंदा और भागी रती जो जल दाराएं हैं, उनके मिलंग से गंगा का अद्बाव होता है और ये देव प्रियाग नाम करिस्तान पर मिलती हैं नएक विश्ण देखियें किस प्रिशिद सहर के निकट गंगा मैदानी भाग में प्रविश करती है तो देखिए या फिर यह कहा जा सकता है जो गंगा मैदानी भाग में प्रविश करती है तो सबसे प्रिशिद जो सहर निकट बसा हुआ है वो कौन सा है तो वो आपका हरी द्वार है जिसको पूरे भा रही द्वारत में नहीं वहली इसको जाना जाता है तो कोंछा प्रयक्ली नगर है ये हैільки द्वार है जो गांगा मेदानी भागों फिर्स करती हैं यो कोंफिे गंगा की मुख़ंनानने कि कौन sniff देखो गंगा का गंगोत्री से, यमना का यमनोत्री से, है नो, यमनोत्री क्या है? हिमनद, याद रखें, यह क्या है? हिमनद है, ठीक है? यानि बर्फ की नदी कही जा सकती है, है नो, तो गंगा की मुख्य सायक नदी कौन सी है? यमना, नेक कोशन देखिए, विंध्याचल स जो आती है जो नदिया वो कौन कौन सी है जो यम्ना में मिलती है तो वो है आपकी चंबल बेत्वा और केन चंबल बेत्वा केन ये मुख्य नदिया है और भी छोटी छोटी काफी नदिया होती है लेकिन हम मुख्य के बारे में बात करा हैं तो चंबल बेत्वा और केन ये वि तो जहां वो इलाबाद के पास जगह की तो उसको किया कहा जाता है संगम या प्रियाग कहा जाता है उसको नेक क्वेशन देखिए उत्तर दिशा से कौन सी नदियां गंगा में गिरती है उत्तर दिशा से कौन सी नदियां गंगा में गिरती है तो कौन सी है राम गंगा, गोमती, घागरा, गंडग, कोसी और महाननदा ये कहां से आती हैं? ये उत्तर दिशा से आती हैं. उत्तर दिशा से कौन-कौन हैं? राम गंगा, गोमती, घागरा, गंड़क, कोसी और महाननदा. ये नदिया क्या हैं? उत्तर दिशा से नदिया गंगा में गेती हैं. गंगा की जो साहिक नदिया हैं, उसके लिए एक छोटा बासा ट्रिक भी है जो मैंने आपके लिए बनाया था गंड़क पहने घागरा गंगाराम की मौसी, दामोधर सौनले कहते हैं, महाननदा गोमती हैं कई कोसी, तो देखेते हैं, गंड़क गंड़क पहनेते तो इस चीज को आप लिख सकते हैं सुनकर नेक कोशन देखिए किस प्रिसिद्ध स्थान के निकट गंगा बांगला देश में प्रिविश करती है तो हम जानते हैं फरका के निकट वो बांगला देश में प्रिविश करती है नेक कोशन देखिए हुगली नदी किस मुख्य नदी की साखा है? यह गंगा नदी की है गंगा नदी जो है वो जो बलास्ट हिस्से में आती है जब बंगाल की खाड़े में गेरती है तो उससे पहले वो कई साखाउं में बदल जाती है कुछ टुकणों में बद जाती है तो उनहीं में से एक जो साखा है वो है भूगली नदी तो किस मुख्य नदी की साखा है? गंगा नदी की है. गंगा की साखा हुगली के रूपे पश्चिम बंगाल में उत्तर से दक्षिन दिसा में बहकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है. कहां से है? गंगा की जो साखा है हुगली उसके रूपे में पश्चिम बंगाल में उत्त तरसे दक्षिन दिशा में बहते हुए बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। नहीं क्वेशन देखिए, बंगला देश में गंगा की साखा से निर्मित नदी को किस नाम से जाना जाता है। नहीं क्वेशन देखिए, बंगला देश में गंगाल की साखा से निर्मान करती है। गंगाल देखिए, बंगला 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 देखि और ब्रह्मपुत्र नदी के निलने से कौन सा डेल्टा बनता है गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा बनता है या सुन्दरवन डेल्टा बनता है पादमा नदी के स्थान पिर अगर गंगा नदी भी कह दिया जाए तो इसको गलत नहीं माना जाएगा इस बात को आपको याद र ब्रह्म पुत्र नदी का उद्गम इस्थल कहां से है तो ये तिब्बत में मानसुर्वर जिल के निकट कैलास परवस्थे ही है ब्रह्म पुत्र नदी को उद्गम से किस नदी के नाम से जाना जाता है ब्रह्म पुत्र जाप के नदी है उसको उद्गम से किस नदी के नाम से जाना जाता है क्या बोला जाता है उसको सांगपो नदी कहा जाता है ब्रह्मोपुत्र जहां से स्टार्ट होती है वहाँ से इस नदी को ब्रह्मोपुत्र के नाम से ना जानकर वहाँ पर इसको सांगपो नदी कहा जाता है next question देखें ब्रह्मपुत्र नदी की मुख्य सहायक नदियों के नाम क्या है ब्रह्मपुत्र नदी जो है उसकी मुख्य सहायक नदियों के नाम क्या है तो वो है आपकी भारेली, सवनसरी, मानस जो दाईयों से मिलती है दिबांग और लोहित हैं ये भी दाइयों और से मिलती हैं लेकिन ये दिबांग और लोहित ऐसी नदियां है जो उल्टे से आकर मिलती हैं ब्रह्मगुत्र में हैं और कपिल धन्षरी और बुरी दिहिंग देखें बुरी दिहिंग कुछ जगे बुरी दिहिंग भी लिखा हु लेकिन ये विप्रीदिशा से आकर मिलती है और भारेली सबिंसरी और मानस ये जो है दाइयोर से मिलती है ये काएं ये सभी क्या है ये ब्रह्मपुत्र की मुक्य साहिक नदिया है नेक कुश्चन देखिए डेल्टाई भाग में गंगा ब्रह्मपुत्र किन जल्धाराओं में बढ़ जाती है तो हम जानते हैं मधुमती हुगली वे पदमा देखिए ये तीन जल्धाराओं के रोप तौर पे बढ़ जाती है और इस चीज़ को आपको याद रखना है दक्षिन भारत की नदियों को मुक्य तहा कितने भागों में वर्गीकरत किया गया है तो कौन-कौ सी नदिया है दो भागों में एक बंगाल की खाड़ी और दूसरी अरप सागर में गिरने वाली नदिया तो दो भागों में वर्गीकरत किया गया है किस तरीके से अब भागरम क्या दार पर जो नदिया बंगाल की खाड़ी की तरफ गिरती है और कुछ नदिया जो अरप सा कौन-कौन सी हैं? दामोदर, गुदावरी, कृष्णा, कावेरी, भीमा, महानदी, तुंग भद्रा और पेनार. ये सारी कैसी हैं? ये आपकी बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदिया हैं. नेक कौशन देखिए, किस नदी को दक्षण की गंगा कहा जाता है? ये कौशन बहुत बार रिपीट हुआ है और ये कभी भी रिपीट हो जाता है, तो इसको सटकाई पिसेस दियान रखेगा. किस नदी को दक्षण की गंगा कहा जाता है? तो वो है आपकी कावेरी नदी, का काविनी नदी का उद्गम कहां से है, काविनी नदी जो है उसका उद्गम कहां से है, तो करनाटक के दुर्ग जिले से इसका उद्गम माना जाता है, काविनी नदी का उद्गम करनाटक के दुर्ग जिले से माना जाता है, ने कोशन देखिए, दक्षिन का उद्ध्यान किसे क कहा जाता है ये question भी काफी important है दक्षिन का उध्यान किसे कहा जाता है तो ये है आपका तंजावर जिला जो है वो दक्षिन का उध्यान कहलाता है नेक कोशिन देखिए तंजावुर जिला किस नदी के डेल्टा में बसा हुआ है ये तंजावुर का जो जिला है जो दक्षिन का उध्यान कहा जाता है ये किस नदी के डेल्टा में बसा हुआ है ये आपकी कावेरी नदी के डेल्टा में बसा हुआ है ये भी एक कोशिन आता ह तो तजावुर्जिला जो काविरी नदी के डेल्टा में बसा हुआ है जिसे दक्षन का उध्यान कहा जाता है नेक कोशन देखिए किस नदी के जल पर करनाटक वे तमिल नाडू राजियों में विवाद का कारण है? तो वो भी आपकी काविरी नदी है काविरी नदी के जल के उपर जो आपका करनाटक और तमिल नाडू है उन दोनों राजियों की बीच में विवाद बना हुआ रहा है नेक कोशन देखिए किस नदी पर हीरा कुंड बान निर्वित बना हुआ है? ये कोशन तो लिशित रूप से आपको आना ही ही चाहिए क्योंकि ये काफी इंपोर्टेंस है किस नदी पर हीरा कुंड बान बना हुआ है? महा नदी पर बना हुआ है नेक कोशन महा नदी का उदभाव किस जली से माना जाता है? महा नदी का जो उद्भाव है वो किस जिले से है? 36 पूर के रायपूर जिले से किसे? 36 गड़ के रायपूर जिले से महा नदी का उद्भाव माना जाता है Next question देखिए किष्णा नदी का उद्भाव कहां से माना गया है? किष्णा नदी जो है उसका उद्भव कहां से माना गया है तो किष्णा नदी महा बलेश्वर के पास पस्चिमी घाट से इसका उद्भव हुआ है यानि कहां से निखन के लिए है आपकी किष्णा नदी महा बलेश्वर के पास पस्चिमी घाट से तो वह आपकी गोदाबरी नदी का उदबव कहां से है? तो वह है आपके महाराष्ट राज्य में नासिक के पास त्रेंबकम पठार से ठीक है महराष्ट राज्य में नासिक के पास त्रेमबकम पठार से है ठीक है गोदावरी नदी कहां से है महराष्ट राज्य में नासिक के पास जो है त्रेमबकम पठार है वहाँ से गोदावरी नदी कलती है नेक कोश्चन देखिए गोदावरी नदी से निर्मिट डेल्टा किस प्रकार की आकरती बनाता है गोदावी नदी से निर्मिट जो डेल्टा है वो किस प्रकार की आकरती बनाता है तो त्रकोना कार आपकी आकरती बनाता है नर्मधा, तापती, माही और साबरमती जैसे पहसारी नदियां हैं जो अरब सागर में गिरती है क्यूंक देखे? नर्मदा नदी किस स्थान से निकलती है? नर्मदा नदी है, उसका उद्भा किस स्थान से है? तो उसका उद्भा अमरकंटक से है, अमरकंटक से नर्मदा नदी निकलती है नेक कोशन, तापती नदी का उद्गम इस्थल कहा है? तापती नदी कहां से निकलती है? तो तापती नदी जो है मध्य प्रदेश के बैतुल जले से निकलती है मध्य प्रदेश के बैतुल जले से तापती नदी निकलती है नेक कोश्चन देखें, भेडा घाट की संगमर्मर की चटाने में कपिल धारा प्रपात किस नदी से संबंदित है, तो किस संबंदित है, नर्मना नदी से, ये नर्मना नदी से संबंदित है, कपिल प्रपात जो है, वो इस पर बना हुआ है, और भेडा घाट की संगमर्मर की जेटानी भी यहीद पर हैं तो यह तारी किसे समंदेता है नर्म्ना नदी से नेक क्रोश्टन देखिए डल, नैनी ताल, नौ कुछिया, ताल, भीम ताल, आदी जीले कहां इसे थे यह आपने जरूर सुना होगा डल जीर, ननी ताल, नोकुचिया, ताल, भीम ताल, ये सबी जीले कहां पर हैं, ये आपके हिमाले चेतर में हैं, है ना, ये कहां पर हैं आपके हिमाले चेतर की ये सारी जीले हैं, ये मीठे पानी की जीले हैं, है ना, next question देखी, कस्मीर में किस प्रसित जीले का नर्मान भू हुआ है आपकी बूलर जील, बूलर जील जो है कसमीर में पनीव ही है और उसका निर्मान कैसे हुआ, भूप्रष्ट दसनी की वज़े से हुआ है, नेक क्वेश्चन देखिए, महाराष्ट में किस जील का निर्मान सांत हो चुके जौला मुखी के मुख में जल भरने के कारण हुआ है, महाराष्ट में जील है, जिसका निर्मान जो है, जौला मुखी जो था, वो कभी सक्रिय रहा होगा, लेकिन जब वो सांत हो गया, तो उसमें जल भर गया, तो उसकी वज़े से एक जील का निर्मान हुआ, वो जील किस नाम से है, वो है लौनार जील, महाराष्ट क जो लौनार जील है वो एक ज्वाला मुखी के सांत हो चुके ज्वाला मुखी का जो मुख होता है उसमें जल भरने के करण बनी है नेक क्योशन देखिए नदियों के मुखाने पर समुद्री लहरें द्वारा एकत्र बालू मिट्टी के टीलों द्वारा जल को अलग करने के करण बनने वाली अनूप जीलों के उधार्ण है नदियों का मुहाने जो होते हैं, वहाँ पर जो समुदरी लहरे होती हैं, उनके दोरा मालू मिटी एकतित कर दी जाती है, और जल है, वहाँ का कुछ हिसा जल का इसा अलग हो जाता है, जिसे अनूब जीलों जे हैं, उनका निर्वान होता है, तो इस टैप के अनूब जो जील हैं उनका कोई example है तो वो कौन सा है चिलका जील ओडिशा की नैलोड जील पुली कटकी और कॉलेरू जील आंधर प्रदेश की यह सभी कैसी जीले हैं यह ऐसी अनुप जीले हैं जो नदियों के मुहाने पर जो समुद्री ले रहे हैं उनके द्वारा बालू मिट्टी कट्टी हो गई टीले वन गए और उनकी वज़े से जल अलग हो गया उस मुक्यत जो षौथ है जल पूस्से अलग हो गया रही नया किया वन गया एक आपकि जील बन गई है न हना तो इन जीलों की विज़र से चिलका जील नेरो जीर और कॉलेरो जील इस जीले हैं ये सामने तोर पर ये सारी के सारी कैसी हैं मुख्य तोर पर ये नमकीन हैं ये खारे पानी की जीले हैं और इनका निर्मान जो है कैसे हुआ रायस्तान में जो निचली भूमी है उसमें जल भरने की वैसिया हुआ और ये जो सभी जीले हैं ये आपने टेतिस सागर के अबसेश भी माना जाता है इनको, है ना, तो इनको इस्थानी भासा में इन जीलों को क्या कहा जाता है, ये कोशन यहाँ पर है, तो इस्थानी भासा में इसको क्या कहा जाएगा, धांड या अत्वा सर, जिसको हम और समाने भासा में अपने गाउं में तलाई भी कहते हैं, कह पहाड़ी धाल से सैलों के खिसकने से निर्मित जील का क्या नाम है ? एक जील निर्मित हुई 1803 में इस वी में अलक नंदा जो नदी है उसके मार्ग में एक पहाड़ी धाल खिसक गई पहडी डाल टूटकर खिसक गई जिससे नई जील उसमें पानी में रुकावट आई तो उसकी वज़से एक नई जील का नर्माण हो गया तो उस जील को क्या नाम दिया गया है तो वो है आपकी गहोना जील जो है अलग नंदा नदी के माग में बनती है तेके, नेक कॉश्चन देखिए, मैदानी प्रदेशों में ढाल के मंद होने से नदी विसरपाकार मारगों में धीमे धीमे बैकर किस प्रकार की जीलों का निर्मान करती है? ये कोश्चन दूसरे तरिके से आया था, लेकिन ये कोश्चन भी कई बार repeat हुआ है, इस कोश्चन क मंद होने से नदी विसरपाकार मारगों में धीमे धीमे बह कर किस प्रकार की जीलों का निर्मान करती है तो कौन सी है चाडन या गौकराकार आपका जो कोशन आया था वो ये पूछा गया था कि गौकराकार जीलों का निर्मान कहां होता है या किस जगह होता है तो वो आपको समझ में आना चाहिए मैदानी जो भाव होते हैं उसमें क्या है जब ढाल कम हो जाती है और ढाल कम होने की इस्तिति में क्या है नदियां कहां से आती है नदियां सामने तौर पहाड़ी छेत्रों से जब बहती है तो ढाल कम हो जाएगा तो धीमा बहने लगेंगी और जब धीम पर चोपचार्इब है उसको चाडदन या गॉकीर आकर्ति अ मतलब है गॉकुरा का फार झेल कहा जाता है राइस्थान में कौनची नदी सदा नीरा है तो देखिए कौनची नदी है चंबल नदी राइस्थान में एक चंबल नदी ही है जो सदा नीरा है यानि हमिशा बहती है ने कोशन देखिए राइस्थान के अफवाह करम को सामने तक किन भागों में वर्गी करत किया गया है राइस्थान का जो अफवाह करम है उसको सामने तक किन भागों में वर्गी करत किया गया है तो ये अरब सागरी एक्रम और बंगाल की खाड़ी और अफ़ाक्रम और आंत्रिक अफ़ाक्रम ये सामने से तीन प्रिकार के अफ़ाक्रमों में विवाजे तीन को किया गया है अरब सागरी एक्रम, बंगाल की खाड़ी और आंत्रिक अफ़ाक्रम इसका अप्ट्राय क्या है जिसका अप्ट्राय है वो नदियां जो अरब सागर में गरती है या फिर वो नदियां जो बंगाल की काड़ी में गरती है या फिर वो नदियां जो किसी भी समुद्रब तक पहुंसती ही नहीं है पहले ही समाप्त हो जाती है वो आंत्रिक अप्वा बंगाल की खाड़ी का अपवागरम और आंत्री का अपवागरम इस परकार तीन ब्हागों में वर्गीकरत किया गया है। माही जो नदी है उसका अपवाग कहां से माना गया है। हम जानते हैं लेकिन खंबात की खाड़ी में जाकर ये गरती है। ठीक है अरब सागर में भी खंबात की खाड़ी से ये समुदर में गरती है। तो कौनची है वो माही नदी जो है डोगरपूर बासवाड़ा के मदे सीमा बनाती है। नेक क्वेशन देखिए। बेनेश्वार मेला किस नदी संगम पर भरता है। तो वो आपकी सौम और जाकम जो नदियां हैं। सौम और जाकम नदियां कौन ची हैं। जो आपके माही नदी में गरती है। वेनेश्वार मेला इन ही नदियों के संगम पर भरता है। नेक क्वेशन देखिए। किस नदी पर बासवाड़ा के निकट माही बजाज सागर बान्द बनाया गया है। तो ये तो आप इसके नाम से ही जानते हैं कि माही बजाज सागर है, माही नदिय की जो मुख्य साइक नदिया है, सौम अमभा और जाख्रम Next question देखे राईस्थान बंगाल की खाड़िय अफभा करम की नदिया जो न दिया है मुख्य तक किस नदिया में जाकर मिलती है तो वो आपकी यम्ना नदिया में जाकर मिलती है जो समुद्र तक पहुंचती हैं तो राइस्थान में जो नदियां हैं वो बहुत कम नदियां हैं जो समुद्र तक पहुंच पाती हैं ज्यादतर नदी आंतरक अपभा वाली हैं लेकिन जो कुछ मुख्य नदियां पहुंचती हैं वो किसी मुख्य नदी से साज जोड़ कर प नडिया कौन कौन सी है यानि बंगाल की खाड़ी के तरफ जो जाती है वो नडिया कौन कौन सी राइस्थान की तो वह है आपकी चंबल, बनास, बानगंगा, बेड़च, गंबीरी, कोठारी, खारी, काली सिंद, पारवति, आदी और इसमें से मुक्यता की है, ये मुक्यता कि की साइक नदिया है यह यहमना की साइक नदिया है मकता तो चंबल बनास बाणगंगा बेड़स गंबेरी कोठारी खारी काली सिंद पारवती यह सभी नदिया कैसी है बंगाल की खाड़ी अफ़ाकरम से सम्मधित नदिया है नेक्ट कुश्चन देखिए चंबल नदी का उद् महु एक जगह है तो महु जो जिला है उसमें मद्र प्रदिश में महु के समीब जनापाव पहाड़ी यह निकलती है कहां से जनापाव की पहाड़ी यह निकलती है और यह राइस्थान की जब कोश्च पेपर आते हैं तो यह बहुत ज़्यादा इंपोर्टेंस इस लिए र चंबल नदी किस स्थान से राइस्थान में प्रिविस करती है तो यह 84 गड़ नामक जगह है जो चितोड में है यहां से प्रिविस करती है और फिर कोटा वे सवाई माद उपर में बहते हूँ उद्धर प्रदिश में चली जाती है तो इसके बाद कोटा वे सवाई माद किस इस्तान पर चंबल नदी यमना में मिल जाती है, तो देखिए, उपी में जाने के बाद ये मुराद गंज नाम के निकट एक जगह है, जहां पर चंबल नदी यमना से मिल जाती है, उत्तर प्रदेश के निकट मुराद गंज के निकट ये चंबल नदी यमना में मिल जाती हैं, next question देखिए, किस नदी पर गांदी सागर, राना सागर, राना प्रताब सागर, जवाहर सागर बांध वे कोटा बैराज बने हुए हैं, किस नदी पर गांदी सागर, राना प्रताब सागर, जवाहर सागर, बांध वे कोटा बैराज बने हुए हैं, तो देखिए, इतने स एक नदी है हमारे पास जिसमें बने हुए है यह है चमबल नदी चमबल नदी पर यह सारे बान बनाय हुए है। कुंबल कड़ के पास बेरों के मट से निकली है बनास नदी नैक कोशन देखिए किस नदी ko वन की आसा कहा जाता है तो इस छीज का ध़ाया रखेगा इसका भी यह को वन की आसा कहा जाता है तो जो हमारे पास बनास नदी है वन की आसा कहा चाता है नहीं कोशन देखिए बनास नदी किस नदी की साहिक नदी है बनास नदी किस नदी की साहिक नदी है तो हम जानते हैं चम्बल नदी की साहिक नदी है बनास नदी किस की साहिक नदी है चम्बल नदी की है सवाई मादो पर में रामिश्वर के पास ये संबल से मिलती है नेक कोईशन देखें बीशलपूर बांध किस नदी पर बनाया गया है देखें बीशलपूर बांध पेवरस्था के लिए यानि पीने के पानी के लिए बहुत इंपोर्टेंस ये बांध है तो बीशलपूर का बांध किस नदी पर बनाया गया है ये आपकी बनास नदी पर ही बनाया गया है आपका जो राइस्थान का कैपिटल है वो बहुत हद तक बीशलपूर बांध के पानी के उपर डिपेंडेंट है तो विचल पूर किस नदी पर बनाए गया है? बनास नदी पर नएक कोशन देखें ऐसी नदियां जो किसी इस्थान से आरम होका समुदर तक नहीं पहुंच पाती है क्या कहलाती है? इसके बारे मैंने आपको बताया था जो नदीया किसी इस्थान से आरम होके लेकिन समुदर तक नहीं पहुंच जो क्या कहलाएंगे? वो आंत्रिक प्रभवा की नदीया कहलाती हैं वो नएक क्か lender देखें राइस्थान में बहने वाली आंत्रिक अप्वा कर्म की नदीयां कौण सी है? राइस्टान की जो मुख्य आंत्रिक अपावाली जो नदिया है वो कौन-कौन सी है तो लूनी, कांतली, काकनी, गगर, साबी और मेंधा ये सभी किस प्रकार की नदिया है ये आंत्रिक अपावाकरम की नदिया है लूनी, कांतली, काकनी, गगर, साबी और मेंधा ये सभी कैसी हैं? आंतिक अपाकरम की नदिया है नेक कुशन लूनी नदिक किस इस्थान पर जाकर विलीन हो जाती है लूनी नदिक किस इस्थान पर जाकर विलीन होती है तो ये आपके कच्छ के जो रण है कच्छ का रण कहां पर है आपका? गुजरात में है लोनी नदी किस इस्तान पर जाकर विलिन हो जाती है कच्छ के रण में जाकर ये विलिन हो जाती है धर्टी में समा जाती है नेक क्वेशन देखिए कौन सी नदी सामड जील में जाकर विलिन हो जाती है कौन सी नदी सामड जील में जाकर विलिन हो जाती है इसमे मुखेते दो नदिया विलीन होती है, लेकिन इसमें एक जो मेन है, वो मेनदा है, और दूसरी जो है, वो रूपन-गड है, ही रूपन-गड यहाली पर छोटी नदी है, इसलिए इसके बाएं मैं नहीं देखा जाता है, मेनधा ठीक, साइज मलब ठिक ठिक नदी है यह ना मेंदा जो है काफी बड़ी नदी है और वो का है सामर जील में जाकर मिल जाती है ठीक है तो वो भी समुदर में नहीं पहुंच पाती इसलिए इसको आंत्रिक अपरा की नदियां से भी में सामिल किया गया है मेंदा और रुपनगर क्या ह समर जिल में जाकर विलिन हो जाती है नेक कोशन देखे भारतिय पुराता तो परिशत के अनुसार सरस्वती नदी का उद्गम कहां से हुआ देखे जब राइस्थान की नदियों के बारे में बात की जाया और सरस्वती नदी के बारे में बात ना की जाया तो बाते हैं अदू तो इसका उदगव मिस्ताल कहां से था ईंमाले की जो सिवालिक शुम्नध है उसके रूपन हिमनद इससे यह इह सरस्वती नदीं का ऊदगव माना जाता है और द्रस्दवती और हिर्णेवती इसकी साहयक धाराएं थी यानि साहयक धाराएं का मतलब इसकी साहयक न दिया कही जा सके हैं द्रस्दवती और हिर्णेवती इसकी साहयक धाराएं थी नेक क्वेश्चन देखें कुरू छेत्र का ब्रह्मा सरोवर पहवा आदी अर्दचंद्रा का जीलें कुरू छेत्र में जो ब्रह्मा सरोवर है पहवा है ये जो इस प्रकार की अर्दचंद्रा का जीलें हैं गगर, हकरा, नारा के रूप में द्रस्मान प्रवामार्ग है, ये किस नदी की उपस्थिति के प्रमान कहे गए हैं, देखिए इस चीज को मैंने कमाइल लिए एक ही जगे डाल दिया है, बाकि ये अलग-अलग कुर्शन भी पूचा दा सकता है, ये किसका अफसेच है, या फ अर्दर्चंद्रागार जो जीले हैं ये, गगर, हकरा और नारा के रूप में द्रस्मान प्रवामार्ग जो है, ये सभी सरस्थती नदी के उपस्थिति का प्रमान देती हैं, नैक कुर्शन देखिए, राइस्थान की जीलों को जल के आधार पर कितने भागों में बाटा गया है, तो हम जानते हैं, जो जीलों के जल के आधार पर बाटा जाए, तो दो ही प्रकार की जीले होंगी, एक मीठे पानी की जील और एक खारे पानी की जील, तो इसको दो भागों में बाटा गया है, खारे पानी और मीठे पानी की जीलों के तोर पे, नैक कुर्शन उपर की जो चार हैं, ये काफी इंपोर्टेंट है, है ना, सांभर डिडवाना, लून करंट सार और पच्पद्रा, ये काफी बड़ी जीले भी हैं, और फलोदी कामोद, कच्छोर वे, खोसा, ये भी खारे पानी की जीले हैं, जो राइस्चान में पाई जाती हैं, नेक कोश जील, वो अपने भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की जील भी है, नेक कोशन देखिए, डेडवाना जील जो है, किस इस्तान पर इस्तान पर इस्तित हैं, तो इसके नाम से ही इसका अंसर मिलता है, नागौर जिले में, डेडवाना सहर के दक्चंड में, डेडवाना जील इस्तित है, ज़र इसके निकट सोडियम और सलफिट बनाने के सहियत्र भी लगाए गए हैं, नेक कोशन देखिए, लून करण सर जील किस जिले में इस्तित है, लून करण सर जील जो है, वो किस जिले में है, तो वो आपके बीकानेड जिले के अंदर है, लून करण सर कहां इसी तरह नेक कोशन पच्पद्रा जील किस जिले में इस्तित है, तो पच्पद्रा आपकी बार्ड मीड जिले में है, पच्पद्रा जील कहां पर है आपकी बार्ड मीड जिले के अंदर है, नेक कोशन देखिए, राइस्तान की मुख्य मीठे पानी की जीले कौन कौन सी है राज समन्द, राज समन्द, पिछोला, आना सागर, उसकर, सिली सेड, उदे सागर, फते सागर, जना सागर, नकी और काईल आना ये सभी कैसी हैं, ये सभी राजस्थान में मीठे पानी की जीले हैं, जैसमन, राजसमन, पिछोला, आना सागर, पुसकर, सिली सेड, उदै सागर, फते सागर, जना सागर, नक्की और कायलाना, ये सभी कैसी हैं, ये मीठे पानी की जीले हैं, राजस्थान की, नह क्योश्चन तो वो जैसमन जो जील है, उसके मद्य स्थि सबसे बड़े है वैं सबसे चोटे टापो का क्या नाम है? जैसमन जो जील है उसके मद्ध है सबसे बड़े है वह सबसे छोटी टापू का क्या नाम है तो क्या नाम है इसका क्रम से बाबा का भागडा और प्यारी यानि सबसे बड़ा जो टापू है जैसमन जील के मद्ध है वो तो बाबा का भागडा है और जो सबसे छोटा टापू है उसको प्यारी कहा जाता है सबसे बड़ा जो है बाबा का भागड़ा और सबसे छोटा छोटा जो है उसको क्या कहा जाता है प्यारी कहा जा गया है चीके, नेक क्यूशन देखी सो टापूं का छेत्र किसे कहा जाता है सो ठापु का च Chhetr किसे कहा जाता है तो कौन सा है ये बासवाडा को क्योंकि महीं बजास तागर परैविजन की कारणीश में अलग-अलग टापुनिर्मित हो गए है तो बासवाडा को सो ठापु का चhetr कहा जाता है नेग कोशन दीखे राजसमन जील कहां इस्थित है राजसमन जो जील है वो कहां इस्थित है तो राजसमन जील आपकी कांकरॉली में है और ये महाराना जैसिंग जीजे थे उन्होंने 1662 इस्वी में इसका निर्मान कराया था राजसमन जो जील है जो कांकरॉली में है वो महाराना जैसिंग राट 1662 टीस्वी में बनवाई गई थी नेक क्वेशन देखिए राज समन जील का दक्षणी भाग किस नाम से प्रिसिद है राज समन जील का जो दक्षणी भाग है वो किस नाम से प्रिसिद है तो नौ चौकी के नाम से उसको जाना जाता है दासमन जील का जो दक्षणी बाग है उसको नो चौकी कहा जाता है नेक कोशन देखी पिछोला जील किस जीले में इस्तित है? पिछोला जो जील है वो किस जीले में है? वो आपके उदैपुर जीले में है और राणा लाखा के समयकाल में इसको निर्मित कराया गया है उदैपूर में राणा लाखा के समयकाल में निर्मित कराया गया है पिछोला जील को नेक क्वेशन देखे आना सागर जील किस जिले में इस्तित है? आना सागर जो जील है किस जिले में इस्तित है? तो वो आपके आजमेर में हैं और यह किसने बनवाई पित्थीराज चौहान के जो दढदा शरी थे यहांगीर के किनारे सहजाँ में जहांगीर जारा कौन से बाग निर्मित करवाई गए आना सागर जो जील है उसके किनाड़े साहजा और जहांगीर ने बाग मनवाए थे तो वो कौन-कौन से थे तो वो आपके करमसह बारह दरी जो के आपके साहजा ने बनवाया था और दौलत जिसे जहांगीर ने बनवाया था जो बारह दरी जो बाग है वो आपके साहजाने बनवाया था और दौलत बाग जो है वो जहांगीर ने बनवाया था जिसको दौलत बाग को हम सुबास उध्यान के नाम से भी जानते हैं किस नाम से जानते हैं सुबास उध्यान के नाम से भी जाना जाता है इसको नेक कोशन देखिए, किस जील के किनारे विश्व प्रिसिद ब्रह्मा जी का मंदर इस्थित है? तो मुझे लगता है कि ये तो आप सभी को निश्चित रूप से आता होगा तो पुसकर जील है जो विस्व का एक मात्र ब्रह्मा जी का मंदर जहां पर पूजा जाता है तो वो कहां पर है पुसकर जील के निकट इस्थित है नेक क्यूशन देखिए कौलायत जील है ये काफी इंपोर्टन है कौलायत जील जील के किस जील में है ये वीकानेर में है और प्राचिन काल में जो कपिल मुनी का आश्रम था, वो यहीं परिस्थित था, ये कोश्चन भी आ चुका है, प्राचिन काल में जो कपिल मुनी जो थे, उनका आश्रम जो था, वो इसी जील के पास इस्थित था, विकानेर में ये जील है, कॉलाय जील, है नो, नेक कोश्च जो जिला है उसमें जनासागर जील इस्तित्रोदवपुर के पास में नहीं कुश्चन देखिए राज समन्द जील के निकट कितनी सिलालेक उतकेइन है राज समन्द के निकट जो जील के निकट है उसमें कुछ सिलालेक है जो उतकेइन है वो कितने है वो 25 सिलालेक है, मिवाड का इतियास जील के निर्मान का विवन इसका संस्कत बासा में लिखा गया है इन सिलालेकों में मिवाड का इतियास लिखा गया है, जील के निर्मान का विवन इसमें लिखा गया है और कौन सी बासा में लिखा गया है, संस्कत बासा में तो बचों यही question इस chapter में से निकल पाए, तो इसी के साथ आपका होता है यह chapter तो आप, बचों हमने कर लिया है 9th class का chapter number 13 और हम chapter number 14 पर हैं, जिसका नाम है भारत की जलवायू, तो चलिए start करते हैं बेना देरी की, question number 1 है, भारत की जलवायू किस प्रकार की है, भारत की जलवाय मांसून सब्द किस भासा से लिया हुआ है, मांसून सब्द जो है, वो किस भासा से है, तो मांसून सब्द जो है, अर्भी भासा से लिया हुआ है, और मांसून सब्द किस से है, अर्भी भासा से है, और मांसून सब्द है, जिसको हमने लिया है, जिसके मांसून बना है, और मौसम का अर्थ क्या होता है मौसमी हवाया देतो नेक क्वेशन देखे भारत की जलवायों मुकेता किन गटकों पर निर्भर करती है यानि किन किन से प्रभावित होती है किन की वज़े से वो अलग-अलग हो सकती है तो अक्चांस ये इस्थिति अक्चांस पर जो इस्थान है वो इस्तित है, समुद्र तल से उचाई, कितनी उचाई पर है, और समुद्र तल से जो दूरी है, उस पर भी निर्भर करती है, परवत की इस्तिति, दिसा, परवतों की इस्तिति, मान लीजे, अरावली परवत है, अरावली परवत, दक्षिनी प्रश्री मांसुन के कहीं समान अंतर पड़ता है तो राइचान में यह सूखा पड़ जाता है क्योंकि वह वर्षा नहीं करवा पाता है उसी जग तरे हिमाले की जब दिशा की बात करें तो वह सारे जो अरुपसागर का मानसों है या बंगाल की खाड़ी का मानसों है उनको रोक कर वह पूरे भारत में वर् ठीक है धारतल की बनावर्ट यह सभी कारक क्या है यह सभी घटक कैसे है जो भारत की जर्वायों को प्रभावित करते हैं धारतल से कितनी उचाई पर गर्म jet stream बहती हैं पर गरम, जैट स्ट्रीम बहती हैं, जैट स्ट्रीम एक प्रिकार के हुआए हैं, इसकी बारे में हम आगी चल के बात करेंगे, यह 12 किलोमिटर की उचाई पर बहती हैं, कितने उचाई पर हैं यह 12 किलोमिटर की उचाई पर, नेक कोशन देखिए, भारतिय जलवायू क्या दाता है, मानसून पूर, मानसून काल और मानसून वापसी काल करम में, यानि मानसून से पहले का समय, मानसून का समय और मानसून की वापस आने के समय, तो यह सब क्या है, तीन परिस्जितियों में भारती जलवायू परिस्जितियों को बाटा गया है, नेक क्यों पहले कौन सी मौसम आता है आपने देखा होगा, तो हम जानते हैं, ग्रीस में तो रहती है उस ताइम, तीवर गर्मी, तेज आंधियां और गाम हवाएं जैसे मौसम वहाँ पर देखने को मिलता है, ऐसा ही मौसम देखने को मिलता है न, तीवर गर्मी, तेज आंधियां और ग भारत में किस प्रगार का वायुदार निर्मित होता है, तो हम जानते हैं निम्न वायुदाब वहाँ बनता है, निम्न वायुदाब क्यों बनता है, क्योंकि पवने गर्म होती है, तो ऐसी इस्तिती में पवने उठ जाती है, तो वहाँ पर निम्न वायुदाब निर्मित होने लगता है पावने तीरो वे से समुद्र से स्थलकी और आती हैं ऐसे क्यों आएंगी क्योंकि आपका जो स्थल ये भाग कोगा वहाँ पे निम्न वायुदाब होगा तो ऐसी स्थिति में क्या होगा जो समुद्र है वहाँ इसके comparatively इसके तुलनात्मक ज्यादा वायुदाब होने की वज़े से जब पवने कहां से आती हैं उच्छ वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ आत बह दी हैं तो ऐसी इस्तिति में जब यहां निम्न वायुदाब निर्मेथ हो जाएगा तो यहां से समुद्र से इस्थल की और यानि उत्री भारत की तरफ पवने बैने लगेंगी जो मांसुन का कारण बनती हैं चले नेक क्वेशन देखें मांसुन काल यानि वर्सा काल में किस दिसा से आने वाली पवने भारत में वर्सा करती हैं मांसुन काल में किस दिसा से आने वाली पवने भारत में वर्सा कर जो आती हैं तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं अरब सागरी मानसुन और बंगाल की खाड़ी का मानसुन यानी दो साइट से पबने आती हैं अरब सागर से और बंगाल की खाड़ी से और अरब सागर से आने वाली जो पवने हाती है उसको अरब सागर यह मांसुन कहा जाता है और बंगाल की खाड़ी का मांसुन कहा जाता है नहीं कोश्चन देखिए, मांसुन वापसी काल किस रितू से संबन देता है, मांसुन वापसी काल है, वो किस रितू से संबन देता है, कौन सी रितू होती है, सीत रितू होती है, है ना, मांसुन वापसी काल में कौन सी रितू मन जाती है, सीत रितू, नहीं कोश्चन या वार्ट के पश्चमी तट्यािस uh द भर की तरफ बढ़ते हैं, आसमान की तरफ तो हम एक निश्टिट दूरी पर जाकर एक सैंटिग्रेट तैंपरिश्र कम होने लगता है इतनी दूरी करने पर ऐस्तन इतना टैंपरिश्र एक लिगरिद कम होता है तो कौन किती दूरी होती है वो एक सो पैंसेट मीटर होती है हर एक सो पैंसेट मीटर पर लगभग एक सेंटीग्रेट टैंपरेशर कम हो जाता है नेक क्वेशन देखें, भारत के पश्चिमी तट्ये शेत्र में वर्सा का वार्सी कौसत कितना है? इन क्वेशन को हम पहले भी देख चुके हैं, 200 cm लगभग ये होता है, भारत के पश्चिमी तट्ये शेत्र में वर्सा का वार्सी कौसत कितना है? नेक क्वेशन देखें, भा बारत के पूर्वी 38 चैत्रों में वर्षा का वार्जिक वसत कतना है तो वर्षिक वसंट में 100 से 200 सेंटीमीटर तह यहां होती है ne 메ंट क्वेश्चन देखिए अक्षान्स का ताप मांस से क्या सम्बंद है क्या अक्षान्स ततिती आगर शेंज हो ज़ती है question देखिए, अक्षांस का तापमान से क्या संबंद है, क्या अक्षांस, इस्थिती का अक्षांस अगर change हो जती है, माली जी एक इस अक्षांस पर है, तो क्या उसमें अक्षांस की वज़े से कोई temperature में कोई difference आएगा, हाँ आएगा, क्या अक्षांस जैसे जैसे बढ़ता जात है, और ऐसी इस्थिती में अक्षांस जैसे बढ़ेगा, वच्छे ही temperature कम होता चला जाएगा, next question देखिए, प्राइदी EPA पठाट शेतर में दक्षणी प्रिश्ची में मानसून से कम बर्सा होने का कारण है, तो उसका कारण देखिए, व्रष्टी चाया शेतर में होने के का प्रिश्टी चाया शेतर है गया, व्रष्टी चाया शेतर आप जानते हैं, जब एक पहाड है मान लिजे कहीं पर पवने आ रही है, तो पवने क्या है, जो परवश से ठकराएंगी और उस चेतर में वर्षा कर देंगी, लेकिन जिस साइट से पवने आ रही है, वहीं से ठक प्राएंगी, उसके पीछे वाले हिस्से में क्या होगा, उसके पीछे वाले हिस्से में वर्षा नहीं हो पाएगी, तो ऐसी इस्तिति में क्या होता है, ऐसी इस्तिति में जो पीछे वाला शेतर होता है परवत कि जा वर्षा कम होती है, उसको व्रष्टी चाया शेतर कहते ह यह हम छोटी क्लासेज में पढ़ा भी है हम इस चीज को तो प्रायदिप्य पठाद भी ऐसी हिस्तिती उसके उपर बनती है तो इस वज़े से वरष्टी चाहें चेत्र में होने के कारण यहाँ पर दक्षणी पश्रिमी मानसुन से कम वर्षा होती है नेक क्वेशन देखिए अरावली चेत्र दौरा दक्षणी पश्रिमी मानसुन से वर्षा ना होनी का कारण है अरावली परवत मौला के जो इस्तिती है वो दक्षणी पश्रिमी जो मानसुनी पवने हैं उनके समाना अंतर होती है और जब समानांतर होगी तो ऐसी स्थिति में क्या होगा वो पवनों को रोक नहीं पाएगी वो पवनों पर बाधा नहीं कर पाएगी तो ऐसी किस्थिति में क्या होगा पवनों के नहीं रुकेंगी जो उसके साथ जो बाधा लाते हैं उनके साथ जो आद्र वायू आती है उस उसको नहीं रुखने की वज़़े से वो वर्शा नहीं कर पाता हैं। तो इसी वज़े से हमारे राजसान का सुस्ख, इसऽ्धल होने का कारण क्या है? क्योंकि अरवली परवत्माला जो है, वो हमारे मांसूनी पवनों के समनंतर स्थिति में हैं। इस वज़े से यहां पर वर्षा नहीं हो पाती है, नहीं कुर्शन देखिए, हिमाले की इस्थिती से किन ठंडी हवाओं से भारत की रक्षा होती है, हिमाले की इस्थिती है, वो जिस प्रकार इस्थित है, उससे किन ठंडी हवाओं से भारत की रक्षा होती है, माले जे हिमाल के उनके विप्रीद दिशा में खड़े होने की वज़से आती है अगर मान लीजे हिमाले सावनांतर होता या नहीं होता तो ऐसी स्थिति में क्या होता है साइबेरी के जो ठंडी हवाय हो भारत में भी आती और यहां पर बर्फी बर्फ जम जाती तो वो उससे भी हमारी प्रभाव जरूर साथ लेके आती है तो इसी वज़े से वो उष्ण और आद्र होती हैं। Next question देखें, भारत में सरदकाली इन मानसुनी पवने किस प्रकार की होती हैं। सरदकाली मानसुनी पवने किस प्रकार की होंगी भारत में। देखें, सरदकाली इन पवने क्या होती हैं। मानसुनी पवने वापस से सीत छेत्रों से लोट रही होती है तो सीतर छेत्र कैसा होता है? सुस्क भी होता है और ठंडा भी होता है तो वहाँ से आने वाली पवने भी कैसी होंगी? सीत और सुस्क होंगी सीत छेत्रों से लोटने के कारण सीत और सुस्क पवने आती है सहित्य के अनुसार भारती सहित्य के अनुसार यहां पर एक्च्छल में जो हमारा मौसम विवाग होता है भारती मौसम विवाग वो कहता है कि यहां चार ही रितु हैं लेकिन जब सहित्य भारती सहित्य की बात करते हैं तो हम इच्छे रितुओं के बारे में जानकारी मिलती ह तो चलिए, पहले मौसम विवाग के अनुसार कितनी रितू हैं, तो वो हैं चार जो कि हैं सीत, ग्रिस्म, वर्सा और सरद रितू, सीत रितू, ग्रिस्म, रितू, वर्सा रितू और सरद रितू, ये चार रितू हैं जो भारतिये मौसम विवाग के अनुसार बताई जाती हैं नेक क्वेशन देखी, भारत में सीत रितु किस महां से संबंदित है, सीत रितु कब होती है, तो हम जानते हैं, दिसंबर से फरवरी तक का जो समय होता है, वो सीत रितु का होता है, नेक क्वेशन देखी, भारत में ग्रिश्म रितु किस महां से संबंदित है, ग्रिश्म रित है मद्धे जुन से मद्धे सितंबर तक जो वर्षा चित्रों टाइम होता है उसमें वर्षा का टाइमिंग होता है वो वर्षा रितु का समय होता है नेक क्वेशन भारत में सरद रितु किस महां से संबंदित है भारत में जो सरद रितु है वो किस महां से संबंदित है तो भारत में जो सरद रितु है वो मद्धे सितंबर से दिसंबर तक होती है मद्धे सितंबर से दिसंबर तक होती है नेक क्वेशन देखिए भारत की जलव कि बाईू है उसकी परिस्यत्य उनको जब आमने मौसम विभा के नुसर पड़ाता तो छार रितु ए थी लेखिन जब सहित्य के नुसर पड़ते हैं तो यहां पर छॉय रितु होती है और कौन-कौन ची होती है वसंत रितु जो चैतर वैसाक में होती है दूसरी है जो रितु जेश्ट और असार में होती है तीसरी है वर्सा रितू जो शामन और भाद्रुपत में होती है तीसरी चौती है सरद रितू जो आस्विन और कार्तिक में होती है सीत रितू कब है मार्शिस और पॉस में और आपकी वहेमंत रितू जो है वो माग और फालगुन में होती है तो देखिए आपके पास यह हिंदी के मास से उनके अनुसारिन रितूं का विवन्ट साहिते में मिलता है और उन्हीं के सहीत आपको यह बुक में भी दिया गया है तो आपको महा और आपको रितूं दोनों ही साथ याद करना जरूरी है तो आपको याद होना चाहिए पसंत रितू चैतर और वैसाक में ग्रीस मजेश्ट और अशाड में वर्षा प्रावन और भाद्रपद में सरद रितू आश्वीन और कार्तिक में क्या कारण है तो देखें दो कारण होते हैं इसके सूरय का धक्षनाएन होना और समुद्र से दूरी देखें हमारा भारत देश कहाँ पे है हमारा देश जो है अर्थ जब भारत का आप गलोब देखते हो तो आपको देखने को मिलेगा जो उत्री गुलार्द है उस हिसे में हमारा भारत है लेकिन जब सूर्य दक्षणायन याइन दक्षणी गुलार्द में चला जाता है तो उस इस्तिते में क्या होगा सूर्य की तिर्शी किरने पड़ेंगी तो सूर्य से जितनी गर्मी मिल सकती है उससे कम मिलेगी तो जैसे जैसे दूरी बढ़ती जाती है, टैंपरेचर कम होगा, तो इस वज़े से क्या होता है, उत्री भारत का टैंपरेचर दक्षणी भारत के बजाए कम होता है, यानि दक्षणी भारत का जब ज़्यादा होता है, जब उत्री भारत का कम होता है, नेक क्योशन देखी उत्री भारत का सीत रितो में औसत तापमान क्या रहता है तो सीत रितो में 21 डिग्री से भी कम हो जाता है यह temperature उत्री भारत का सीत रितो में औसत तापमाने वो 21 डिग्री से भी कम रहता है और यह क्या है मैंने बताया था दक्षन का अधिक रहेगा जब स स्रीतरितु में और सत्तापान उत्री भारत में 21 डिग्री है तो उससे भी लेकिन वहां पर डक्षिंड का इसके वज़ाए ज्यादा टेंपरिचर रहेगा है ना नेक कूशन देखें, सृत्री तुम्हें भारत के किस भाग में उच वायुदाम मिलता है। वहाँ पर उच वायुदाम का नर्मान होता है, यानि पूरे मध्य इश्या में इस परकार की इस्तितियां बंती हैं। नेक कोशन देखिए, सीतरी तुम्हें निम्न वायोदाब कि हिस्तान पर होता है, निम्न वायोदाब को का होगा हिंद महासागर भाग में और इतर्पस्चिमि हमदेशा , उच्छ वायोदाब वहहिंद महासागर में निम्न वायूदाब से कौन सा मंसुल बनता है मैंने बताया था कि जब एक जगे उच्छ दाब बने एक जगे निम्न वायूदाब बने तो क्या होगा क्या होगा जहां निम्न वायूदाब है वहाँ पर क्या होगा वहाँ गर्मी जदा होगी तब ही निमन वायुदाब निर्मेत होता है क्यों? क्योंकि जैसे गर्मी होगी हावा उंची चली जाएगी तो वहां का जगह खाली हो जाएगी तो आसपास की जगह हैं जहां उच वायुदाब होगा जहां इतनी गर्मी नहीं होगी वाँ वाईव ठंडी होगी तो उपर नहीं उठेगी गरम नहीं होने के वज़े से, तो ऐसी इस्तिति में क्या होगा, जहां निम्न वाईव दाब होगा, उच वाईव दाब से वहाँ से पवने चलना, चलो हो जाएंगे, तो पवने कहां चलती हैं, हमेचा याद रखी है, उ उत्री पूर्वी मानसून कहलाता है, नेक क्वेशन देखिए, सीतरी तुमें भारत के दक्षण में किस चेत्र में वर्सा होती हैं, तो देखिए, जब आपका ये मानसून सत्र होता है, तब आपका तमिल लाणों के जो पूर्वे तटी चेत्र हैं, उत्री पूर्वी मानस मानसुन दोरा यहां पर बरसा होती है तो उत्री पूर्वी मानसुन दोरा तमिलानों के पूर्वी ससागरि चख्रवाद से बारदान क्या तो हम जानते हैं रवी की फसल के लिए जो ये मानसुन बनता है कि पश्चीमी जोब से जो वर्षा होती है ये रवी की फसल के लिए वर्दान कहलाती है next question देखिए पश्चीमी चोब को स्थानी भासा में क्या कहा जाता है पश्चीमी चोब से हो सकता है कि आप थोड़े से परिशान हो गए हो याद नहीं आ रहा हो तो पश्चिमी जोप को इस्थानी बसा में क्या कहा जाता है मावट और मावट से निशित रुख से आपको याद आ गया होगा तो ठंड में जो वर्सात होती है उसको क्या बोलते है उस वर्सा को हम पश्चिमी जोप की वर्सा कहते है है ना तो इस्थानी बसा में क्या कहा जाता है इसको मावट कहा जाता है नेक क्वेशन देखिए मावट किन राजों को मुक्तर प्रभावित करती है मावट जो होती है कि इंडाजों में मुकित प्रवावित करती है और कहां होती है तो यह होती है जम्मु कस्मीर, पंजाब, भारियाना, राजस्थान, उत्राखंड और उत्रप्रदेश में जम्मु कस्मीर, पंजाब, भरियाना, राजिस्थान, उत्राखंड और उत्रप्रदेश में मावट जो होती है वो प्रशिम विश्वप से जो वर्सा होती है यहाँ पर जम्मु कस्मीर, पंजाब, भरियाना, राजिस्थान, उत्राखंड और उत्राखंड और उत्रप्रदे ये तीन कारग हैं जो ग्यूस्itel में अत्यदिक गर्मी का कारण बंते हैं, उत्रार्ब सूरे, यानि सिधी केरणे आ रही होती हैं उस्को समुद्र से दूरी और प्रती है निया ग्यूस्टन देखें, ग्रिश्म रितों में उत्री भारत का तापपान कितना हो जाता है ग्रिश्म रितों में उत्री भारत का तापपान कितना हो जाता है तो ग्रिश्म रितों में उत्री भारत का 50 डिग्री सेंटी ग्रेट तक चला जाता है तो दक्षिनी भारत में तुलनात में खंडा होता है, पुस्टमी देखेए यह अधिक्तम की बात की जा रही है, पचास देगरी, कवन डगरी यहां तक टेंपेरिचर उत्री भारत में चला जाता है, लेकिन दक्षिनी भारत में जब सीतरी दुकी बात थी, तो वहाँ पर उत्री भारत धंडा था और दक्षिनी भारत गरम था लेकिन जब ग्रीसमरितू की बात की जाए तो यहाँ पर उत्री भारत ज्यादा गरम होता है बजाई की दक्षिनी भारत के तो दक्षिनी भारत इस वर्सा में उत्री भारत के तुलनात ठंडा होता है नेक क्वेशन देखिए ग्रीस में रितु में भारत की उत्री भाग में कैसा वायुदाब निर्मित होता है तो देखिए जहां गर्मी है वहाँ पर पवनी उपर उठेंगे और जब पवनी उपर उठोंगी तो कैसा बनेगा निम्नवायुदाब निर्मित होगा तो निम्नवायुदाब कहा कहा बनता है राइस्थान और पंजाब में अती निम्नवायुदाब भी बनता है तेकि उत्री भारत में पूरे में ही निम्नवायुदाब बनता है लेकिन रायस्थान और पंजाब की बात करें तो यहां अती निम्नवायुदाब कर नर्मान होता है यानि यहां बहुत ज़्यादा घर्मी होती है जिसे पवने उपर उड़ जाती है और यहां पर क्या होता है निम्नवाईदाप निर्मित हो जाता है नेक क्योशन देखिए उत्री भारत मुखेतर राइस्थान में चलने वाली पवने लू जिनको हम इस्थानिय पवने के तौर पे भी जानते हैं हम पुरानी क्लास में पढ़ चुक हैं इनके बारे में उत्री भारत में चलने वाली पवने लू किस रितू में चलती हैं तो इस बात का क्योशन मुझे पता है कि आप सभी को पता होगा और सभी जानते हैं इसका अंसर है ग्रिस्म रितू ग्रिस्म रितू में लू जो हैं वो चलती हैं नेक क्योशन देखिए ग्रिस्पन रितों में पश्चिम बंगाल में आंदी तुफाने के मौसम को किस नाम से जाना जाता है ग्रिस्पन रितों में जो पश्चिम बंगाल के अंदर आंदी तुफान का जो मौसम होता है उसको किस नाम से जानते हैं क्या कहा जाता है उसको तो उस काल को का जाता है काल वैसा की, यह जो टाइम होता है जब गृष्म रितों में पसिम बंगाल के अंदर आंधी तुफानों का जो समोसम होता है, उसको काल वैसा की के नम से जाना जाता है, नैक कुश्चन देखिए, दक्षिन भारत में मालाबार तटके निकट, गृष का आता, और जब यही मालाबार तटके निकट होती है जक्षिन भारत में और वो भी कब गृष्म रितों के अंदर, तो उस वो वर्षा क्या कहलाएगी, आमर वर्षा कहलाती हो, वो क्या कहलाएगी, आमर वर्षा, नैक कुश्चन देखिए, ग्रिस्म वर्षा में कहवा उ चैरी ब्लोसम कहा जाता है, किन राजेयों में गृस्मरितों में तुफानों के साथ ओला विष्टे भी हो जाती है, ऐसा हो जाता है ग्रिस्म रितु में कहां पर पंजाब, हरियाना, उत्राकंड और असमादी जैसे जो राज्य हैं यहां पर इस प्रिकार की गट्टाएं देखने को मिलती हैं यहां पितुफानों के साथ वो लवस्टे भी हो जाती है ग्रिस्म रितु के अंदर किस रितु को भारतिय क्रिसी के लिए जीवनदाई रितु कहा जाता है तो इस चीज का अब प्राय आप इस बास से लगा सकते हैं मानसून, मानसून जलवायू, मानसून आना, हम चारों घुमा फिराकर किसके बारे में बात करते हैं मानसून के बारे में और मानसून काल क्या ह जीवन दाई रितु क्या कहलाएगी वर्षा रितु होगी यह ना तो भारती क्रिशे के लिए जीवन दाई रितु क्या है वर्षा रितु का अगमन होता है तो देखिए गर्मी के बाद अमेशा वर्षा रितु का अगमन होता है क्यों क्योंकि गर्मी होने से उत्री भारत में निमनवायुदाब निर्मत होता है और हिंद महासागर में उच्वायुदाब निर्मत होता है तो ऐसी स्तिति में पवने कहां से चलेंगी उच्वायुदाब से निमनवायुदाब की तरफ चलेंगी तो ऐसे इस्तिति में क्या होगा? हिंदमास अगर की पवने आद्र होती है तो अपने साथ वर्षा का जल लेके आती है और वर्षा करने में सक्चम होती है तो ये क्या होगा? ग्रिस में रितू होगी वर्षा से वर्षा रितू से पहले कौन से रितू होगी? ग्रिस्म रितू होगी नेक क्वेशन देखें वर्षा रितू काल में किस छेत्र में निम्न वायुदाप केंद्रित होता है वर्षा रितू काल में कहां भी होगा यह होगा राइस्थान के थार मरुस्ताल तिबबत के पठार और पंजाब में यहां पते कि जब हमने बात करी थी थोड़ी दिर पहले तो हमने देखा था इस सबसे ज़्यादा निम्निवायुदाप गिस्म रितू में का बनता है राइस्थान में और पंजाब में बन रहा था है ना तो ऐसी स्थिति में जब वर्षा रितू काल होती है तो उस स्थिति मे कहां निर्मित हो रहा होता है राइस्थान के थार में और स्थाल तिबबत के पठार और पंजाब में यह निम्निवायुदाप के इस्थिति होती है नेक क्रेशन देखिए दक्षणी पैस्षिम मानसून के कारक क्या है दक्षणी पैस्षिम जो मानसून होता है उसके कारण क्या है तो उसके कारण है उत्री भारत में निम्नवायुदाब और हिंदमासागर में उच्वायुदाब होना इस विए बारे में हमने अभी बात करी ही है क्योंकि उत्री भारत में निम्नवायुदाब होता है और हिंदमासागर में उच्वायुदाब होता है पवने हमेशा क चलती है उच वायुदाब से निम्न वायुदाब की तरफ और ऐसी इस्तिति में क्या होगा मांसुन का निमान होगा है ना जब हिंदमा सगर से पवने आएंगी तो अपने साथ आद्रता लेके आएंगी है ना और ऐसी इस्तिति में वो वच्छा का कारण बनती हैं किस वज़े से बढ़ता है वो तो वो है भारत के दक्षणी प्रायदी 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 प् सोनिस की जो आपको पता है दो सखाएं हो जाती है एक अरब सागरी है और एक बंगाल की खाड़ी वाला एना तो अरब सागरी मानसुन जो आएगा वो सबसे पहले कहां टकराएगा निशित सी बात है कि हमारा जो भारत का जो निशला हिस्सा है यानि देश्णी भाग है उसमे टकराएगा और जब कहां से आ रहा है अरब सागर से आ रहा है तो अरब सागर की तरफ ही होगा एनि पश्चिम देश्णी पश्चिम की इस्तिती में आएगा तो जब वहां टकराएगा तो वहां क्या है वहां आपका है पश्चिमी घाट पश्चिमी घाट से यह टकराता ह और प्रश्चिमी घाट से टक्रानी की वज़े से वहाँ पर जो पहाडियां है वहाँ से टक्रा कर ये वहीं की वहीं वर्सा कर देता है तो धाई सो से तीन सो सेंट्री मीटर वर्सा यहाँ होती है इन दक्षिनी प्रश्चिम मांसून की अरब सागरी मांसून दोरा देखे ए यह कहा जाए कि अरब सागर यह मानसून और जब बंगाल की खाड़ी का जो मानसून दो सखाओं में बनता है तो इसमें से कौन सा ज्यादा ताकत वर होता है यानि कौन सा ज्यादा वर्षा करता है जमकी तुलना की जाए तो सब ज्यादा वर्षा अरब सागर यह मानसून द् बैठता है तो 500-300 cm वर्षा तो यहीं हो जाती है तिर इसके और भी दो उपसाखाएं बनती है उनके बारे में हम भी बात करेंगे और जो पश्री मिघाट के आगे तो यह वर्षा करी नहीं पाता है क्योंकि वर्ष्टी चाया चेत्र के बारे में हम पढ़ चुके हैं पहली है पर वर्षा कम होती है और इसी तरह पश्री मिघाट में सब ज्यादा वर्षा होती है तो 500-300 cm वर्षा वहां पर देखने को मिलती है नहीं क्योंकि अरब सागरी मानसून की कौन सी उपसाखा नर्मदा तापती घाटियों से होकर बंगाल की खाड़ी से मिल जाती है और उसके रास्ते से बंगाल की खाड़ी के मानसून से मिल जाता है तो यह कौन सी उपसाखा कहलाती है नागपूर उपसाखा कहलाती है यहनि अरब सागर की नागपूर उपसाखा है जो नर्वदा तापती घाटियों से होते हुए बंगाल की खाड़ी के मानसून से मिल ज देखिए राइस्थान में आने वाली अरब सागरी मानसुनी उपसाका किस कारण वर्षा करने में अधिक सक्षम नहीं होती है देखिए तीसरी जो इसकी उपसाका है वो राइस्थान से होती वे आती है तो राइस्थान में आपको पता है राइस्थान सुस्क है क्यों है क्यो क्यों कि बीच में जो पहाड़ी शेत्र परता है अरावली परवतमाला वो भी इसके समनंतर है अरब सागर यह मांसुन के तो ऐसे स्थिति में पवनों के लिए बाधा नहीं बनती है तो हिमाले की तरफ निकल जाती है और वहां जाकर बरसती है लेकिन राइस्तान जो उसके उ मांसुन अवरोध के कारण कितनी उपसाखाओं में विभाजित हो जाता है बंगाल की खाड़ी का मांसुन की पूरोतर भारतिय उपसाखा किन राजयों को प्रभावित करती है हमने देखा था बंगाल की खाड़ी जो है उसका मानसुन में दो उपसाखाएं हो गई थी जिसमें एक तो पूरोतर भारती उपसाखा है यानि पूरोतर भारत की तरफ निकल जाती है और दूसा त्राइचेतर के मादम से दूसरी उपसाखा बनाता है तो जो पूरोतर भारती उपसाका है, वो किनराजों को प्रभावित करती है, तो इसमें दो मुक्य हैं, वह हैं अरुनाचल प्रिदेश और असम, यहाँ पर यह चली जाती है, और यहाँ पर जो गारों पार्णिया है, वहाँ से यह तकराती है, और यह वहाँ बहुत ज़्यादा वर्षा करती है, ने है कारण तो वह है बंगाल की खाड़ी का मानसुन की भारतिय पुरूतर सुसा का जो गारो पाड़ियों से टक्रा कर भारी वर्सा करती है कौन सी पार्ण के मैंने अभी बताया था गारो पाड़ियां जो आती है पुरूतर मानसुन जो उपसा का है भारतिय पुरूतर उपसा क जो बंगाल की खाड़ी के मानसून की, वो क्या करती है? वो अरुणाचल प्रदेश और असम चेत्र में बहुत वर्सा करती है, क्योंकि गारोपाड़ियों से वहीं टकरा कर वो भारी वर्सा का कारण बन जाती है, है ना? और इसी चेत्र में मौसिन राम जो इस्थान है, वो वर्सा बहुत ज़्यादा होने के लिए विस्व प्रिशिद है, क्योंकि यहां विस्व की सबसे ज़्यादा वर्सा मानी जाती है, ना क्योशन देखिए, बंगाल की खाड़ी के मानसून की हिमाले तराई से बढ़ने वाली उपसाखा, दूसरी साखा जो है बंगाल की वो क उत्राखंड यहां पर इन सभी को प्रभावित करते हुए यह चलती है, पश्चिमी पंजाब और राजिस्थान में कम वर्सा यहां पर होती है, तो देखिए, बिहार, उतरपदेश, थारखंड और उत्राखंड यहां पर तो सामने वर्सा होती है, लेकिन जो बंगाल की ख जिसा की ओर किसकता है, तो आपको पता है, सरेद रितु की स्तिते में क्या होगा, वायुदाब इससे पहले क्या होता है, वर्सा रितु होती है, वर्सा रितु में क्या होता है, उत्तरी भारत में निम्न वायुदाब बना होता है, और हिंदमास अगर में उच्छ वायुद आप किस दिशा में आता है है? बहरत में सरनल देशा के ओर किशकना प्रारमब हो जाता है. नेक क्यूशन देखिए, भारत में असमान वरसा होने की कान वर्सा वितरन को कितने भागों में विववाजित किया गया है? देखे भारत में कहीं व्रिष्टी शाया चेत्र है, तो कहीं अरावली परवज जैसे समानतर शीनिया पढ़ जाती है मानसून के, तो कहीं हिमाले आ जाता है, तो कहीं गारो पाहडिया आ जाती है, तो कहीं प्रायदीपिय पठार भाग आ जाता है, जो व्रिष्टी शेत्र मे करते हैं तो ये मुख्यते चार प्रकार के होते हैं और चार भाग जो जिसमें एक में अधिक वर्षा हो रही है कहीं साधन वर्षा हो रही है कहीं न्यून वर्षन हो रही है और कहीं जितनी रिक्वाइड है उतनी भी वर्षा नहीं हो बाते यानि पर्याप्त वर्षा होती है तो चार भागों में इसको विवाजित के आगा है, वर्षा वित्रण शेत्र के आदार पर, अधिक वर्षा वाले शेत्र, साधन वर्षा वाले शेत्र, न्यून वर्षा वाले शेत्र, और प्रयाप्त वर्षा वाले शेत्र, नेक क्वेशन देखें, किस प्रकार के वर्षा व वित्रण सेत्र होगा, जहां उस्ट कटी बंदिये सदावारवन मिलते हैं, देकि सदावारवन कहां मिलते हैं, जहां प्रेगुलर पानी की कूटी होती रहे, तो ऐसे मतलब रेगुलर वर्सा कहां जादा होगी, तो वहां होगी, जहां अधिक वर्सा होगी, और अधिक वर्स यहां पर आपके पज़ड का मौसम भी आएगा, यहां पर आपके हरा भरा इस्तिती भी आएगी, जब वर्सा मानसु निकाल आएगा तो बिल्कुल हरा भरा हो जाएगा, और जब ग्रिस्म रितु आएगी तब तक हो पूरी तरह जड़ चुका होगा, तो इस प्रकार, अलग वर्सा यानि 200 संटिमीटर से भी अतिक वित्रण वाले शेत्र में आने वाले मुखे शेत्र कौन से हैं भारत के, तो कौन से हैं यह, यह हैं असम, मेधाले, अरुणाचल प्रदेश, तरप्रा, नागा लैंड, विजोरम, यह सब क्या हैं, यह आपकी जो साथ महनें वो हैं, हिमाले की दक्षणवर्ती, तलहेटी, प्रश्चिम बंगाल, बिहार, यह पूरूतर जो भारत है, जार खंड, उतर प्रदेश, उतरा खंड, प्रश्चिम तटिय मैदान, और प्रश्चिमी घाट का प्रश्चिमी डाल वाले भाग, यहां पर बहुत ज़्यादा वर्सा हो होती है, वो मुख्य चात्र कौन से हैं, तो कौन से हैं, प्रश्चिमी घाट के जो पूरूतर डाल हैं, उनमें 100-200 cm तक वर्सा होती है, इसी तरह है, दक्षण प्रश्चिम बंगाल है, चातीस गड़ है, जार खंड है, जार खंड है, ओर इसा, दक्षणी पूर्वी अतर हमाला के जो तराई छेत्र है, पूर्वी तमिलनाडवादी छेत्र जो हैं, वहाँ पर क्या है, साधान वर्सा होती है, जो कि 100-200 cm के मध्या रहती है, नेक क्वेश्चिन देखे, न्यून वर्सा यानि 50-100 cm के बीच में जहां वर्सा होती है, ऐसे छेत्र कौन से हैं, यून दक्षणी प्राई दिप का अंत्रिक भाग, पूर्वी राजिस्थान, पंजाब, हरियाना, दक्षणी उतरपदेश, उत्रीवै, दक्षणी अंतरपदेश और मध्या पूर्वी महराष्ट, ये सभी कैसे छेत्र हैं, ये न्यून वर्सा वाले छेत्र हैं, नेक कच्छ है गुजरात में, पश्चिमी राजिस्थान का जोश्चा है, पश्चिमी राजिस्थान में, पश्चिमी पंजाब जो है, और लदा की सभी ऐसे सित्र हैं, जहां पर्याप्त वर्सा होती है, पचांस सेंटिमीटर से भी कम वर्सात होती है, परमपरागत आधार पर राइस्थान की जलवाईयों को कितनी रितू में बाटा गया है तो देखिए आपने जब भारत की बारे में पढ़ा था तो आपको पता है जब मौसम विभाग की अनुसार की बात करी थी यहाँ पर कैसी वर्षा है यहाँ पर मौसम हैं ग्रीश्व वर्षा और सीट रितू नेक कोशन देखिए भारत मौसम विभाग अनुसार राइस्थान की जलवाईयों को कितनी रितू में बाटा गया है भारत का जो मौसम विवाग है उसके अनुसार राइस्थानविक की जल्वाई हो कितनी रितुएं होती है उसमें तो ये हैं आपके पास सीत रितु दिसंबर से फरवरी तक दूसरा आपका ग्रिस्म रितु मार्स से मद्धे जून तक तीसरा आपका वर्षा रितु मद्धे जून से मद्धे सितंबर तक और चौथा आपका सरद रितु मद्धे सितंबर से दिसंबर तक यानि भारत के मौसम विवाग अनुसार सरद रितु और पढ़ती है जबकि सामाने तोर पर माना जाता है वो सीत ग्रिस्म और वर्षा रितु मानी जाती है ठीक है चले नैक क्वेशन देखे राजिस्थान किस जलवाईू कटिबंद के अंतरगत रखा जाता है तो इसका अंचर है सितोष्ण जलवाईू कटिबंद यानि हमारे राजिस्थान की जलवाईू कैसी है विसम जलवाईू है तो सितोष्ण जलवाईू कटिबंद के अंतरगत हमारी राजिस्थान की जलवाईू आती है नैक क्वेशन देखे सीत्रितों में सामनेता राइस्थान में निम्नित आपमान वाले छेत्र कौन से हैं सीत्रितों में जब राइस्थान के स्थिती जब देखते हैं तो जब निम्नितम जो तापमान होता है वो किन छेत्रों में होता है तो वो हैं आपके सीकर्ड, चूरू, डेगाना, फलोदी और माउंट आबुवादी माउंट आबुवाधी छेत्रों में सीत रुप्य में सामनते सबसे ज़्यादा कम टेमप्रेशर रहता है नेक कोशन देखिए, उत्तर राजिस्थान में सीतरितू के समय क्या तापमान रहता है? उत्तर राजिस्थान में आपको पता है समुद्र से दूरी के अनुसार और बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं जिनके उपर तापमान भर होता है तो उत्तर राइस्थान का temperature और दक्षिन राइस्थान के temperature में अंतर होता है तो उत्तर राइस्थान का temperature C3-2 में क्या होता है तो वो होता है 12 degree centigrade से भी कम होता है जबकि दक्षिन राइस्थान में ये 16 degree centigrade से अधिक होता है इस चीज को आपको याद रखना है और समझना है नेक क्योशन देखें राइस्थान में सीत्रे तू काल में सरद काले इन मांसुन को प्रभावित करने वाले उच्छु आयुदाव वाले छेत्र कहा निर्मित होते हैं देखिए ये कुछ questions एक्च्वल में ये हर लाइन के ऊपर मैंने questions को बनाया है लेकिन कुछ questions यहाँ पर केवल paper के लिए नहीं होते हैं ये होते हैं आपके facts को समझने के लिए आपके concept को clear करने के लिए अगर आप इन चीज को proper तरीके से समझ होगे तो आप अगर आपको घुम मांसुन को प्रभावित करने वाले उच्वायुदाव वाले छेत्र कहां निर्मित होते हैं तो कहां होंगे वह आप जानते हैं बेकाल जील और पेसावर के निकट ये एरिया है जहां पर सबसे ज़्यादा उच्वायुदाव छेत्र निर्मित होता है राइस्थान के अंद होते हैं किनकी वज़े से मावट आ जाती है तो वो है आपकी भूम अद्य सागरी चक्रवातों के साथ मिल कर ये मावट करने में सहयक होता है ये उच्वाइदा आप है ना ने क्यूशन देखी राइस्तान में मार्च से बढ़ता हुआ तापन किस महा तक बढ़कर अधिक तब हो जाता है राइस्तान में मार्च से आपको पता है मार्च से ग्रिस्म लिद्व पढ़ना चालू हो जाती है और किस समय जाकर अधिक तापन किस महा तक हो जाता है तो हम जानते हैं जून महा तक रायोच्तान की भूमी तपने ज़ती है और सबसे ज़्यादा टैपिटर्छे, जून महा में देखने को मिलता है नेक कोशन देखिए। जून महा में रायोच्थान का वस तापमान कितना होता है। वो कितना होता है तो देखिए जूर महा में 30 degree centigrade इसका उसत ताप्पान होता है आधिकतम 45 degree से भी अधिक हो जाता है यहां का उसत ताप्पान रहता है जूर महा के अंतर और अधिकतम 45 degree से भी अधिक कुछ शेत्रों में इसका temperature चला जाता है नेक क्वेशन देखिए राइस्थान में ग्रीस्म रितू में निर्मित निम्न वायुदाब के कारण चलने वाली धूल भरी गर्म वे सुस्क हवाईं क्या कहलाती है यह आप सभी जानते हैं यह इस्थानिये पवन है जिसको लू कहा जाता है जिसके बारे में बहुत अच्छ की ओओ उुक्रिफामें देखिए तट लू क्वेशन देखिए वर्सा रितू में संमने तहा राज्थान का ताप्मान कितना रहता है तो कितना रहता है? 18 से 30 डिग्री सेंटी ग्रेट रहता है. 18 से 30 डिग्री सेंटी ग्रेट टैंपरेचर इस वर्साकाल में रहता है रायस्थान के अंतर. बारत में आने वाले दक्षणी प्रेचिमी मानसून की किस साखा से तुलनात्मक रायस्थान में कम वर्सा होती है? कि उसमें इन दोनों जो साखाएं बदल जाती है, उन साखाओं में से किस में ज़्यादा वर्सा करता है? तो देखे हमने इसके बारे में पढ़ा था, अरब सागर ये मानसून जो आता है, वो सबसे पहले पश्चिमी घाट में टकराता है और वहीं पर अपनी सारी सक्ती ल उसके आगे वो जब आता है तो बहुत हलका पड़ जाता है, उसी तरीके से बंगाल की खाड़ी से जो आता है, तो बंगाल की खाड़ी से आता हुआ जो मानसून है, वो वर्सा करता हुआ आता है और राइस्थान तक आते आते कापी हद तक अपनी आधरता खो चुका होता तो वो भी बहुत ज़्यादा वर्षा नहीं कर पाता है, लेकिन फिर भी दोनों जो साखाएं हैं, उनमें ज़्यादा प्रभावी साखा होती है राइसान में, तो वो कौन सी कम वर्षा करती है, अरब सागरिय मानसून वर्षा कम कर पाती है, क्योंकि बंगाल की खाड़ी से उठावा मानसून सुस्क तो होता है, लेकिन फिर भी अरब सागरिय मानसून से ज़्यादा वर्षा करता है, तो आप से पूछा गया था, राइसान में कम वर्षा किस साखा से होती है, तो अरब सागरिय मानसून की जो साखा है, उससे होती है, नैक क्योशन देखी, राइस राइस्थान में मांसून किस समय तक प्रवेस करता है? तो हमें पता है, हम राइस्थान की निवासी हैं, सामने तहा जून के अंतिम सब्ताह तक यहाँ पर राइस्थान में मांसून आ जाता है? नेक कोश्चन देखें, भारत में आने वाले दक्षणी परशन मांसून से राइस्थान की कुल वर्सा का कितना प्रतिसत वर्सा राइस्थान में होती है? भारत में आने वाले दक्षणी परशन में जो मांसून होता है, यानि बंगाल की खाड़ी का मांसून और अर्ब सागर मांसुन जो है उसमें राइस्थान की कुल वर्षा जो होती है राइस्थान में जो टोटल वर्षा होती है उसका कितना पृतिसत भाग इस दक्षिनी परश्री में मांसुन के द्वारा होता है तो हम क्या है 95% जो वर्षा होती है पिचार में पृतिसत जो वर्षा होती है वो क बंगाल की खाड़ी के मांसून के राजिस्थान तक आने तक सुस्क होने के कारण राजिस्थान का कौन सा भाग वर्सा से बंचित रह जाता है। बंगाल की खाड़ी से आने वाले मांसून पवनों से राजिस्थान में कहा वर्सा सरवादिक होती है। तो वो है आपका दक्षणी पूर्वी राजिस्थान यहाँ पर वार्सिक वर्सा उस्ता सौ सेंटिमीटर से भी अधिक होती है। और दक्षणी भाग है यहाँ पर दक्षणी पूरी भाग है होती है। पश्ची में राजिस्थान में औस वर्सिक वर्सा कितनी है। तो जब हमने वर्सा वित्रण पढ़ा था भारत का वर्सा वित्रण तो हमने देखा था कि जो राजिस्थान का कुछ हिस्सा है। वो सबसे कम या परियाब्द वर्सा की छेतर में आता है क्योंकि पश्ची में राजिस्थान में तो वर्सा ना के बराबर होती है। होती है कोह सारी जगत हो दक्षिनी पूरी भाग में पिचेतर से सो सेंटीमीटर रवाश से सुत्रे पूरी राइस्थान 50-70 cm होती है नेक कोशन देखी राइस्थान के किस बाग में सबसे कम वर्सा वर्सा की अनिश्चित्ता होती है राइस्थान का कौन सा भागे जिसमें सबसे कम वर्सा वर्सा की अनिश्चित्ता होती है तो आप जानते हैं कि पश्चिमी राइस्थानी ऐसा भागे मुश्चिता और उत्तर पश्चिमी राइस्थान में भी ऐसी स्थितिया देखने को मिलती है तो उत्तर पश्चिमी वे पश्चिमी जो राइस्थान है इसमें वर्सा की न केवल कमी होती है बलकि वर्सा की आनिश्चिता भी होती है नेक कुशन देखिए सरद रितु में प्रारंभ में तापमान बढ़ने का कारण है सरद रितु में प्रारंभ में तापमान बढ़ने का कारण है देखे वर्षा रितु के बाद आती है सरद रितु तो जब हम राइस्थान की बाद करते हैं तो राइस्थान में ऐसा क्यों होता है ऐसा इसलिए होता है कि जैसे ही वर्षा आएगी तो वर्षा आने के बाद जो धूलकण है जो कि कहीं ना कहीं बहुत سारी चीज़ों के लिए अलग-अलग प्राकरती गट्टाओं के लिए बेवार होते हैं, तो क्या होता है, जब वर्षा होगी तो वो धूल के खन बैट जाते हैं, जिससे आस्पन साफ होता है, और ऐसी स्थिति में जो टेंप्रेचर है, जो सूरे की केड़ने हैं, उस सीधी पढ़ने लगती है जुकावट नहीं होती, ऐसी स्थिति में वहाँ का तापमान एक बर बढ़ जाता है, क्यों होता है, तो इसको हम क्या कहेंगे, आकास स्वच होना ही, इसका सबसे मुख्य कारण बनता है, सरदरितु में प्रारम में जो तापमान बढ़ता है, उसका कारण क्या है, आकास तक पहुँच जाता है, नेक क्यों देखी, सरदरितु के प्रारम में बढ़े हुए तापमान का कम होने का करान क्या है, सरदरितु में आपने देखा कि टमपेशर बढ़ गया, क्यों बढ़ गया, क्योंकि आधुसमान साफ था, तो अब ये जो कम हो रहा है, उसके बाद सर सूर्य होता है वो दक्षिनार्ध हो जाता है यानि दक्षिन गोलार्ध की तरफ बढ़ना चालू हो जाता है या फिर उस साइड तो गिरने तेसी दिनी पड़ेंगी पर ऐसे स्तिति में अपने आप ही वहां का टेमपरेचर डाउन होना चालू हो जाता है तो उत्तिर में इस वक्त 30 degree centigrade तक ताम temperature देखने को मिलता है नेक कोशन देखें राइस्थान में इसपस्ट वायुदार निर्मित ना होने के कारण किस रितु में पाउने सांत रहती हैं वे वर्षा नहीं होती देखें यह काफी conceptual है यह concept को लिए हुए है राइस्थान में एक ऐसा वक्त आ हो रहा है उधर भी उच्छे दाब हो रहा है कहीं निम्न है तो इधर भी निम्न हो रहा है तो इस वाज़े से ऐस्पस्ट वायुदार निर्मित होने के कारण महां पर वर्षा पाउने नहीं चलती है और पाउने नहीं चलेंगे तो वर्षा भी नहीं होगी तो ऐसी स्थित में क्या हैं पवनी भी सांद रहती है और वर्सा भी नहीं होती है यह इसपर्ष्ट वायूदा निर्मित नहीं होना, ठीक है? नेक कोश्चन देखिए, भारत की कुल वर्षा का कितना प्रतिसत दक्षिनी प्रश्चिमी मानसून से प्राप्थ होता है? पूरे भारत की जब हम बात करते हैं, तो दक्षिनी प्रश्चिमी मानसून है, यानि बंगाल की खाड़ी का मानसून और अरव सागरी मानसून से जो टूटल वर्षा होती है, वो कितनी प्रतिसत है? वो 90 प्रतिसत वर्षा केवल दक्षिनी प्रतिस्चिमी मानसून से होती है यानी जो भूमत भूमत साग्रे चख्रात्भात्वों से उतपर या मावट कालेज जो मान्सून है तो ये सब कैसे होता है, कितना प्रतिस להיות होता है तो हमने देखा था हमारे भारत में मुखेता दो ही प्रिकार के मान्सून आते हैं जिसमें से हमने पिछले दक्षणी फिश्री मांसून की बात करी थे तो 90% और बाकिवस सेस बचा वो होता है इसी से और वो होता है 10% है नएक क्वेशन देखिए सूरे के मकर रेखा पर लंबवत चमकने पर निम्नवायुदाब कहा होता है ये देखिए ये concept अगर आपने समझा है questions आपने अगर सही किये हैं तो जवाब को आना चाहिए कि सूरे के मकर रेखा पर लंबवत चमकने पर निम्नवायुदाब कहा होता है पहले बात आपको ये होती है मैं कर रिखा कहा होती है दक्षिन गुलार्द में होगी दक्षिन गुलार्द में होगी तो उस वक्त हमारे यहां पर क्या होगा ठंड पड़ रही होगी तो ऐसी स्थिति में निम्नवायुदाब कहां होगा कहां पर होगा हिंद महासागर सेत्र में होगा ऐसी स्थिति में निम्न वायुदाब कहां होता है सूरे के करक्रेखा पर लंबत चमकने पर भारत में निम्न वायुदाब कहां होता है तो जब करक्रेखा है कहां पर है उत्तरी गुलार्द में है और हमारे भारत के लगभग मद्य से भी निकल रही है तो ऐसी स्थिति में यह क्या होगा ज तो भारत का जो उत्री भाग है, वहाँ पर निम्नवायुदाब निर्मित हो रहा होता है। तो बच्चों, इसी के साथ आपका ये चैप्टर होता है समा प्लास 9 का चैप्टर नुबर 15 प्राकर्तिक वनस्वति एवं मृदायें। तो इसके अंदर ये आपका 9 क्लास का लास्ट जोग्रफिक का चैप्टर है, तो चलिए बिनादेरी के स्टार्ट करते हैं। 33% वन होना अनिवार है, नई जो राष्टि वन नेती है उसके अनुसार, नाएक कुश्चन देखिए, भारत में वनस्पति आधारित वर्गी करण अनुसार कितने प्रकार के वन पाये जाते हैं। वनों को कितने भागों में बाटा गया है, वो आपसे पूचा जा रहा है। बताइए, तो ये हैं सदा बाहर वन, पजड़ी वन या मानसुनी वन भी इनको का जाता है, सुस्क वन, मरुस्थलिय वन, जवारिय और परवतिय वन, इस तरीके से आपके कितने हैं ये, टोटल 6 प्रकार के वनों में इसको वनस्पति आधारित वर्गी करण जो है, उसके आधार पर 6 प्रकार के वन कहे जाते हैं, सदा बाहर वन, पजड़ी अमानसुनी वन, सुस्क वन, मरुस्थलिय वन, जवारिय वन, और परवतिय वन, ठीके, नेक क्वेशन देखे, सदा बाहर वनों को किस प्रकार के वर्षा छेत्रों में पाए जाते हैं, सदा बाहर जो व वो ऐसे इस्तिति में क्या होगा वहाँ पर सदा बाहरवन पनप जाते हैं यहां पर जहां ओसत वर्षा 200 cm से भी ज़्यादा हो और वार्षिक जो ओसत तापमान है वो 24 cm के लगबग हो तो वहाँ पर क्या होता है सदा बाहरवनों का विकास होता है नेक कोशन देखी भारत में किस छेतर में सदा बाहरवन पाए जाते हैं तो किस छेतर में पाए जाएंगे पश्यमी घाट के जो पश्यमी डालें वहाँ पर भी इतनी ही वारिस होती है अंडबानी को बार दियु समूब यहाँ पर भी यह पाए जाते हैं उत्रपूर्वी भारत में बंगाल, असम, मेगाले और तराई प्रदेश में ये सदा बाहरवन देखने को मिलते हैं पशिमी घाट में अंडमाननी को बार दीप समों उत्रपूर्वी भारत में बंगाल, असम, मेगाले और तराई प्रदेश जाहें वहाँ पर सदा बाहर बनों में सामने तक कौन से व्रक्ष पाए जाते हैं? हम जानते हैं सदाबाहरवनों में रबर, महोगनी, एबोनी, लोहकाष्प, जंगलियाम, तार, बांच ये सभी कैसे हैं जिस सदाबाहरवनों में मिलने वाले रक्ष हैं जिनकी उंचाई सामनेत 30 से 45 मीटर तक ये उंचे होते हैं कहां तक 30-45 मीटर तक ये उचे होते हैं नैक कोश्चन देखिए सदा बाहर वनों को आर्थिक दर्ष्टी से उपयोगी ना होने का कारण है सदा बाहर वनों को आर्थिक दर्ष्टी से उपयोगी ना होने का कारण है यह है कि वहाँ पर सूरज की रौस्टनी तक नहीं पहुशबाती तो वहाँ पर कटाई हो पाना या फिर वहाँ से लखनिया निकाल पाना बहुत मुस्किल कारे होता है तो यही उसका कारण भी है तो आत्यदिक गना होने के कारण व्रक्ष काड़ने में आर्शोविदा होना यह उसके आर्थिक दश्टे से अनुप्योगी होने का कारण है नेक क्वेशन देखी पज़डी वन किस प्रकार के वर्षा छेत्रों में पाए जाते हैं पज़डी वन है वो किस प्रकार के वर्षा छेत्रों में पाए जाते हैं देखो पज़डी वन क्या है मांसूनी वन पज़डी वन क्या है? मानसून के आदार पर जो वन होते हैं, वोन के पज़डी वन कहा जाता है. तो 21 चेत्र में पाए जाएंगे जहां 100 से 200 cm की वर्सा और सत्वार्सिक वर्सा होती है, वहां पर पज़डी या मानसूनी वन देखने को मिलते हैं. ने कुशन, मानसूनी वन यानि पज़डी वन भारत में किन छेत्रों में पाए जाते हैं? तो मानसूनी वन जो आपके हैं, उतर पूर्वी प्रदेश के निचले भाग, विंध्या चलवे सत्पूरा परवत, छोटा नाग पूर्वे असम की पहाडियां, पूर्वी घाट के दक्षणी भाग, एवं पश्चिमी घाट का पूर्वी छेत्रे में ये मानसूनी वन भारत में देखने को मिलते हैं, ने कुश्यन, पज़डी वन हैं, उसमें पाए जाने वाले मुख्य व्रक्ष कौन कौन से हैं? तो हम जानते हैं, साल, सागवा, नीम, चंदन, देखें, ये हमारे देश में सामाने पाए जाने वाले व्रक्ष हैं, क्यों? तो कि आपको पता है, भारत देश की जलवाईू कैसी है, भारत देश की जलवाईू सामाने तरह मानसूनी जलवाईू है, तो ऐसे इस्तेतियों में पजढ़ी वनों के पनपनी की काफी ज़्या कम होगी? जहां औसत वार्षिक वर्षा 50-100 cm हो? है ना? वहाँ पर क्या हो? वहाँ सुस्क वन पनपते हैं. क्या पनपते हैं? जहां से 50-100 cm वार्षिक वर्षा का औसत हो? किस प्रकार के वनों में व्रक्षों की जड़ें लंबी और मोटी होती हैं तो उनको लंबा कब होना पड़ेगा और ऐसा कब होगा जब भूमी सुस्क होगी तो वास्टिक तब ऐसे प्रक्ष कहां मिलेंगे, सुस्क वनों में ये मिलते हैं ठीक है? सुस्क वन किन छेत्रों में पाए जाते हैं, जा सुस्क सा होगी और वो कहा हैं, हमारे दक्षिनी पश्चिमी पंजाब का हिस्सा जो है, हरियाना, पूर्वी राजिस्तान, वै दक्षिनी पश्चिमी उतरपदेश, ये सब कैसे हैं, ये सुस्क वन के छेत्र हैं, ये कैसे हैं सुस्कवनों के छेतर हैं नेक पॉशन सुस्कवनों में कौन से रक्ष मुक्यता है पाए जाते हैं सुस्कवनों में कौन से रक्ष मुक्यता है पाए जाते हैं तो कौन से हैं कीकर, बबूल, नीम, आम, महुआ, करील, खेजडी ये सभी कैसे हैं आपके सुस्क वनों के रख्चा है, यह सामने तक एतने 6 से 9 मीटर उंचे पाए जाते हैं, सामने पर देखा जाता है तो है ना, एक क्वेशन, मरुस्तलिय वन सामने तक किस प्रकार की वर्सा छेत्रों में पाए जाते हैं, मरुस्तलिय वन जो हैं, सामने तक किस प्रकार की व वहां सुस्क वन तो देखिये बहुत सारे बच्चे सुस्क वन और मरस्तल वन वनों में डिफ्रेंस नहीं कर पाते हैं आइंटाइम पर बूल जाते हैं तो यहां आप इस बात का दियाद रखेगा मरुस्तली वन कहा है अपने जो थार ये मरुस्तल भागे वहाँ पर जबकि राइसान के और भागों में मुक्यत है सुस्क वन और मांसुनी वन है तो यहाँ पर मरुस्तली वन पशी में राइसान में आपको देखने को मिला कम पत्तियां वाले व्रक्ष काटेदार और छोटे और जाडियां किस प्रकार के वनों की विसेशता हैं? या फिर हैट मीं छोटा होना या फिर जाडियां जादा होना तो या सब किस प्रकार के विसेशता हैं? मरुस्थलिय वनों की विसिस्ता हैं ये सभी, नैक कोशन, मरुस्थलिय वनों में सामने तह कौन कौन सी वनस्पतियां पाई जाती हैं, मरुस्थलिय वनों में सामने तह कौन कौन सी वनस्पतियां पाई जाती हैं, तो आपके नागफनी, रामबास, खेजडी, खैर, खजूर ये सबी कैसी हैं ये आपकी मरुस्तलिय वनों की आपकी वनस्पती हैं नागपनी, रामबास, केजडी, कैर, कजूर ये सबी कैसी हैं मरुस्तलिय वनों की वनस्पती हैं मैं कोशन मरुस्तलिय वन भारत में किन छेत्रों में पाए जाते हैं मरुस्टे लिवन भारत में किन शेत्रों में पाए जाते हैं? तो नियाप की निशीत प्रापी तोर पे जानते हैं. दर्षणी परष्टिमी जो पंजाब है, परष्टिमी राजिस्तान, गुजराथ, मत्य ब्रदेस जगहों पर ये मरुष्यलेवन देखने को मिलते हैं मुकरीत है जो दर्षणी परष्यमी पंजाब है और परष्यमी राजिस्थान और गुज़रात यहाँ पर जाधा तर देखने को मिलता है मत्य परदेस में बहुत कम भाग है तो देखे जो आप दलदली वनों की बारें बात करते हैं, ज्वारी वनों की बारें बात करते हैं, तो यह बात तो निश्यत है, यहाँ पर पानी की अधिक्ता होगी, क्योंकि दलदल अभी बनेगा है ना, तो ऐसी इस्थिति में कहां पर निपेंगे यह, महानदी, गोदाव पाए जाने वाले मुख्य ब्रक्ष कौन कौन से हैं? कौन कौन से हैं ये मुख्य तैवक्ष जो सबसे मुख्य व्रक्ष है देखो जब आप सुन्दरवन डेल्टा की बात करते हो यानि गंगा ब्रह्म पुत्र की डेल्टा की बात करते हो तो उसको सुन्दरवन डेल्टा कहते हैं तो सुन्दरवन डेल्टा क्यों कहते हैं हम पहल है, नारियल है, हैरोटीरिया है, राइजोफोरा है, और सोनर एशिया है, यह सभी कैसे हैं, यह जौरिय वनों की पिसेस्ता हैं, यह जौरिय वनों में या फ़र दलदली वनों में देखने को मिलते हैं, नेक कोशन, परवतिय वन भारत में किन छेत्रों में विक्सित हैं, तो सामनेता व्रक्ष 15-18 मीटर उंचे, मोटे तने, व्रक्षों के नीचे सघन जाडियां, पतियां घनी, सदा पहार, टहनियों पर लताएं, आदि किस प्रकार के वनों की विश्यस्ता हैं? देखे, जब हमने मोटी जड़ के बारे में बात की थी, तो हम समझ गये थे, यह सुस्क वनों का या मरस्तली वनों का मेटर हो सकता है, लेकिन जब हम मोटे तने की बात कर रहे हैं, जब व्रक्षों के नीचे सगन जाडियों की बात कर रहे हैं, व्रक्ष की हाइट 15-18 मीटर उच्छे बता रहे हैं, पत्या घनी हैं, सादा बाहर भी हैं, टहनियों पर लता हैं, बहुत ज़्यादा मिलने की देखने को ब्रहे हैं, तो यह सभी जो विसेस्ता हैं, किस प्रकार की वनों की विसेस्ता हैं होंगी, तो हम जानते हैं यह परवतियों की विसेस्ता हैं, यह इस अभी कैसी है यह परवतिय वनों की विशेशता है आपने देखा भी होगा परवत पर जो पहाड उपते हैं उसके सामने तो पर जो उसका बेस होता है किसी भी वरक्ष के नीचे का जो विशेशता होता है वहाँ जाड़ियां उप जाती है तो यह एक environment है जिसमें एक particular type की बनस्पती ही उपती है तो इस वज़े से जैसे जैसे इस्थान होगा वैसे ही बनस्पतियां वहाँ पर प्रणपती हैं तो परवतिय वनों की यह विशेशता है नेक क्वेशन परवतिय वनों में अधिक उंचे स्थानों में कौन से व्रक्ष पाये जाते हैं परवतिय वनो तो पर्वतिवनों में अधिक उच्छे इस्तान पर कौन से व्रक्ष देखने को मिलते हैं? तो अधिक उच्छाइड पर काउन से मिलेंगे? यूजेनिया, मिचलिया, रोडेंड डॉस, आधी टाइब के व्रक्ष यहां पर देखने को मिलते हैं next question परवती वनों में 1000 से 1500 मीटर उचाई वाली कौन सी वनस्पतियां पाई जाती है परवती वनों में 1500 से 1500 मीटर उचाई पर कौन सी वनस्पति पाई जाती है तो चौड़ी पत्ति वाले और चेस्ट नट यह वाला की मुख्य वनस्पति है चौड़ी पत्ती वाले ओक और चेश्टनत परवती वनों में 1500 से लेकर 3000 मीटर उचाई कौन सी वनस्पती पाई जाती है तो अब जानते हैं संकुधारी व्रक जैसे देवदार हुआ, स्पूरूस वार्ची रादी ये सभी क्या है, ये सभी 1500 से 3000 मीटर उचाई पर परवती वनों में इस्सा होते हैं नेक क्वेशन, परवती वनों में 3000 मीटर से भी उचे स्थान पर कौन सी वनस्पतियां पाई जाती है तिके बहुत ज़्यादा उंचे पर हम पढ़ चुके हैं लेकिन जब 3000 मीटर से उंचे की बात करें तो कौन से वनस्पतिया हैं आपकी अलपाइन वनस्पति जैसे सिल्वर, फर, बर्च, जुनी पर ये सब क्या हैं ये आपकी ऐसी वनस्पतिया हैं तो 3000 मीटर उंचे इस्था पाई जाती हैं तो कुछ कोश्टन ऐसे होते हैं जो की कंसेप्ट के हिसाब से आपको जाना जरूरी होता है ये मैं आपसे पहले भी बोल चुना हूं तो हर कुश्टन को ठंग से देखेगा चाहे वो आपको एक्जाम के लाइक लगे या ना लगे लेकिन आपको हर एक आपको पूंच लिया जाए तो आप उसमें आट्के नहीं चलिये भारत में परणियों के कितनी परकार की प्रसातियां पाई जाती है तो परहारत मिली लगवों 75,000 तो ह्सेजातियां पाई जाती वक्षिय आप जानते हैं480 सारी सरब, सारी सरब कौन से होते हैं, जैसे सांप हो गई, छिप वकली हो गई, जो सामने तौर पे रेंगने वाले जो जीव होते हैं एक सो सतार में उबहचर, उबहचर कौन से हैं, जो जमीन पर और जल में दोनों में ही वास कर सकते हैं, जो जमीन और जल दोनों में वास कर सकते हैं, जैसे आपका मगरमच हो गया, यह कैसा है, उबहचर जीव है, तो एक सो सतार में पर जाती हैं, उबहचर जीवों की हैं, जिना रीडवाली हडड़ी वाले प्राणि भी इसके अथ्रिक्त होते हैं, तो ये क्या हैं? ये सब भारत प्राणियों कि जो परजातिया है, वो अलग-लगम कितने प्रिकारती पाई जाती हैं, वो आपके डेटा दिया गया है, तो लगबन यहां 55,000 परजाती मुखेता है total पाई जाती है, next question, भारत में पाई जाने वाले प्राणि ओ क्या प्र जआती है? भारत में जो total प्राणि ओ की प्रजाती हैं, दीड प्राणी सब्दसे मतलब क्या है? प्राणी सब्दसे वो जो चलता हुँआ जीव हो, जैसे कि कोई भी हम आप या फिर कोई भी जीव है ना जिसमें वनस्पती सामिल नहीं होती हम अपने जब 1112 में पर जाते हैं और हम बायो साइन्स लेते हैं तो हम देखने एक होता है प्राणी सास्त्र एक होता है वनस्पती साथ तो वनस्पती साथ में हम पेड़ पौदों के बारे में बात करते हैं, तो यह प्राणी सास्तर के वाला हिस्सा है, प्राणीयों की प्रजातियां पूचे गई, यहां पर वनस्पतियां सामिल नहीं होती हैं, इस बात को समझने के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, भारत में पाए जाने वाले प्राणीयों के प्रजातिया संपूर्ण विस्व का कितना प्रतिसत है? तो वो पूरे विस्व का कितना प्रतिसत है तो वो मात्राप का प्रतिसत हैं, उरे विस्का लगबग 13% हैं, नेक कोशन हाथी जो इतके संधारी जीव है भारत में किन स्थानों पर पाए जाते हैं, तो इस काएं पाए जाते हैं, असम, करनाटक और केरल की उस्थन तथा आदरवनों में ये देखने को मिलते हैं, असम, करनाटक और केरल की उश्ण ने तता आदर वनों में ये देखने को मिलते हैं, nack question. एक सिंग वाले गैंडे भारत में किन स्थानों पर पाई जाते हैं? एक सिंग वाले जो गैंड़ा होता है भारत में किन स्थानों पर पाई जाता है? तो देखिए वो आपका पर्षिम बंगार असम के जो दलदली छेतर है इनमें वो देखने को मिलता है पर्षिमी बंगार और असम के दलदली छेतर Next question जंगली गधे में उट के निस्थानों पर पाय जाते हैं जंगली गधे में उट के निस्थानों पर पाय जाते हैं तो जंगली घदे कच्छ के रण में पाया जाते हैं और उंट जो है आपको पता है थार मरुस्तल का जहाज मतलब रेगिस्तान का जहाज का जाता है तो मरुस्तल में ही पाया जाएगा सामने दोर पर तो यह थार मरुस्तल ही जो छेत्र है महारा पर उत पायजाते हैं और जंग्ली गज़े कच्छ के रन में देखने को मिलते हैं नैक विश्व का एक मात्र देश जहां सेर व बाग दोनों पाये जाते हैं में को लगता है कि इसका अंसर आप सबको निस्षित रूप से पता है यो कि हम जानते हैं हमारा भारत देशी ऐसा है जहां सेर और बाग दोनों मिलने को मिलते हैं भारत है ना? Next question भारतिये सेर किस छेतर में पाए जाते हैं? भारतिये जो सेर हैं वो किस छेतर में पाए जाते हैं? तो वो आपको पता है गुजरात के गिर के जंगलों में सेर पाए जाते हैं गुजरात के गिर जंगलों में भारतिये सेर देखने को मिलते हैं Next question बाग भारत में किन छेतरों में पाए जाते हैं? तो आपका मध्यपदेश जारकंड के वनों पशीमी बंगाल के सुंदर वन्वे हिमाली छेत्रों में सामने तोर पर देखने को मिलते हैं लद्दा के हिमाली छेत्रों पाए जाने वाले प्राणी कौन से हैं? कौन से हैं? याख जो एक प्रिकार के बैल जयसा दिखाई देता है और काफी बड़ा होता है इसका जो वेट होता है लगवगर एक टन के लगवग होता है तो यह क्या है? एक नीली प्रिकार की भेड है उसकी परड़ जाती है जंगली भेड, कियांग, ये काफी important है, तिब्वती जो जंगली गयदा है, उसको कियांग कहा जाता है, तो कियांग और कुछ इस्तानों पर लाल पंडा भी देखने को यहाँ पर मिलते हैं, नेक कोशिन, विस्व का एक मातर देश जहां घडियाल पाए जाते हैं, तो देखी ये गडियाल क्या है, मगरमच जैसे लगवक होते हैं ये, लेकिन ये पूरे विस्व में केवल हमारे यहाँ पर भारत में ही देखने को मिलते हैं, विस्व का एक मातर देश जहां घडियाल पाए जाते हैं, वो भारत है, ठीक है, हम बात करते हैं राजिस्थान के वनों के पारे में, तो 37 कोशन है आपका, राजिस्थान में कितने छित्रफल में वनस्पती मिलती है, तो ये है आपका लगवक 34,610 वर किलोमेटर छित्र है, जहां पर वनस्पती मिलती है, और राजिस्थान के जो कुल छित्रफल है, उसका मातर ये 10.12 प्रतिसत ही है, कितना प्रत 210 वर किलोमेटर चेत्र में मिलती है राजिस्थान में सघन वन आवरन चेत्र कितना है राजिस्थान में जो सघन वन आवरन चेत्र है वो कितना है तो हम जब पृतिसत की बात कराएं तो यह बहुत कम है 3.83 पृतिसत ही यह है 3.83 परसेंट ही यह आपका है जो आवरंड छेत्र है, राजिस्थान में सघन वन आवरंड छेत्र कितना है? 3.83 पॉइंट, तो राजिस्थान में पृति व्यक्ति वन छेत्र फल कितना है? राजिस्थान में पृति व्यक्ति वन छेत्र फल कितना है? तो कितना है ये ये आपका 0.03 हेक्टर है कितना है 0.03 हेक्टर है जो प्रतिवक्ति वनचेतर पर है नेक कोश्चन देखिए भारत में प्रतिवक्ति वनचेतर पर कितना है तो वो मात 0.03 हेक्टर है राइस्थान में कितना था? 0.03 हेक्टर मात्र है न? तो वो इससे भी कम है नेक क्वेशन देखी राइस्थान की प्राकरतिक वनस्पति कितनी प्रकार की पाई जाती है? राइस्थान में जो प्राकरतिक वनस्पति है, वो कितनी प्रकार की पाई जाती है? तो देखिए वो आपके है वन, घास और मरस्तली वनस्पति, वन पाए जाते हैं यहाँ पर घास भी पाए जाती है और मरस्तली वनस्पतियां भी पाए जाती हैं तो यहाँ पर कितनी प्रकार की प्राकरतिक वनस्पति होगी तीन प्रकार की नेक क्वेशन, राइस्थान में वनों को कितने भागों में वर्गीकरत किया गया है? राइस्थान में जो वन हैं उनको कितने भागों में वर्गीकरत किया गया है? यह आपके हैं उस्ट्न कटी बन दिया कटीले वन, उस्ट्न कटी बन दिया सुस्क पज़डवन और उपोश नैक क्वेशन देखिए। रायस्थान के सुस्क वणों में पाए जाने वाले मुख्य ब्रक्ष कौन से हैं ? वो मरुस्थल का कलप्रक्ष कहा जाता है नेक क्वेशन मरुस्थल ये छेत्रों में पाए जाने वाले मुख्य जाडियां कौन सी हैं? मरुस्थल ये छेत्रों में पाए जाने वाले मुख्य जाडियां कौन सी हैं? तो वो हैं आपकी फॉग, आकडा, कैर, लाना, अरना और जडवेर, ये सब कैसी हैं, ये मरुस्तलिय जाडियां हैं, फॉग, आकडा, कैर, लाना, अरना और जडवेर, नहीं क्वेशन, मरुस्तलिय छेत्रों में पाये जाने वाली प्रिशिद घास कौन सी है मरुस्तलिय छेत्र में जो पाये जाने वाली प्रिशिद घास है वो कौन सी है यहाँ पर देखें सेवन और धामन नाम की दो खास पाये जाती है सेवन जो धारू पसों के लिए होते हैं तो देखिए ये 50-100 cm वाले वर्सा चित्रों में पाए जाते हैं ये कहाँ पाए जाते हैं जहाँ 50-100 cm की मद्धी वर्सा होती हैं वहाँ पर पाए जाते हैं राजस्थान के किन छेत्रों में उष्ण कटी बंदिया सुस्क पज़डवन पाए जाते हैं किन छेत्रों में पाए जाते हैं ये वन उष्ण कटी बंदिया सुस्क पज़डवन तो जब बात करें तो ये मद्ध है दक्षणी वर्स दक्षणी पूर्वी छेत्रों में राईस्थान का जो मद्ध है राईस्थान है दक्षणी राईस्थान है और दक्षणी पूर्वी राईस्थान है इन छेत्रों में इसामने तर उष्ण कटी बंदिया सुस्क पत जड़वन पाये जाते हैं सुस्क सागवान वन हैं सालर वन बास वाले वन धौकड़ा का वन पलास के वन खैर के वन बबून के वन और मिश्चत परण पाती वन यह क्या है यह वास्त एक्तम है जिस प्रिकार के वक्स जिस जगह जगे जादा मिलते हैं उसी के आधर पर इनको वर्गिकरत कर दिया गया ह है जहहां सुषक सागवान वन रहा है अपने कभी ध्यान दिया होगा बास वडा कि़ए को वह पर बॉस जड़ा मिलते हैं क्यों कहा जाता है बास वड़ा कुछ कि वहाँ पर बहुत ज्यदा मिलता है इसी तान है धौकड़ा के बन या हमारी रायंस्तानमें जाक़ा धुक का जाता है न फालास जाता है इसे हृभ झाला के बन खेर या वन बन घ्ता होते हैं और बन के व… और 12 जो छेत्र हैं, यहाँ पर सामाने तोर पर सुस्क सागवान वन देखने को बिलते हैं, यहाँ जो सागवान है, यहाँ पर यह काफी मात्रा में देखने को मिलता है, लेकिन कहाँ पर, यहाँ दो सो चालिश से साड़े चार सो मीटर, दो सो चालिश से चार सो पचास मीटर उंचाई वाले जो छेत्र होते हैं, वहाँ पर सामाने तोर पर ये सुस्क सागवान वन पाए जाते हैं, ने कुश्चन, सुस्क सागवान वनों में कौन से व्रक्ष पाए जाते हैं, तो यह हम जानते हैं, सागवान में, सागवान वनों में, सागवान तो मुखेर पाए सेमल, रीठा, बहेडा और इमली के ब्रक्ष यहाँ पर पाए जाते हैं ठीक है इस चीज़ को आप याद रखेंगे नहीं क्यूशन देखें साग्वान ब्रक्ष से द्वारा अधिक सर्दी पाला सायन ना करने के का राइस्थान में किन चेत्रों में विस्तार है साग्वान ज साग्वान ब्रक्ष पाए जाते हैं राइस्थान में सालर वन किन जिलों में पाए जाते हैं तो यह देखें उदैपूर, राजसमन, चित्तौरगड, सिरोही, पाली, अजमीर, जैपूर, अलवर, और सीकर यह कैसे चेत्र हैं यहाँ पर इस हमन तो पर सालर वन पर सालर वन पाए जाते हैं लेकिन सालर वन की विश्रिस्ता यह है कि उस साड़े 400 मीटर से अधिक उचाई पर सामने तो पर देखने को मिलते हैं राइस्थान में सालर वनों में कौन से व्रक्ष पाए जाते हैं हम सालर वन की नाम से समझते हैं कि सालर तो पाए जाएंगे इसमें उसके अलावा धौक, कठीरा और धावर भी इसमें पाए जाते हैं सालर धौक काठेरा और हवर नाम की वैख्स जो हैं कि Cesभीस में मुच्छताओर पाते हैं Now question सालर का पेड् सालर का पेड्स मुख्छताः किस उपयोग में लिया जाता है प्र उसे बनाते ऑने अपने पेड्स का है हैं आपने पेटियां देखी होंगी फ़लों की बड़ी तो यह सब क्या है पैकिंग जो लकडी के लिवे बनते हैं लकडी से बनाते है नfareom लिवे लिवे सब किसे बनते हैं वो साललरक्ष से मनाजाते हैं और यह गॉंध के बहुत अच्छा शुरौत माना जाता है ठीक है बास्वाड़ा, चित्तोरगर, उदैपूर, बारा, कोटा और सिरोही के पिर्चुर वर्षा वाले जो छेत्र हैं, जहां वर्षा ज्यादा होती हैं, ऐसी जगह पर बास्के वन पाए जाते हैं। बास्वाड़ा का नाम किस वनस्पती के अधिक्ता के कारण नाम रखा गया है। राइस्थान में उष्ण कटी बंदिया सुस्क पद जड़वनों का कौन सा उपर परकार सरवादिक पाए जाते हैं। उष्ण कटी बंदिया सुस्क पद जड़वनों को वर्गी करत और किया था जो उपरकार है। तो देखिए धौकडा के वन जो है राजी प्रुमकवन संब्रदा में भी जामिल हैं। ये का सबसे जड़ जड़वनों के धौकडा के वन पाए जाते हैं। यह विशेशता क्या है, 240 से 760 मीटर की उचाई पर यह अधिक्ता में देखने को मिलते हैं दोक्रा के बनों में पाए जाने वाले मुक्य व्रक्ष कौन चे हैं? तो दोक्रा के बनों में दोक्रा मिलेगा आपको, जिसको हम दोक भी कहते हैं उसके अलावा आरुंज, खेर, खेर्णी, सालर, गॉंदल जैसे व्रक्ष भी देखने को मिलते हैं यह तलहटी शेत्र होता है, वहाँ पर दोक्रा के साथ पलास भी देखने को मिल जाता है और कभी कबार जहट बेरो और रुसा भी देखने को मिलता है दोक की लकड़ी का किस प्रकार उपयोग किया जाता है दोक की जो लकड़ी होती है, उसको किस प्रकार उपयोग किया जाता है तो देखें, दोक की लकड़ी काफी मजबूत होती है, इसलिए इसको जला कर कोईला बनाया जाता है दौक की लखड़े कोईला बनाने के उपयोग में लिया जाता है क्योंकि ये कापी मजबूत होती है नया कुश्चन देखी पलास के वन किस प्रकार के छेतर में पाय जाते हैं पलास के जो वन हैं वो किस प्रकार के छेतर फल में पाय जाएंगे तो यह आपके धरातल जग कठोर होता है पत्रीला होता है या कंक्रीट होता है अप एक चक्रत कम मिट्टी वाले जो छेत्रों होते हैं वहाँ पर पलास के व्रेक्ष चिपाये जाते हैं पहाडियों के मद्ध जो जल पठारी धरातल है उसमें भी समने तरों होता है देखने को मिलते हैं पलास के वनों का फैलाव राजस्थान के किन जिलों में हैं तो अलवर, अजमीर, सुरोही, उदैपुर, पाली, राजसमन और चित्तोर गड़ में ये देखने को मिलते हैं एक कुश्चन देखिए राजस्थान में खैर के वन किन जिलों में स्थित हैं राजस्थान के जो खैर के वन हैं वो किन जिलों में स्थित हैं तो राजस्थान के जो खैर के वन हैं वो जहलावाड कोटा बारा चित्तोर गड़र सवाई माद उपर में हैं तो राजस्थान क कोटा12, 248 गावर, सवाई मादवपर यहां पर ऐे carek1 मिलते हैं। Next question देखें राजथान में carek1 में कौन से रक्ष मुकयता पाए जाते हैं। राजथान में जो carek1 है उसमें कौन से रक्ष मुक्यता पाए जाते हैं। तो बेर, धोकड़ा, अरुंज के जो रक्षें ये सब यहाँ पर पाए जाते हैं बेर, धोकड़ा, अरुंज के रक्ष इसमें पाए जाते हैं खैर के अत्रिक्ट है ना नेक कुश्चन देखिए बबूल के वन राईस्थान में किन जिलो में पाए जाते हैं तो बबूल के वन जो है आपके गंगा नगर, बिकाने, नागोर, जालोर, अलवर, भरत पुरादी सभी जगह पर ये पाए जाते हैं और ये क्या है विरल वन छेतर होते हैं विरल वन छेतर का मतलब यहां बहुत दूर दूर पर पर देखने को मिलते हैं और कम नमी वाले भाग जो होते हैं उसमें इनके अलावा भी और व्रक्ष पाए जाते हैं लेकिन यहां पर सामने से बहुत ज़्यादा कम नमी देखने को मिलती है इसलिए यहां पर केवल बबूल ही उक पाते हैं इसी स्थिती में नेक कोशन देखी बबूल के वन में वन के साथ अन्य कौन से व्रक्ष मिलते हैं बबूल के वन में अन्य कौन से व्रक्ष देखने को मिलते हैं बबूल के साथ में क्या है नमी बहुत कम होती है तो बबूल अकेला देखने को मिलता है सामाने दौर पर लेकिन जब थोड़ी सी भी नमी बढ़ जाती है तो नीम, हिंगोठा, अरुंज, कैर और जड़बे, रादी भी इसमें देखने को मिलते हैं लेकिन कब जब नमी थोड़ी सी जाती है, ठीक है? तो ब depends के बनों में अग्र आपसे पूचा जाए कि कौनसे व्रक्स मिलते है तो आपको इन सब के नाम आप ले सकते हैं. लेकन जब इस सब arts यह पूचा जाए जहां नमी विशेस तोर पे कम हो वहाँ पर काँची व्रक्ष पाय जाते हैं तो वहाँ पर केवल बबूल के व्रक्ष पाय जाते हैं वहाँ पर ये व्रक्ष नहीं पाय जाते जब कम नमी से थोड़ा सा इंक्रीज होती है थोड़ा सा बढ़ जाती है तब बबूल के साथ नीम, हिंग उटा, आरुंज, कैर और जड़बे रादी भी देखने को मिलते हैं नएक कोशन देखिए मिश्रित परणपाती वन राजसान में कहां पाये जाते हैं? तो मिश्रिट परणपाती बनने आपके सुरोही, उदैपूर, राजसमन, चित्तौडगर, कोटा और बारा में देखने को मिलते हैं राइस्थान के दक्षिनी पहड़ी चेत्र में इस सरवाधिक देखने को मिलते हैं मिश्रिट परणपाती का मतलब क्या हो गया? यहां पर सभी प्रकार के पेड़ पहुती, मिश्रिट यहां पर्टिकलर कोई निश्चित एक पेड़ या उसकी अधिकता नहीं होती है इस प्रकार के वनों में नेक कुश्चन देखिए राइस्थान के मिश्रिट परणपाती वनों में पाए जाने व्रक्ष कौन से है? तो मैंने जैसा कि बताया कि यहां पर किसी भी व्रक्ष विसी इसका इस्थान नहीं है यानि कहने का अरतिया है कि वो ही व्रक्ष यहां सरवाधिक मिलेगा ऐसा कुछ नहीं है यहाँ सभी प्रकार के वर्क्ष अलग-अलग देखने को मिलते हैं तो यहाँ परावला, सीसं, सालर, तेंदू, अमलतास, रोहन, करंज, गूलर, जामुन, अर्जुन जैसे बहुत और भी प्रकार के वर्क्ष यहाँ पर देखने को मिलते हैं ठीक है, next question, राजिस्थान में उपोष्ण परवतियवन कहां पाए जाते हैं, राजिस्थान में जो उपोष्ण परवतियवन हैं, वो कहां पाए जाते हैं, तो राजिस्थान में केवल आबू परवतियवन जो छेतर हैं, वहाँ पर ये उपोष्ण परवतियवन पाए जाते इसके अलावा राइस्थान में नहीं देखने को मिलते हैं, यह काफी सगन होते हैं, सदा बाहर और अर्ज सदा बाहर व्रति की होते हैं, मतलब यह हमिसा हरे रहते हैं, है ना, तो राइस्थान में उपोष्ट परवतिय वनों में कौन से व्रक्ष पाये जाते हैं, तो कौन से ब्रक्षपाय जाते हैं आम, बास, नीम, सागवानादी जहें यह सभी टाइप के ब्रक्षण यहाँ पर देखने को मिलते हैं और यह काफी सगन होते हैं लेकिन राइस्थान का जो टोटल वन चेत्र है उसका आधा प्रतिशत यानि 0.5% भी उससे भी कम चेत्र में इस परकार के ब्रक्षण देखने को मिलते हैं यह बहुत ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा कम चेत्र है यहाँ पर इतने सगन ब्रक्षण देखने को मिलते हैं और यहाँ पर आम, बास, नीम, सागवान जैसे व्रक्षण ज़्यादा तर देखने को मिलते हैं भारत में सरुप्रतम कौ पहली वन्यनीती आई थी हमारे देश में है ना नेक क्वेशन देखिए स्वतंत्रता के बाद किस वर्ष नई वन्यनीती घोसित के गई जो स्वतंत्रता हो गया हमारे देश उसके पाद जो पहली जो आपकी वन्यनीती थी वो कब घोसित हुई तो वो घोसित हुई थी 1952 में और जिसमें आपने पढ़ा भी है जिसके तैस 33% जो भूमी है उसका 1 होना अनिवार है, है ना, 1952 की जो वन निती है उसके तैस 33% भूमी 1 होना अनिवार है जो की बहुत कम हिस्सा अभी इस वक्त भारत में 1 है नेक कोशिन देखी, उनी सो अठासे में घोसित नवीन वननीती के प्रमुक तीन लक्षे क्या हैं? जो उनी सो अठासे में घोसित हुई थी नई वननीती, उसके प्रमुक जो तीन उद्देश से रखे गए थे, उनको वो क्या है? क्या लक्षे रखे गए थे? तो पहला था प पूर्ती ये तीसरा लक्षय था, ठीक है, इस तरीके से तीन लक्षय रखे गए थे, पर्यावरन इस्तिर्ता पहला लक्षय था, दूसरा इस्तिर्ता प्राकर्तिक धरोवर जैसे वनस्पति हो गए, प्राणिये हो गए, जीव जंतु हो गए, उनको संद्रक्षय था, और सु अनिसंधान केंद्रा जोत्पूर के अंदर है उसका अधीश kya है? वन च्हेत्रों का विश्थार और रेगिस्ताण ज्यादा ना फेलें, इसकी ऊपर उनका नियंत्रण करना यही अनसंधान केंद्रों का मुख्य अधीश है नेग क्योशन देखीं वानी की पंडित पुरुसकार व्रक्षमित्र पुरुसकार आदी किस छेत्र में दिये जाते हैं नेक कुश है, वन्य जीवों के सिकार पर अंकुस वे संरक्षन के बारे में भारत के किस महान सासक के सिला लिखों में विवरण मिलता है। नेक कुशन देखिए, भारत में वन्य जीवों के संरक्षन है तो कितने जीव मंडलों को आरक्षित किया गया है। नेक कुशन भारत में वन्य जीवों को संरक्षन प्रदान करने के लिए कितने वन्य जीवों को संरक्षन प्रदान के स्थापना की गई है। इससे बहुत सारी कुशन आपके कुशन पे आते हैं तो इसकी एक एक लाइन काफी इंपॉर्टेंट होगी। देखिए आंसर क्या है इसका। आप बारत के किंदो राष्टे उद्धानों को विस्विरासत में सामिल किया गया है। तो यह हैं काजी रंगा जो असम में है और दूसरा है केवला देव जो आपके राजिस्थान भरतपुर के अंदर है। काजी रंगा असाम और केवलादे राजिस्थान यह दो जो राष्टे उद्धान है उनको विस्विरासत सूची में सामिल किया गया है। जिम कॉर्वेट राष्टे उध्धान किस राज्य में इस्तित है? जिम कॉर्वेट राष्टे उध्धान जो है वो किस राज्य में है? तो हम जानते हैं वो उत्राखंटी अंदर इस्तित है. नेक कोशन. काना राष्टे उध्धान किस राज्य में इस्तित है? तो काना राष राष्ट्य उध्यान किस राज्य में इस्तित है? पलामू जो है राष्ट्य उध्यान वो किस राज्य में है? तो आपका बिहार के अंदर इस्तित है. नेक कुशन. दाजी गाम राष्ट्य उध्यान किस राज्य में इस्तित है? दाची गाम राष्ट्य उध्यान किस राज्य में होगा सुन्दरवन राष्ट्य उद्धान कहा पर है पशिमगाल में है नेक क्वेशन सांत घाटी राष्ट्य उद्धान किस राज्य में इस्थित है सांत घाटी राष्ट्य उद्धान किस राज्य में इस्थित है तो आप जानते हैं यह केरल में है नेक क्वेशन नंदन नंदन कानन राष्ट्य उध्यान किस राज्य में इस्तित है नंदन कानन काफी important राष्ट्य उध्यान है questions के साब से तो देखिए नंदन कानन राष्ट्य उध्यान कहा है ओडिशा के अंदर इस्तित है इसी तरीके से काईबुल लमजाओ राष्ट्य उध्यान किस राज्य मे इस्तित है अन्या मलाई राष्ट्रे उध्यान किस राज्य में इस्तित है ये कोश्चन भी कई बार आया है तो इसको भी याद रखेगा ये अन्या मलाई जो है आपका तमिलाण में इस्तित है ने कोश्चन देखिए रंतंबोर राष्ट्रे उध्यान किस राज्य में इस्ति तो ये तो आप सभी निष्यत रुप से जानते हैं, राहिस्थान के बास यह होंगे तो, राहिस्थान सवाई मादुपूर के अंदर यह इस्तित है, इस्तित है, इन्य कोशिन देखिए, भारत में मुगतब पाई जाने वाली संकटापन जनतु प्रजातियां कौन सी है? संगटापन मतलब जिनके ओपर संगट है, जो खत्म होनी की कगार्प की स्थिति में आखड़ी ही है, ऐसे कौन से प्रजातियां हैं? ये प्रजातियां आपके बाग, चीता, हाती, गिर्सिंग, घडियाल, गैंडा, कस्तूरी, म्रग, आदी जो हैं, ये सब क्या हैं? ये आप राजियी पसू कौन सा है? राजियी पसू निशित रुप से हम जानते हैं, चिंकारा, इसका राजियी पसू है, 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 इस्तित है, राइस्थान के किस जिले में राष्टरी है, मरूध्यान इस्तित है, तो हम जानते हैं, ये जैसल मेर की अंदर इस्तित है, ने कोशन देखी, सरिस्का बाग अभ्यारन राइस्थान के किस जिले में इस्तित है, सरिस्का बाग अभ्यारन राइस्थान के किस जिले में हैं तो मुकंद्रा हिल्स को आपके कोटा में इस्तित है मुकंद्रा हिल्स अभ्यारण कहां पर है कोटा के अंदर इस्तित है मैं कुशन देखिए राइस्थान के कौन से दो अभ्यारण बाग चन रक्षण के लिए हैं तो देखिए एक तो आपका रंधंबोर हो गया और आपका सरिश्का, रन्थमबॉर्जो राष्ट्रे उध्यान और सरिश्का आष्ट्रे उध्यान यह दोनों ही बाग चंछन रक्षन के लिए ऑरक्षब थे इस, केवला देव राष्ट्रे उध्यान किस पक्छिग के करें पिसी और एक काँगि वाइं, साइवेरियन जो सारस है यहाँ पर आया करते हैं यह प्रवासी प्रक्षिय हैं यहां के तो इनकी वज़े से केवलादेव राष्ट्रे उध्यान काफी फेमस है जीवास्म या फॉसिल्स के सनरक्षन के लिए राष्ट्रे उध्यान प्रिसिद्ध है जीवास्म के सनरक्षन के लिए राष्ट्रे उध्यान प्रिसिद्ध है तो कौन सा है यह राष्ट्रे मरू उध्यान जो है वो जीवास्म सनरक्षन के लिए प्रिसिद्ध है Next question, कुरंजा राज्य के लोक सहित्य का चर्चित प्रवासी पक्ची है, इसका महत्पून केंदेस्तान कौन सा है? मतलब ही कहां देखने को मिलते हैं तो यह आपके खीचन जो जोदपूर में सित्थ है, वहाँ पर देखने को मिलते हैं तो इसका केंदरिस्टान क्या है किचल जोदपूर में Next question राज्थान में आखेट निसिद्ध छेत्र कितने हैं आखेट का मतलब सिकार है न तो जहां सिकार नहीं किया रसके ऐसे छेत्र कितने हैं राज्थान में तो राईस्थान के द्वारा निर्धारे स्थेती छेत्र ऐसे हैं जो आखेट में सिद्ध है नेक क्वेश्टन राईस्थान राजे का जैवी कुध्यान कहां सिद्ध है? राईस्थान राजे का जैवी कुध्यान जो है वो कहां सिद्ध है? तो राजिस्तान राजय का जो जैविकुद्यान नाहरगड में जैपूर के अंदर इस्चित है नाहरगड में जैपूर में इस्चित है नेक्ट क्वेश्टन राजय का राजी पक्षी कौन सा है तो राजी पक्षी कौन सा है गोडावन है इसका और गोडावन का प्राकर्तिक वास ये भी कापी important बात है कि प्राकर्तिक वास अगर गोडावन का पूचा जाए तो वो पश्चिमी राजिस्तान है और गोडावन अपने प्राकर्तिक जो वास है पसी में राइस्थान ने उसमें भी अब ये बहुत कम देखने को मिलते हैं नेक क्वेश्चन देखिए राइस्थान में घड़ियालों के संरक्षण ही तो कौन सा राष्टे जीव अभ्यारने इस्थापित किया गया है देखिए आपको विश्व में जो घड़ियाल होते हैं केवल भारत में ही देखने को मिलते हैं और उसमें भी अब ये संकटापन इस्थिती है तो मतलब जीव खत्म होने की कगार की स्थिती में आ गए है तो राष्टे जीव अभ्यारने इस्थापित किया गया है तो ये आपका राष्टे चम्бल घडियाल अभ्यारने इस्थापित किया गया है राजस्थान राजे का प्रमुक अब्यारन है ताल शापर किस जिले में है तो वो आपके चूरू के अंदर है तो वो आपके पूंदी जिले के अंदर है राजस्थान राजे का प्रमुक अब्यारन है कुंबल गड़ और सज्जन गड़ किस जिले में है तो इसके नाम से ही आप समझ रहे हैं यह उदरपुर के अंदर है यह कहां पर है यह उदरपुर में है राजस्थान राजे का प्रमुक अब्यारन है माउंट अबू किस जिले में है तो इसके नाम से पता है माउंट अबू कहां पर है शिरोही के अंदर है तो यह भी शिरोही के अंदर ही इस्थित है राजस्थान राजे का प्रमुक अब्यारन है कैला देवी किस जिले में है कैला देवी से आप जानते है कैला देवी किस जिले में है तो यह आपका करॉली के अंदर है तो कैला देवी अब्यारन भी कहां है करॉली के अंदर है राजिस्थान राजे का प्रमु का ब्यारन सीता माता और भैंसरोडगर किस जिले में चित है? राजिस्थान राजे का प्रमु का ब्यारन टाडगर रावली किस जिले में चित है? राजिस्थान राजे का प्रमु का ब्यारन राम सागर किस जिले में चित है? तो राजिस्थान राजे का प्रमु का ब्यारन का है? राम सागर जो है वो द्हाल पूर में चित है? इसी तरीके राजिस्थान के हमने काफिया ब्यारन देखी? चले, नाइक कॉशन देखें? खेजड़ी ली बलिदान जो है वो किसके प्रति जागरुता पैदा करता है? किसके जागुरता का प्रतीक है, तो हम जानते हैं, खेजडली पर्यावंड से संबंध जागुरता का प्रतीक माना जाता है, ठीक है, एक क्वेशन, खेजडली बलीदान जो है, उसकी घटना किस घटना का प्रती उत्तर था, मतलब क्यों होई थी ये घटना, खेजडली को काटने का आदेश दे दिया था और उसकी शुरक्षा करने के लिए खेजड़ी विल्दान का गटना करम हो गया तो यह क्या है यह किस गटना करम का प्रति उत्तर था 28 अगस 1730 में जोद्पुर महराज ने ग्राम खेजड़ी में खेजड़ी व्रक्षों को काटने का क्योंकि खेजड़ी जो है वरायसान का कल्प रक्ष भी कहा जाता है तो इससे आप इसकी इंपोर्टन्स समझ सकते हैं ने कुश्चन देखिए खेजड़ी वलिदान का नेतरत्व किस ने किया था तो हम जानते हैं अम्रते देवी थी जिन्होंने खेजड़ी विल्दान का खेजड़ी वल्दान की नेतरत्व कारी अम्रता देवी ने पेड़ काटने वालों को किन सब्दों से ललका रहा था ये काफी इंपोर्टन्ट है खेजड़ी वल्दान की नेतरत्व कारी अम्रता देवी ने पेड़ काटने वालों को किन सब्दों से ललका रहा था ये हमें जानना चाहिए, ऐसा इसका आर्थ था, जो सिर्व साटे रूख रहें, तो भी सस्तो जान, इन सब्दों से अम्रता देवी ने पेड काटने वालों को ललका रहा था, खेज़े बल्दान में, और उन्होंने अपना बल्दान दे दिया, नेखरशन, खेज़ुरली बल्दान के तहट कितने लोगों ने अपने प्राणड नाचावर कर दिये थे, तो कितने थे ये दोसो चौराण में पुरुस वा उन्हीं तर इस्त्रिया थी, 294 पुरुस और 69 इस्त्रिया इसमें बलिदान हो गए, नैक क्वेशन देखिए, किस गटना विशेष के कारण भारत में 21 सेतंबर को परियावर्ण दिवस मनाया जाता है? किस गटना विशेष के कारण भारत में 21 सेतंबर को परियावर्ण दिवस मनाया जाता है? तो हम जानते हैं कि खेशजड़ली जो बलिदान है, उसी के कारण 21 सेतंबर को परियावर्ण दिवस मनाया जाता है. खेजड़ेली बल्दान में खेजड़े के वक्ष को बचाने के लिए लोगों ने उसकी लिपट कर अपने जीवन की आहोती दे दी इस वज़े से एक खेजड़ेली बल्दान हुआ और इसी की इसमती में 21 सितंबर को पर्यावरन दिवस मनाया जाता है 21 सितंबर को व्रक्ष सहीद मेला किस स्थान पर प्रतिवस लगाया जाता है व्रक्ष सहीद मेला जो है वो किस स्थान पर प्रतिवस लगाया जाता है तो देखिए खेजड़ेली बल्दान में खेजड़ेली जो गाउं है वहाँ पर जो लोगों ने बल्लिदान दिया वहाँ पर इनके इस लगाया जाता है कहां लगाया जाता है खेजड़ेलि गाओं के अनदर ही अमरता-देवी के इसमती में उनके नाम से किस अभारण को विखसत किया गया है जो अम्रता-देवी थी नेधिर्वतकार जो खेजड़ेलի बंता किया था अम्रता देवी ने उनकी रिष्टमती में जोदपूर में उनके नाम से किस अब्भारण को विक्षित किया गया है तो वो है अम्रता देवी किष्णम्रग अब्भारण ने जो की जोदपूर में इस्थित है अम्रता देवी किष्णम्रग अब्भारण ये कहा है जो प्रुष्कार के छेत्र में दिया जाता है तो देखिए अम्रता देवी किसकी नेत्र थी उन्होंने खेज़ड़ी के लिए अपने जीन की आहुती देदी उन्होंने एक बहुत बड़ा बल्दान का प्रारूप रश्य दिया तो उनकी इरिश्रमती में अगर कोई प्रुष्क में भारत में कितने प्रतिसाद जैवीविता पाई जाती है भारत एक जैव सम्रते देश से बायो डाइवर्शिटी है ना जैवीविता इसमें बहुत पाई जाती है बहुत प्रकार के जीव पाई जाते हैं इस वज़े से इसकी जैवीविता बहुत ज्यादा है तो इसी व भारत में अभी तक कितने जीव जन्तुवे वनस्पति की प्रजातियों की पहचान हो पाई है तो देखिए 81,000 जीव जन्तुवे और 45,000 लगबग वनस्पतियां हैं देखिए इसी चैप्टर में इससे पहले जब हमने देखा था तो 45,000 जीव जन्तों के बारे में बात की आप्शन नहीं आएंगे अगर आते हैं तो इन दोनों में से जो बड़ी संख्या है उसके आपको क्लिक करना है तो निश्यत रूप से आपका अंसर सही होगा ये कोशन हम ना रहा है इसी टाइप के एक प्रोशन में प्रॉब्लम हमें कब हुई थी जब हमने लक्षे दीप और जो आपका अंडमान निको बार है उसके दीप समोह में इससे दीपों की संख्या के उपर बात की गए थी तो इसमें भी इसी प्रिकार से आपको रखना है जब दो आप्शन आएं और दोनों ही सही दिखाई देते हैं तो हमें जिसकी संख्या ज़्यादा दिखाई देत अंतराष्टे इस्तर पर परियावर्ण संसाधनों के संगर्चन वे समस्या निवार्ण है तो कौन सी संगर्चन संगर्चन जिसको हम सौर्ट में IUCN बोलते हैं अंतराष्टे प्रकृति एवं प्राकृतिक संसाधन संगर्चन संगर्चन IUCN और WWF है न यह दोनों संसाधन कैसी हैं यह अंतराष्टे इस्तर पर परियावर्ण संसाधनों के संगर्चन और समस्या निवार्ण भी दुकारे करती हैं नएक क्वेश्चिन देखिए, उंतराष्टे प्रकृति यानि IUCN जो है, उसका मुख्याले कहां इस्ते थे, IUCN का मुख्याले कहां इस्ते थे ये बहुत ज़्यादा है, आई IUCN की feel firm भी अपसे पहुच जा सकती है, और दूसरा उसका मुख्याले भी आपसे पहुचा जा सकता है, तो इसका मुख्याले कहां पर है, ये मुख्याले स्विट्जर्ड लेंд के अंदर आता है, इस विजर दून के अंदर इस्तित है भारतिय वन अनुसंधान के अंदर इस्तित है नेक क्वेश्चन देखिए भारतिय वनस्पती उध्यान कहां इस्तित है भारतिय वनस्पती उध्यान कहां इस्तित है तो भारतिय वनस्पती उध्यान है वो कॉलकाता के अंदर इस्तित है भारतिय व यह आपका बैंगलोर के अंदर है, परिष्टिक तरियावरण अभियांत्री की संस्तान कहां इस्तित है, तो कहां पर है यह, यह नागपूर के अंदर राष्टिय परियावरण अभियांत्री की संस्तान इस्तित है, नागपूर के अंदर राष्टिय परियावरण अभियांत दस्तावेद है वो किसे माना जाता है तो वो आपका अर्थाववेद का जो भूमी सूक्त है उसको प्रिथम लिखित दस्तावेद माना जाता है परियावरण चेतना के समद्द में परियावरन चेतना का प्रिथम लिखे दस्ताविज कौन सा है अथरव वेद का भूमी सूथ नेक कोशन देखें राष्ट्रे गित वंदे मातरम में प्रित्वी को किस रूप में माना गया है राश्टर की जो वंदे मातरम है आपका उसमें पृत्वी को किस रूप में माना गया है तो वंदे मातरम में हमने माता रूप में पृत्वी को माना जाता है किस रूप में माता रूप के अंदर पृत्वी को देखा जाता है वेदों में व्रक्ष लगाने में पुन्य प्राप्ति की तुलना किसे की गई है तो मुझे पता है कि ये जोग्राफिक के साब से इंपोर्टेंट नहीं रखती है लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि हमें एक भी लाइन नहीं छोड़नी है हमें अपनी तैयारी पूरी करनी है वेदों में व्रक्ष लगाने में पुन्य प्राप्ति की तुलना किसे की गई है तो सौपुत्रों के पालन के समान इसको माना गया है यानि सौपुत्रों के पालन का पुन्य जो होता है वो एक व्रक्ष लगाने के पुन्य के समान माना जाता है मैं कोश्चन देखिए किस देश की संस्कृति को अरण्य संस्कृति भी कहा जाता है किस देश की संस्कृति को अरण्य संस्कृति भी कहा जाता है तो अरण्य से आप निशित रूप से वाकिफ है अरण्य का अर्थ क्या होता है अरण्य का अर्थ होता है जंगल तो किस देश की संस्कति को अरण्य संस्कति कहा जाता है तो वो हमारा देश यह भारत जिसकी संस्कति को अरण्य संस्कति कहा जाता है इसका अभी प्राई यह नहीं है कि हम जंगलवास नहीं है बलकि इसका प्राई यह है कि हम प्राकरतिक संप्रदा जो है वो हमारे अंदर ज अरनर संस्कृति प्राई यह बिल्कुल नहीं होता कि हम जंगल संस्क्ति और बिलकुल नहीं होता कि हम जंगल संस्क्ति से वासी है तो कौन से हैं ये ये आपका विश्णु धर्म सूत्र, इसकंद पुरान और याग वल्लक के जिसमती ये सभी कैसे धर्म गरंथ हैं यहाँ पर रक्ष काटने को अपराद माना जाता है और इसके लिए दंड विधान भी बताए गए हैं राजस्थान में विश्णोई समाज के पर्यावरंट सनरक्षंड से सम्मदित कितने सूत्र बताए गए हैं तो देखे 39 सूत्र है इसके जिसमें हमने पर्यावरंट सनरक्षंड से सम्मदित सूत्र हैं विश्णोई समाज के अंदर गत नेक क्वेशन देखिए एक बात और कि कुछ बचों का कमेंट आता है कि मैं रिप्लाई नहीं करता हूँ तो बचों रिप्लाई करने कर नहीं है लेकिन मैं आप सभी के कमेंट को बहुत अच्छे से रीड आउट करता हूँ देखता हूँ किसी को कोई विश्य समस्या होती है तो उसके उपर वर्क करत हूँ और सभी का reply करने के जगेह पर मैं कॉसिस करता हूँ कि आपके लिए में कुछ नया कर सका हूँ तो चलिए बिना देरी के बिना वक्त गवाएं स्टार्ट करते हैं कोशन नमर 142 है आपका भारत को किर्शी प्रधान देश कहा जाता है क्योंकि हम जानते हैं भारत को जो किर्शी प्रधान देश है वो क्यों कहा जाता है क्योंकि 60% जो लोग हैं उनकी आजिविका इसके उप बहुमी की वह परत जो चट्टानों के विखंडन विगटन और इसको क्या कहते हैं discharged इंट गस्त को आपको समझना चाहिए भूमी की वहपरत जो चट्टानों के विखंडन, विगटन और जीवांसों के सर निकलने से मिलकर बनी होती है, उसको क्या का जाता है, मिर्दा का जाता है रचना विधी के अनुसार मिटी को कितने भागों में वर्गिकरत किया जाता है, रचना विधी का मतलब वो मिटी किस प्रकार बनी है, किस सोड से बनी है, उसकी पैतर जो चट्टाने हैं वो कैसी है, तो उनके आधारपन को कितने वर्गों में विभाजित किया जाता है, तो यह अपकी इस्ثानएय और विस्थापित हैं, यानि वो इस्थानिये एह चक्टानों से विक्ठीद हो गए बनी हैं, या कहीँ बाहर से आई हैं, तो इसके आधार पर वरिकर दो भागों में किया जाएगा, इस्थानिये और विस्थापित, इस्थानिय मिट्टी किसे कहा जाता है तो इस्थानिय मिट्टी हमने बात करी थी इस्थानिय मिट्टी वह है जो रितू क्रिया जो होती है उनसे विखंडित चक्टानों द्वारा निर्मित मिट्टी जिसमें चक्टाने स्वैम के इस्थान से विस्थापित नहीं होती है या अगलक परिक्रारों से होता है तो रितुक्रिया से विखंडित चट्टानों द्वारा निर्मित मिट्टी जिसमें चट्टाने स्वयम की विस्थान से विस्थापित नहीं होती है ऐसी मिठी क्या कहलाती है, इस्थान ये मिठी कहलाती है, मिठी के विस्थापन के सामने कारक हैं, मिठी जो विस्थापित होती है, उसके सामने कारक क्या हो सकते हैं, तो मिठी विस्थापन के कारक जो हैं नदी हो सकती है, नदी बहुत सारी मिर्दा लेके आती है, जो परवत परीते लिए जो टीले हैं वो इधर से उदर जो ट्रांसफर हो जाते हैं किस से द्वारा होते हैं पावनों के द्वारा होते हैं तो यह सभी क्या हैं मिट्टी के विस्थापन के कारक हैं और विस्थाफित मिट्टी के कारक हैं नेक कोश्यन देखिए, इस्थानिय मिट्टी भारत में सामने तह किस छेत्र में मिलती है, इस्थानिय मिट्टी जो है भारत में सामने तह किस छेत्र में मिलती है, तो देखिए, जब हम भारत की बात करते हैं, तो भारत में कौन सी जगह ऐसी है, जहां पर सामने तोर पर इस् लोड मिर्दाएं पाई जाती है तो ऐसे स्थिति में वहां की चट्टाने वहीं विग्टित होकर वहां पर इस्थानिय मिट्टी का निर्मार्ण करती है तो यह कहां पर है दक्षिन भारत के जो पठारी चेत्रें वहां पर इस्थानिय मिट्टी सामने तो देखने को मिलती है दक्षिन भारत के पठारी छेत्र में किस प्रकार की अनुपजाओ इस्थानिय मिटी मिलती है दक्षिन भारत के पठारी छेत्र में किस प्रकार की उपजाओ इस्थानिय मिटी मिलती है देकर हम वहाँ बात कर रहे थे ता अनुपजाओ की बात कर रहे थे लेकिन उपजाओ इस्थानिय कौनची है लावा निर्मित काली मिटी, क्योंकि लावा से बहुत सारे जो खनीज लवड़े हैं, वो इसमें included होते हैं, तो मिटी अपने आप में उपजाव हो जाती है, और जो पठारी भाग है, उसमें बाकी जो इस्थान है, वहाँ पे सामाने जो लाल मिटी जिस ताइप की मिलती है, वो अनुपजाव होती है, लेकिन यहाँ पर कंक्रीली होती है, लेकिन यह क्या है, लावा निर्मित है, इसमें बहुत सारे जो हैं, तत्थो पाये जाते हैं, तो ऐसे इस्थिति में एक काली मिटी जो होती है, वो काफी उपजाव होती है, और मूशली कपास की फसल इसमें उगाई जाती है, नेक कोशन देखी, विस्थापित मिट्टी भारत में सामने तक किस छेतर में मिलती है, विस्थापित जो मिट्टी है भारत में सामने तक किस छेतर में मिलती है, तो ये देखिए, उत्री और मद्यवर्थी मैदानों तथा तटीय मैदानों में उपजाओ मि मेदानों में भी बहुत सारे इन चीजों के कारक होते हैं, तो उत्री वे मध्यवर्थी मैदानों तथा तटी मैदानों में कैसे मिटि जाएगी, जाओ मिटि पाए जाएगी, है ना, ना कोशन देखिए, मिटि की रष्णा में गुणों के अधर पर कितने भागों में वर्ग कौन-कौन सी है, जलोड या कांप मिट्टी, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, लेटराइट मिट्टी, सुस्क और मरुस्थलिय मिट्टी, जिसको बलोई मिट्टी भी कह देते हैं, वनिया या परवतिय मिट्टी, लवनिया और पीट मिट्टी, या फिर जिसको हम दलदली मिर् उन्हें सामने तहां किस प्रकार की मिर्दा पाई जाती है, भारत के जो मैदान है, उसमें सामने तहां किस प्रकार की मिर्दा पाई जाती है, तो सबसे ज्यादा कौन सी पाई जाएगी, जलोड मिर्दा पाई जाती है, क्योंकि उत्री भारत जो है, उसमें इस टाइप की मिर तो सरवादिक सामने ते अगर हम बात करें तो कौन सी मिर्दा हुई जलोड मिट्टी है नए क्वेशन भॉगॉलिक आधार पर जलोड मिट्टी को कितने भागों में वर्गेकरत किया गया है बहुगॉलिक आधार पर जलोड मिट्टी जो है उसको कितने भागों वगी करत किया गया है तो देखिए जलोड मिट्टी मुखे ते इन प्रिकार की होती है पुरातन यानि बहुत पुरानी जहां पाड़ के पहले बाड़ से जलोड मिट्टी लाए गई थी लेकिन अब वहां तक पानी नहीं पहुंसता है तो पुरानी हो चुके जलोड मिट्टी फिर आपकी नूतन जो जलोड मिट्टी जहां भी अभी भी बाड़ा जाती है तो वहां पर पानी इसे मृद्टा आती है नूतन तम जहां अभी भी रेगुलर जमाव हो रहा है जलोड मिट्टी का या कांप मिदा का वो क्या है नूतन तम कांप मिदा है तो जलोड मिट्टी को मुखेते तीन भागों में बाटा गया है पुरातन जलोड मिट्टी नूतन जलोड मिट्टी और नूतन तम जलोड मिट्टी या कांप मिदा नेक कुशन पुरातन जलोड मर्दा छेत्र किन स्थानों पर विक्सित होते हैं? तो देखिए हमें पता है नदियों के बाड छेत्रों से उंचे भागों में जहां बाड का पानी अब नहीं पहुंच पाता है नदियों के बाड़ शेत्रों से उंचे भागों में जहां बाड़ का पानी नहीं पहुंच पा रहा है उन शेत्रों में पुरातन जलोड मर्दा शेत्र किस नाम से जाने जाते हैं दो फसलें सामने तोर पे उगाई जा सकती हैं है ना तो बांगर शेत्र यानी पुरातन जलोड मर्दा वाला शेत्र इसमें सचाई के आवश्यक्ता अधिक होती है और गहन खेती द्वारा दो फसलें उगाई जा सकती हैं नाक क्यूशन नूतन जलोड मर्दा चेत्र किन चेत्रों में विक्सित होते हैं? नूतन जलोर मर्दा छेतर किन स्थानों में विक्सित होते हैं तो किन स्थानों में होंगे जहां नदियों के बाड़ का पानी गवारा मिट्टी की नवीन परजमा होती रहती है जहां सालाना तोर पे बाड़ आती है पानी गवारा नई मिट्टी आती है नई परजवा होती है और वो नूतन जलोड मर्दा का निर्मान करती है तो ऐसे छेत्र नूतन जलोड मर्दा वाले छेत्र कहलाते हैं Next question नूतन जलोड मर्दा छेत्रों को किस नाम से जाना जाता है नूतन जलोड मर्दा छेत्रों को किस नाम से जाना जाता है तो यह आपके खादर शेत्र हो गए है ना खादर शेत्र हो गए तो खादर शेत्र में अधिक उपजाव मिट्टी होगी सामने क्योंकि जो पुरातन जो है जो पुरानी जलोड मिर्दा है वो तो एक बार हो चुकी अब उसमें तो पॉस्टिक तत्व धेरे धेरे खतम हो रहे लेकिन नई दो नई आई है उसमें तो अविस्टी बाते ज़्यादा पॉस्टिक तत्व होंगी तो ऐसी इस्तिती में यह अधीकुप जाओ मिट्टी होगी और चुकि वहां पर पानी सालाना आता है तो ऐसी इस्तिती में यहां पर सिचाई की आवस्चेक्ता भी कम होगी तो इन शेत्रों को क्या का जाता है इनको खादर शेत्र का जाता है जहां नूतन जलोर मिर्दा पाई जाती है तो चलिए नई कोशन देखिए नूतन दम जलोर मिर्दा भारत में किन शेत्रों में सामनेता मिलती है तो नूतन दम जलोर मिर्दा जो है गंगा ब्रहम पुत्र के जो रेल्टा प्रदेश हैं उनमें सामने तर देखने को मिलती है। कंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा जो प्रदेश हैं उसमें नूतन्तम जलोर मर्दा भारत में देखने को मिलती है। किस प्रकार के मिर्दा में चूना, मैगनिशम, पोटास, फासफोरस वे जीवान्स की अधिकता पाई जाती है। उपजांगी होती है। ब्रबारंग होता है य स्थांत्र नदियों के द्वारा ले आई जाती है तो ऐसे कानई सिह है कुछ चाइपिक पाज़ करना सुगम रहता है और जलाजीफाइच कर लिया जाए उसमें वी आपके ४ूछ लिया जा mama तो आप बता जाती है काली मिर्दा सामनेत भारत में कहां पाई जाती है तो हम जानते हैं तो अब दक्षिन भारत के जो पठारी चेत्र है उसमें सामनेत सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है बाकी महराश्ट मद्धर प्रदेश के प्रशिम भाग आंद्र प्रदेश के प्रशिम भाग कर करनाटा के उत्री भाग, गुजरात वेदक्षनी पूर्वी भाग, वे करनाटा के उत्री भाग, गुजरात वेदक्षनी पूर्वी राजिस्तान में भी यह देखने को मिलती है, नेक क्वेश्चन, भारत में काली मिर्दा का विस्तार कितने पृतिसत छेत्र में है, भारत मे कहां कि जो भारस का जो टोटालMAN शेतरवाले उसका 16 से 17% भाग है काली में फाई जाते है Q किस परकार की मिटी में आद्रता बनाए रखनी की जहमता होती है तो किस काली मिट्टी में किन खनीजों की अधिकता होती है काली मिट्टी में किन खनीजों की अधिकता होती है तो आपको पता है जो काली मिट्टी होती है वो लावा निर्मित होती है तो इसमें खनीज कौन से होंगे इसमें आपका लोहा होगा ऐलुमिनियम होगा और यह सब इन दो दो खनीज हैं लोहा और surrounding इनकी बहुत जढ़ ज़ाद अधिक्ता होगी और क्यों हो गी क्यों कि यह लावा निर्मित की काएंगे कारण a lay दारा निर्म नीन में तोने के कारण लोहा और नाइट्रोजन की मात्रा कम लेकिन पोटास वे चोनी की मात्रा सामन होती है किस प्रकार की मिटी में होती है इसा काली मिटी में होती है काली मिटी में जो फासफोरस और नाइट्रोजन की मात्रा बहुत कम होती है लेकिन पोटास और चोनी की मात्रा सामन ने होती है और लोहा और अलुमिनियूम खनेजों की तत्यकी अधिकता पाई जाती है, ने कोशन, काली मिट्टी की नर्मदा, तापती, गोदावरी और किष्णा नदियों की घाटियों में कितनी गहराई तक इसकी परतें पाई जाती है, काली मिट्टी जो है, यह कहां, नर्मदा, जो तापती, ने कोशन, काली मिट्टी में, किसकी फसने सामने क्यामने तर पाई जाती है, तो आपको पता है, यह कपास, मुवखली और गणिकी खेती, इस तरह सिफ्थाने पर्टे की जाती है, ने कोशन, उच्छ भूमी छेत्रों में लाल मिट्टी उपजाओ क्यों नहीं होती है तो उच्छ भूमी जो छेत्रों होते हैं उतना अधरता में कमी होगी क्यों कि तापा दिखोगा और मिट्टी छिद्र नुमा होने के कारण ऐसी स्थानों पे लाल मिट्टी उब्जाओ नहीं होती है और खाव बशुचाहिका की बहुत जदा आवश्चा होने पर बहुत जदा आवश्चा होती है और तब ही ये थोड़ी बहुत असल पैदा कर पाती है थेखें, नय कुशन किसकी अधिकता लाल मिट्टी के रंग का कारण है किसकी अधिकता लाल मिट्टी के रंग का कारण है यानि लाल मिट्टी जो है उसका लाल रंग क्यों होता है तो इसके बरे मैं पहले बता चुका हूँ लाल रंग जो होता है लोही की अधिकता के कारण होता है और इसमें nitrogen, phosphorus और जैविक तैत्व आश कम होता है इसमें बाकिक जो चीज़े हैं nitrogen, phosphorus है, जैविक तैत्व है यानि humus जिसे कहते हम है न, चूने काश ये सभी क्या है ये कम होते है और लोही कि इसमें ज़्यादा अधिकता होती है इसी वज़े से इस मट्टी का रंग क्या होता है लाल होता है नाग कोशन लाल मिट्टी के अधिक्ता सरवाधिक कहां पाई जाती है तो लाल मिट्टी के अधिक्ता है सरवाधिक कहां पाई जाएगी नदी घाटियों में सरवाधिक लाल मिट्टी पाई जाती है नेक कोशन, भारत के किन छेत्रों में लाल मिटी पाई जाती है, भारत के किन छेत्रों में लाल मिटी पाई जाएगी, तो इच्छतियस गर्ड, छोटा नागपुर, ओरिशा, आंद्रप्रदेश, तमिल लाड़ और करनाटक, जो छेत्र हैं, यह लगए एक ही जगे पे हैं, नेक कोशन देखिए, लाल रंग की मिटी जिसमें कंकरों के प्रधानता हो, ऐसी कौन से मिटी है, ऐसी मिटी आपकी लेटराइट मिटी क्या होती है, उसर भूमी होती है, यानि अनुपजाओ भूमी होती है, बंजर भूमी जिसे हम कहते हैं, लेटराइट मिटी होती है, ठ ठीक है, नेक क्वेशन देखी, लेटराइट किस प्रकार्निर्मित होती है, लेटराइट जो मिट्टी है, वो किस प्रकार्निर्मित होती है, तो लेटराइट जो मिट्टी है, चटानों के विखंडन दारा जैसा की और होती है, लेकिन अधिक वर्सा वे अधिक ताप्मान वा के द्वारा बह जाते हैं और ताफमान अधिक हो जाता है तो ऐसी इस्थिति में क्या हो जाता है यह सूप कर बहुत ज़्यादा पद्री ली हो जाती है तो यहां पर किसी भी प्रकार के पसल का उगना बहुत मुस्किल हो जाता है तो इस वज़े से यह बंजर या नुग बातों के अधिकता होगी लेकिन चुना फास्पोर्स नाइटोजन पोटास वगेरा की कमी होती है चुना फास्पोर्स नाइटोजन पोटास की कमी होती है ने कुशन लेटराइट में अधिक वर्षा के कारण किन पदार्तों का छरण होता है यानि लेटराइट में अधिक वाले शेत्रों में होती है ये तो अधिक वर्षा के कारण किन पदार्तों का शरण हो जाता है तो उसमें जो सिलिका है रासाइनी के लवण है और अन्य बारी की जो उपजाव उपण है उनकी शरण इसमें हो जाता है अधिक वर्षा की कारण जो पानी के साथ ये ता तो बहे जाते हैं तो इस वज़े से यह अनुभजाव भी हो जाती है लेटराइट मिटी भारत में किस सिस्थान पर पाई जाती है तो कहां पर पाई जाएगी पश्चिमिघाट शेत्र पूरवी घाट की किनारे से राजमहल पाड़ी और पश्चिमी बंगाल होते हैं असम तक जो है स शकवी पटी के रूप में यह पाई जाती है, तो लैटराइट मिटी कहँ पाई जाएगी? पश्चिमी घाट से, पूर्वी घाट के केनारे से राजमहल पहाड़ी और पश्चिमी बंगाल होते हुए अरसम तक सक्री पटी में पाई जाती है लेटराइट मिट्टी पर किस की फसल की जाती है? लेटराइट जो मिट्टी है वैसे तो अनुपजाओ होती है लेकिन जब कुछ जगे थोड़े बहुत फसल की जाती है तो वो आपकी चाय की फसल इसके उपर अच्छी होती है लेटाइट मिट्टी पर चाय की फिसल काफी अच्छे हद तक हो पाती है नेक कोशन मरुस्थलिय मिट्टी भारत में किस इस्तान पर पाई जाती है मरुस्थलिय जो मिट्टी है भारत में किस इस्तान पर पाई जाती है मरुस्थलिय मिट्टी हमें पता है हम राइस्थान की बास ही है तो राइस्थान में सौराष्ट, तच्छ की रणभूमी, यहाँ पर मरुस्तली भी मिटी देखने को मिलती है, यहाँ छारी ततों की बहुत अधिक्ता होती है, है ना? मरुस्तली भी मिटी में किस प्रकार के ततों की अधिक्ता पाई जाती है, मरुस्तली मिटी में सिचाई की विष्टा होने पर किन स्थानों में उपजाउ सेदोई है, मनलब मरुस्तली मिटी जो यहाँ पर पाई जाएगी, वहाँ पर अगर सिचाई विवस्ता कर दी जाए तो ऐसे धारन कौन से हैं जिनमें उपजाओ ये बहुत ज़्यादा सिल्द हो गई है तो यह हैं आपके हन्मानगर गंगा नगर और विकानेर जो छेत्र हैं यहाँ पर जो इंद्रागांदी नहर आई है उसकी वज़े से सिच अगर सिचाई की विवस्ता हो जाए तो यह काफी उपजाओ से दोता है नेक कोईशन परवती अमर्दा भारत में मुक्य तक किस छेत्र में पाई जाती है तो देखिए परवत की बात करें तो हमाले से बड़ा परवत यहाँ पर है ही नहीं तो भारत में जो परवती यह मु कर पथर्यूग जैसी में ज़्यादा तर मिल्दी हैं देखनी को इ Moto परिपक्तों मिर्दा कहा जाता है ठीक है ने कोईशन परवतिय मिर्दा की विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् जन जीवन नहीं होता है, तो इसमें हुमस की भी सामाने इस्थिती ही होती है, ज्यादा नहीं होता है, पोटास, फास्फरस और चूने की कमी होती है, और इसकी परज जो होती है, वो काफी मोटी होती है, है ना, तो ये सबी किस की विशिष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् नेक कोशन देखिए, परवतिय मर्दा में किस प्रकार की खेती की जाती है, तो परवतिय मर्दा में किस प्रकार की खेती की जाती है, तो परवतिय मर्दा में देखिए, सामने किस प्रकार की खेती की जाएगे, चाय, आलू, चावल, और सिड्डी नुमा खेत में बनाकर, जो जो फसल उगाई जाती हो सिड़ी नुमक खेतमी की जाती है इसमें और जो धलान वाले शेत्र हैं वहाँ पर चारा गहा पनब जाते हैं तो इस इस्टिति में चाय, आलू, चावल और चारा गहा भी यहाँ पर उत्पन किये जाते हैं पैदावार होती है तेक है राइस्थान क कर्षी के साथ पूरक वेबसाइब क्या होता है जो हम एक मुख्य करते हैं उसके साथ के सिय अन्या को जो कि दो को भी करते हैं तो वो उसका पूरा को ऊशाथ है कहलाता है तो यहांक पर जो राइस्थान का मुक्खे वेशा है वो क्या है क्रसी है जो क्रसी प्रिदान सब्लाण lie कहा जाता है, नेक कोशन देखिए, मिटी के चार मुख्य घटक कौन कौन से हैं, मिटी के जो चार घटक हैं जो मुख्य हैं, वो कौन कौन से हैं, तो मिटी चार घटकों से बनती है, पैताक पदात, यानि जिससे वो रिमित हो रही है, यानि वो चटाने जिनसे वो तूटकर बन या फिर जो कारक है उनसे बन रही है, दूसरा जल, तीसरा वाईउ और चौता हुमस यानि जहविकंस, यह सभी क्या है, यह मिटी के चार्प मुक्य घटक है, और मिटी क्या है, मिटी ठोस, द्राव और गैस का यह mission है, किसका mission है यह? मिटी ठोस, द्राव और गैस तीनु का ही मिशन माना जाता है, ने कोशन देखी, राइस्थान की मिटी को रंग, गठन वर उपजावपन के आधार पर कितने भागों में वर्गी करत किया गया है, राइस्थान की जो मिटी है उसको रंग, पठन और उपजावपन के आधार पर कितने भागों में वर्गी करत किया गया है तो कितने भागों में वर्गी करत किया गया है छे भागों में वर्गी करत किया गया है मरस्तोली है लाल पिली मिटी लेटराइट मिटी मिर्शित लाल मिटी काली मिटी काली कछारी मिटी है ना और कछारी मिटी सॉरी छे भागों में कौन-कौन से वर्गित किये गया है मरस्तली मिटी, लालपीली मिटी, लेटराइट मिटी, मिर्सिस लाल-काली मिटी और काली मिटी और कछारी मिटी इस तरह ये टोटल किती है ये छे मिटीयों के तौर पर वर्गिकरत किया गया है में कोशन देखी, मरस्तली मिटी राजिसान में किन इस्थानों में मुक्यतर पाई जाती है मरस्तली मिटी की निर्मित होने के कारक है मरस्तली जो मिटी है उसके निर्मित होने के मुक्य कारक क्या है तो उसके मुक्य कारक है अधिक ताप अंतर वे भौतिक अप्च है यानि दिन में जो टेंपरेचर होता है बहुत ज़्यादा होता है और रात में बहुत कम होता है तो यह ताप का जो अंतर है वो अधिक तापांतर है और भौतिक अप्च यह दो मुक्य कारक हैं वेस्थल यह मिट्टी के निर्मित होने के ने कोशन देखी लालपिली मिठी राजसान में किन इस्थानों में मुखेता पाई जाती है लालपिली मिठी सवाई मादोपूर नीय। मुक्त है यह पाई जाएगी, मैं कोशन देखिए, लाल पीली मिठी की मुक्खे प्रकार के सेलों के विखनड़न स्वरुप होता है जाल पीली जो मिट्टी है उसका निर्मान किस प्रकार के सेलों के विखंड़न सवरुप होता है स्ट इसल के लिए उप्युक्त होती है लाल पीली मिटी कि से मुंगफली और कपास के लिए उप्युक्त मानी जाती है work के लाल पीली मिटी किसके लिए मनिजाएगी मुंधवली और कपास के लिए नेक नर्ल डाट मिटी राज्सान में किन स्थानों में वह किसा पाई जाती है ये किसले वीडियो वह दक्षिनी भागों यह, दक्षिनी राज समनी जिले में ये सामेनी तार पर देखने को मिलती है. ठीक है? डूंघारपुर, उदापुर के arrow ? जय हम दक्षिन में दक्षिन समनी जिले में ये देखने को मिलती है कारण करण रंग लाल होता है और नाइक टोजन वे फासफोर रस्ततों की कमी होती है लेटराइट मिटüp में किस प्रकार की खेति की-ταιति जाती है लेकाइट जो मिटी है उसमें किस प्रकार की केती की जाती है तो यहाँ पर गन्ना, मक्का, चावल इस प्रकार की केती सामने तोर पर की जाती है गन्ना, मक्का, चावल जैसे फ़सनों की यहाँ पर केती की जा सकती है मिष्षित लाल वे काली मिटी राइसान में किन इस्थानों में मुख्यते पाई जाती है मिष्षित लाल वे काली मिटी की मुख्य विशेष्थाएं क्या है तो उपजाओ होती है चीका की अधिकता होती है चूना नाइटोजन फासफोरस की कमी होगी इसमें और पोटास परियाप्त मात्रा में इसमें अविलेबल होता है मिश्ड लाल वे कली मिटी किसप्रकार की फसलों के लिए उपयुक्त है कली मिटी जो है राईजेतान में किनी स्थानों में मुक्त है पाई जाती है तो काली मिटी राज्जे के दक्षणी पूर्वी जिलों, कोटा, बूंदी, बारा और जालावार जैसे छेत्रों में ये ज्यादा तर पाई जाती है काली मिटी के मुखे विश्यस्ताएं क्या है ये चीका प्रिधान दौमट मिटी है, कैल्सियम और पोटास के परियाप मात्रा में इसमें होता है, नाइटोजन की कमी होती है, रुपजाव मिटी ये होती है तो आप जानते हैं गन्ना, धनिया, चावल और स्वयबिन जासी फसनों का यहां पर पैदावार की जाती है गन्ना, धनिया, चावल और स्वयबिन जासी व्यापारिक फसनों का उत्पादन यहां पर किया जाता है कचारी मिट्टी राइस्थान में किन स्थानों में मुख्यता पाई जाती है कचारी मिट्टी राइस्थानों में किन स्थानों में मुख्यता पाई जाती है राज्ये के उत्री वा पूर्वी जिलों में जैसे गंगानगर, हनमानगर, अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करॉली, सवाई माधोपुर, दौसा, जैपुर और टॉंक जैसे छित्रों में कचारी मिट्टी राइस्थान में देखने को मिलती है कचारी मिट्टी की मुख्य विशिषता है कंचारी मिट्टी हलके बुरे लाल रंकी होती है, रेतिली होती है, दोमाट वै अकजाओ होती है दोमाट वै व्चत्त क्लास वह लोह पर्याप मात्रा में होता है, नाइटोजन की कमी पाई जाती है, ठीक है, नहाँ कुछन, कछारी मिटी में मुक्तेक किन फस्लों का उत्पादन किया जाता है, तो गेहूं, सरसों, कपास और तंबाहूदी की फसलें यहां पर सामाने तक की जाती हैं, गेहूं, स तरसों का पास and तंबाव को जो फसलें हैं वो कछारी प्रोटी में मुट्यतक की जाते हैं तो इस तरह बच्छों आपकी क्लास 9 काmayे लाश चेप्टर का लास पार्ट भी होता है समा तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के नेक्स्ट चेप्टर के साथ तब तक कि लिए बच्चों थेंक यू